तारानायकशेखराय जगदाधाराय धाराधर। छायाधारककन्धराय गिरिजासङ्गैकशृङ्गारिणे नद्यशेखरिणे दृशातिलकिने नारायणे नास्त्रिणे नागैः कङ्कणिने नगेन गृहणे नाथाय सेयन्नतिः। विश्वं दर्पणदृश्यमाननगरी तुल्यं निजान्तर्गतम्। पश्यन्नात्मनि मायया बहिरिवोन्भूतं यथा निद्रया। यः साक्षात् कुरुते प्रबोधसमये स्वात्मानमेवाद्वयम्। तस्मै श्रीगुरुमूर्तये नम इदम्। श्रीदक्षिणामूर्तये। शान्तं शाश्वतमप्रमेयमनघम् निर्वाणशान्तिप्रदम्। ब्रह्मा शम्भुफणेन्द्रसेव्यमनिशम् वेदान्तवेद्यं विभुम्। रामाख्यं जगदीश्वरं सुरगुरुं मायामनुष्यं हरिं।
वन्देऽहं करुणाकरं रघुवरं भूपालचूडामणिम्। अतुलितबलधामं हेमशैलावदेहं दनुजवनकृशानुं ज्ञानिनामग्रगण्यम् सकलगुणनिधानं वानराणामधीशं रघुपतिप्रियभक्तं वातजातं नमामि। ॐ नमः श्री परमहंसास्वादित चरणकमलचिन्मकरन्दाय भक्तजनमानसनिवासाय श्रीरामचन्द्राय। विश्वसर्गविसर्गादि नवलक्षणलक्षितम् श्रीकृष्णाख्यं परं धाम जगद्धाम नमामि अखण्डानन्दबोधाय शिष्य सन्तापहारिणे सच्चिदानन्दरूपाय तस्मै श्री गुरवे नमः। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः। गुरुः साक्षात् परब्रह्म। तस्मै श्री गुरवे नमः। तस्मै श्री गुरवे नमः।
आओ हम सब मिलकर के
भावपूर्ण हृदय से श्री सदगुरुदेव भगवान के श्री चरणारविंदों में चले। ऐसा लगे कि हमारे आराध्य गुरुदेव हमारे नेत्रों के सन्मुख ही समुपस्थित हैं और हम उन्हें निहार करके अपने हृदय के भाव पुष्प उनके श्री चरणारविंदों में समर्पित कर रहे हैं। इस भाव से ही भावित होकर के हम सब मिलकर के प्रथम गुरु वंदना का पाठ करें। उसके बाद श्रीरामचरितमानस के पावन पवित्र ग्रंथ में अपने चित्त को अवगाहित करें। हम सब मिलकर के प्रथम गुरु वंदना का पाठ करें।
गुरु गोविंद दोनों खड़े। काके लागू पाए। बलिहारी गुरु आपने। गोविंद दियो बता। गोविंद दियो बता। हे मेरे गुरुदेव करुणा सिंधु करुणा की जिए हो। अधम आधीन शरण अब शरण मेरी जिए मेरे गुरुदेव करुणा सिंधु करुणा कीजिए।
खारा गोते हूँ मैं भव सिंधु के मझधार में। खारा गोते हूँ मैं भव सिंधु के मझधार में। आसरा है दूसरा ना, आसरा है दूसरा ना, कोई अब संसार में। मेरे गुरुदेव करुणा सिंधु करुणा कीजिए। मुझमें है जप तप ना साधन और नहीं कुछ ज्ञान है। मुझमें है जप तप ना साधन और नहीं कुछ ज्ञान है। निर्लजता है एक बाकी, निर्लजता है एक बाकी, और सब अभिमान है। मेरे गुरुदेव करुणा सिंधु करुणा कीजिए।
पाप बोझे से लदी नैया भंवर में आ रही। पाप बोझे से लदी नैया भंवर में आ रही। नाथ दौड़ो अब बचाओ, नाथ दौड़ो अब बचाओ, जल्द डूबी जा रही है। मेरे गुरुदेव करुणा सिंधु करुणा कीजिए। आप भी यदि छोड़ देंगे फिर कहाँ जाऊँगा मैं। आप भी यदि छोड़ देंगे फिर कहाँ जाऊँगा मैं। जन्म दुख से नाव कैसे, जन्म दुख से नाव कैसे पार कर पाऊँगा मैं।
मेरे गुरुदेव करुणा सिंधु करुणा कीजिए। सब जगह मंजुल भटक कर ली शरण अब आपकी। सब जगह मंजुल भटक कर ली शरण प्रभु आपकी। पार करना या न करना, पार करना या न करना, दोनों मर्जी आपकी। मेरे गुरुदेव करुणा सिंधु करुणा कीजिए। हूँ अधम आधीन अशरण, अब शरण में लीजिए। मेरे गुरुदेव करुणा सिंधु करुणा कीजिए। सिंधु करुणा कीजिए। सिंधु करुणा कीजिए।
हे मेरे आराध्य देव, ये जन्म जन्म का भटका हुआ आपके श्री चरणारविंदों तक पहुँच गया है। साधन भजन की तो योग्यता नहीं है। तुम्हारी कृपा के आश्रित ही जीवन जीता चला जा रहा है। आपके श्री चरणारविंदों में हमारी बारंबार यही प्रार्थना है, आपने सनाथ को जैसे सनाथ बनाया है, बस इसका हाथ सदा पकड़ कर रखिएगा, कहीं ये पुनः अनाथ न बन जाए। यही आपके श्री चरणारविंदों में हमारी बारंबार प्रार्थना है। परमादरणी प्रातस्मरणी अनंत श्री समलंकृत श्री सदगुरुदेव भगवान के युगल पावन पवित्र चरणारविंदों में साष्टांग दंडवत प्रणाम। परमादरणी पूज्य विद्वत वृंद, भूदेव वृंद, अकारण करुणा करुणे करने वाले श्री राघव के पावन चरित्र से अनुराग रखने वाले भक्त वृंद एवं मातृशक्ति, आप सबके रूप में अपने राघवेंद्र ही सरकार की अनेकानेक आकृतियाँ निहार करके आप सबके भी पावन चरणों में मैं बारंबार वंदन करता हूँ। आओ हम सबका जीवन मधुमय बने, रसमय बने, आनंदमय बने। इसके लिए आप अपने शरीर को तो यहीं कोरबा में रहने दीजिए, अपनी चित्तवृत्ति को हमारे साथ श्री प्रयागराज में ले चलिए, जहाँ एक दिव्य महात्मा निवास करते हैं जिनका नाम भरद्वाज है। वैसे तो माघ मास में बड़े बड़े महात्मा, अमलात्मा, ज्ञानेन्द्र, मुनीन्द्र, देवता, गंधर्व, किन्नर सब प्रयागराज में एक महीने तक आकर के रस लेते हैं, आनंद लेते हैं, तपस्या करते हैं। किंतु अब की बार एक ऐसी घटना घटी जब सब महात्मा चले गए अपने अपने स्थान की ओर, याज्ञवल्क्य महात्मा जब जाने लगे तो हमारे श्री भरद्वाज जी महाराज ने उनके श्री चरणों में अपना मस्तिष्क झुका करके प्रार्थना करके उनको रोक लिया। और रोकने का कारण यही था कि उनके मुखारबिंद से भगवान की कथा सुनना चाहते थे, क्योंकि याज्ञवल्क्य महात्मा भगवान के प्रेम रस में डूबे हुए हैं, अनुराग रस में डूबे हुए हैं, भक्ति रस में डूबे हुए हैं। भरद्वाज महात्मा जैसे कोई नासमझ व्यक्ति हो, शास्त्रों का जानकार न हो, भगवान के स्वरूप को पहचानता न हो, ऐसे अज्ञ बन करके उन्होंने प्रश्न किया। और प्रश्न यही था कि भगवान श्री आशुतोष शिवशंकर जिस भगवान नाम के प्रभाव से काशी में मरने वाले लोगों को मुक्ति दे देते हैं, वह राम जिनका नाम रट रट करके योगेंद्र मुनिंद्र सदगति को प्राप्त कर लेते हैं, और एक राम राजाधिराज श्री दशरथ जी महाराज के तनय हैं, अपने पिता की आज्ञा मान करके जो वनवासी बने, जिनकी प्रिया का अपहरण रावण ने कर लिया, बाद में रावण का वध करके जिन्होंने राम राज्य की स्थापना की, ये दोनों राम एक हैं कि दोनों अलग अलग हैं? महात्मा याज्ञवल्क्य ने भरद्वाज जी महाराज के प्रश्न को सुन करके उनकी इच्छा को जान गए कि इसी प्रश्न के माध्यम से वह भगवान के गुण चरित्र का श्रवण करना चाहते हैं। हमारे याज्ञवल्क्य महात्मा ने कहा कि जैसे आज आपने हमसे प्रश्न किया है, नारायण, इन महात्माओं की बड़ी अद्भुत शैली है, शास्त्रों की अद्भुत शैली है। हमारे यहाँ ये परंपरा नहीं कि इदम मदीयो भावः, ये मेरा भाव है, ये मेरा चिंतन है, ये मेरे विचार हैं, ये मेरी खोज है, या जो चर्चा मैं सुना रहा हूं आज तक किसी ने सुनाई नहीं है, ये हमको नई विचारधारा मिली है। ऐसी विचारधारा को हमारे सनातन धर्म की परंपरा में स्वीकारा नहीं जाता है।
आप भागवत सुनेंगे तो आप पाएँगे, सुखदेव जी महाराज से भी राजर्षि परीक्षित यदि भागवत धर्म के बारे में पूछते हैं तो सुखदेव जी महाराज ये नहीं कहते कि मैं भागवत धर्म बता रहा हूँ। कहते हैं जैसे आज तुमने हमसे प्रश्न किया है, ऐसे श्री नारद जी महाराज से वसुदेव जी ने प्रश्न किया था। और वसुदेव जी से जब नारद जी महाराज ने प्रश्न किया था तो नारद जी महाराज स्वयं पांचरात्र के प्रणेता हैं, भक्ति सूत्र के प्रणेता हैं, किंतु उन्होंने भी ये नहीं कहा कि मेरा मानना है कि इसका नाम भागवत धर्म है। उन्होंने यही बताया, जैसे आज आप हमसे प्रश्न पूछ रहे हैं, कैसे कभी निमि राजा के यहाँ नवयोगेश्वर आ गए थे और उनसे भागवत के विषय में जब प्रश्न किया गया तो हमारे श्री कवि जी ने बता दिया। हमको लगता है शायद वकील साहब आपके वकालत में भी ऐसे उदाहरण दिए जाते होंगे, अमुक सन में अमुक जज ने इस कानून के विषय में ऐसा न्याय दिया था, हम कह रहे हैं इसलिए आप हमको न्याय दे दीजिए, ये नहीं चलता है। गवाहों के आधार पर, कानून के आधार पर यदि विचार आपके रखे गए हैं, कानून सम्मत है तो जज आपकी बात मान लेगा। ऐसे ही शास्त्र सम्मत वाक्य होने चाहिए, अपनी मनगढ़ंत बात नहीं होनी चाहिए, अपनी कल्पना नहीं होनी चाहिए। हम लोग जब किसी महापुरुष को सुनते हैं तो विचार करते हैं कि इसकी वाणी शास्त्र सम्मत है कि नहीं। जो शास्त्रों में लिखा हुआ है उसके आधार पर यह बोल रहा है कि अपने मनमानी ढंग से बोल रहा है। जो मनमानी ढंग से बोलता है वह चाहे कितनी रसीली भाषा बोल रहा हो, चाहे कितना मधुर बोल रहा हो, हम लोग उसको प्रमाण स्वीकार नहीं करते। अब देखिए, हमारे श्री याज्ञवल्क्य महात्मा कोई सामान्य महात्मा नहीं है। ये बता सकते थे कि वही राम है जो राजाधिराज श्री दशरथ जी महाराज के सुपुत्र हैं, वही नाम का नाम भगवान शंकर जपते हैं। किंतु ऐसा न कहकर के उन्होंने कहा कि जैसा आज आपने हमसे प्रश्न किया है, ऐसे प्रश्न भगवान शंकर से कभी मामा जगदम्बा पार्वती ने किया था, और कब कहां कैसे ये प्रश्न की श्रृंखला जगी उस विषय में इन्होंने भगवान शंकर का और सती का चरित्र सुना डाला।
कैसे वो कथा सुनने के लिए गई थी और कथा में बैठी, कथा उनमें नहीं बैठी। और बाद में भगवान जब अवतार लेकर के विचरण कर रहे थे दंडकारण्य वन में तो भगवान शंकर ने तो पहचान लिया, किंतु सती नहीं पहचान पाई। और सती ने परीक्षा लेने का प्रयास किया, जिसमें माँ का रूप धारण कर लिया। भगवान शंकर ने सती का परित्याग कर दिया और वही सती बाद में जाकर के अपने पिता के यज्ञ में अपने शरीर को छोड़ देती है। हमारे याज्ञवल्क्य महात्मा कहते हैं, या इतिहास सकल जग जानी, ताते में संक्षेप बखानी। हे भरद्वाज, इस इतिहास को सारा जग जानता है, इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा इसको विस्तार से नहीं कहा। बंधुओं, ध्यान रखना, इतिहास का अर्थ होता है, इति माने होता है निश्चय, और आस धातु ही है अर्थ में ऐसा निश्चय हुआ था। जैसे उपन्यास और इतिहास में फ़र्क है। उपन्यास में कोई घटनाएँ सत्य नहीं होती, काल्पनिक होती हैं। और इतिहास जब प्रस्तुत किया जाता है तो इतिहास में काल्पनिक घटनाओं का स्थान नहीं होता है। सच्चाई की बात कही जाती है। इन्होंने कहा, ऐसा इतिहास हुआ था, सारा जगत जानता है, मैंने इसलिए संक्षेप में सुना दिया। किंतु एक विशेषता ये हुई कि सती जिस समय शरीर छोड़ रही थी, वैसे तो शास्त्र का नियम है, अन्ते या मति सा गति। मरते समय व्यक्ति की जैसी मति होती है, वैसी गति हो जाती है। जिस समय प्राण के प्रयाण का समय हो और जो चिंतन आपके चित्त में चल रहा हो, निश्चित रूप से आपको दूसरा शरीर वही मिलेगा। इसलिए मृत्यु के समय की बेला का बहुत ज़्यादा महत्व होता है। सती के शरीर में आग लगी है, योगाग्नि से जला रही है शरीर। भगवान हरि से उन्होंने वर मांगा कि हे हरि, मैं चाहती हूँ एक जन्म नहीं, जन्म जन्म शिव पद अनुरागा। भगवान शिव के चरणारविंद में हमारा जन्म जन्म का अनुराग बना रहे और वर मांगने के कारण वही सती हिमालय के घर में आकर के नारायण जन्मी है, जनमी पार्वती तनु पाई। वही सती बाद में हिमालय के घर में आकर के जन्म लेती हैं। शिवपुराण में बड़ा विलक्षण वर्णन है कि भगवान शंकर ने जब सती का परित्याग कर दिया था और भगवान शंकर समाधिस्थ हो गए तो हिमालय में ही भगवान शंकर निवास करते हैं और सती उस समय अकेली पड़ गई। एक तो पति के परित्याग का दुख और दूसरा एकांत का दुख। एकाकी रहना भी सबके बस का नहीं है। अंतर्मुखी व्यक्ति यदि एकांत में रहेगा तो भजन करेगा और बहिर्मुखी व्यक्ति यदि एकांत में रहेगा तो रुदन करेगा। ये सबको एकांत में रहना नहीं आता है, एकांत में सब रह भी नहीं सकते हैं। तो संयोग ये बना कि हिमालय की पत्नी मैना ने, ये मैना देवी ने श्री सती को इतना प्यार दिया, इतना प्यार दिया जैसे कोई मां अपनी बेटी को प्यार दे। नारायण स्नेह में बहुत सामर्थ्य होता है और दुख के समय व्यक्ति जो सहयोग करता है उसकी, उस सहयोग की छाप हमारे चित्त में अदृढ़ हो जाती है। ऐसी होती है महाराज जी वह की छाप कभी मिटती नहीं है। इसलिए बहुत सजग रहना चाहिए, व्यवहार में सजग रहो, सावधान रहो। जब कोई किसी के जीवन में दुख हो तो उसकी उपेक्षा नहीं करना चाहिए। भागवत में भी बड़ा रसीला प्रसंग है, उसका वैसे विस्तार से तो वर्णन नहीं है, किंतु जो नंद बाबा के घर में जन्मी थी जो लड़की, जो कन्या, और श्री वसुदेव जी महाराज लेकर के गए, देवकी की गोद में दे दिया। जब कंस को पता चला कि आठवीं संतान हो गई है तो कंस मारने के लिए आया और उस बालिका को खींचने लगा तो देवकी मां रो पड़ी। जिन्होंने छह बच्चों के मारने का कोई विरोध नहीं किया था, आज इस कन्या के प्रति इतनी ममता उमड़ी, इतना स्नेह उमड़ा, इतना प्यार उमड़ा कि मां रुदन करने लगी और भाई का पैर पकड़ करके कहा कि इसे मत मारो, ये कोख पोछनी बाल है, ये मेरी अंतिम संतान है। किंतु कंस दुष्ट कहां मानने वाला था। कंस ने जो पैर पकड़कर पटकना चाहा तो ये तो साक्षात भगवती थी, आकाश मार्ग में अष्टभुजा वाली होकर प्रकट हो गई।
तिरोहित तो हो गई, वहाँ से चली तो गई, किंतु देवकी माँ का प्यार उनको भूल नहीं रहा था। देवकी माँ का स्नेह उनको स्मरण में आ रहा था बार बार। तो वही योग माया आकर के देवकी के उदर से आकर के जन्म लेती है, जिनका नाम सुभद्रा रखा गया। प्रेम में बहुत सामर्थ्य है। अगर हमको प्रेम करना आ जाए तो पाषाण से तो परमात्मा प्रकट ही हो जाते हैं, किंतु परमात्मा को भी बस में करने का साधन यदि दुनिया में कोई है तो एकमात्र प्रेम है। ये मैना के चित्त में जो प्रेम था सती के प्रति, तो सती को लगा कि जब मैं इनकी बेटी नहीं थी और तब भी इन्होंने बेटी जैसा प्रेम दिया, तो यदि मैं सचमुच में इनकी बेटी बन जाऊँगी तो कितना प्यार मिलेगा, कितना दुलार मिलेगा। इसलिए इन्होंने मैना को अपनी मां बना करके, हिमालय को अपना पिता बना करके प्रकट हुई। और जब से उमा का प्राकट्य हुआ तब से हिमालय में सकल सिद्धियाँ आ गई, संपत्ति आ गई। मुनिजनों ने आकर के आश्रम बना लिया। हिमालय में बहुत आनंद मनाया जाने लगा। सरिता सब पुनीत जल बहने लगी। नारद जी महाराज ने आकर के, जब नारद जी महाराज को पता चला कि हिमालय की बेटी हुई है, उसे हिमालय के बेटे भी थे, पहले बेटे थे और बाद में बेटियों के बाद ये बेटी हुई है, तो स्वाभाविक है मां बहुत प्रसन्न थी, मां बहुत आनंद में थी बेटी को पाकर के। साक्षात माम्बा जगदम्बा परम्बा स्वयं इनकी जो बेटी बनकर आई तो प्रसन्न तो थी ही। नारद जी महाराज जब आए तो नारद जी महाराज ने महाराज आकर इस देवी का नामकरण किया और महाराज इसके सौभाग्य की बखान करने लगे कि ये तो सौभाग्यशालिनी बेटी है, सुंदर सहज सुशील सयानी, नाम उमा अंबिका भवानी। ये तुम्हारी बेटी सुंदर है, सुशील है, सहज है, समझदार है, नाम इसका उमा होगा, अंबिका होगा, भवानी होगा, सब लक्षण संपन्न कुमारी, जितने लक्षण होते हैं, सहजता, सरलता के सारे लक्षण इसके जीवन में हैं। और सबसे बड़ी विशेषता इसकी ये होगी, हुई है संतत पिय ही प्यारी। अपने पिया की जिया में बसने वाली, हिया में बसने वाली ये होगी। इसके पति इससे बहुत प्रेम करेंगे और ये सदा सौभाग्यशालिनी रहेगी। और इस बेटी के कारण ही माता पिता को यश होगा। मैं कई बार देखता हूँ, समाज में आप देखते होंगे बच्चे यदि प्रतिभा संपन्न होते तो लोग बाप के नाम से बेटे को नहीं जानते, बेटे के नाम से बाप को जानते। मैं कई बार लोगों को कहता हूँ, जैसे योग्य शिष्य होता है तो गुरुजनों की पहचान शिष्य के माध्यम से होने लगती है। स्वामी विवेकानंद जी महाराज के माध्यम से ही लोग ठाकुर रामकृष्ण परमहंस से परिचित होते रामकृष्ण परमहंस के माध्यम से विवेकानंद से नहीं परिचित होते लोग। और मैं तो बच्चों को कहा करता हूँ हरदम, जब बच्चे मेरे समीप आते हैं तो मैं बच्चों को कहता हूँ कि ऐसा काम करना, ऐसा जीवन व्यतीत करना कि तुम्हारे पिता की पहचान तुम्हारे कारण हो। ये नहीं कि महाराज पिता के कारण बालक की पहचान हो कि अमुक का ये पुत्र है, ये नहीं अमुक बालक की ये पिता है, ये माँ है। तो यही यहाँ प्रयोग किया गया कि इस बेटी की वजह से माता पिता को महाराज यश मिलेगा। यही ते जसु पई है पितु माता। माता पिता को इस बालक बालिका की वजह से महाराज यश मिलेगा। ये पूज्य होगी जगत में। इसका जो सेवन करेगा, इसका जो पूजन करेगा, इनकी जो आराधना करेगा, उसको संसार में दुर्लभ कुछ नहीं होगा। संसार की स्त्रियाँ इनका नाम लेकर के पतिव्रत पालन करेंगी। सारी प्रशंसा बता देने के बाद अब धीरे से नारद जी महाराज ने जो जोशियों का स्वभाव होता है, वैसे जोशियों के पास जाओ और दिखाओ, हाथ दिखाओ या कुंडली दिखाओ तो सब विशेषताएँ विशेषताएँ बताएँगी, तुम्हारे जीवन में ये होगा, तुम्हारे जीवन में ये होगा, तुम्हारे जीवन में ये होगा। और सब कुछ बता देने के बाद चतुर जोशी का काम भी यही होता है, धीरे से बात रख दे, कुछ यदि गड़बड़ी है। तो इन्होंने धीरे से बात रख दी, तुम्हारी बेटी में सारे लक्षण हैं, किंतु दो चार अवगुण भी हैं, वो भी सुन लो।
माता पिता चौकन्ने हो गए कि हमारी बेटी में अवगुण भी हैं। बोले हाँ क्या अवगुण है? बोले, इसको जो पति मिलेगा न, वो अगुण होगा, अमान होगा, और माता पिता नहीं होंगे, उसके अनाथ होगा मानो, उदासीन होगा, उसके सारे के सारे सब संशय छिन गए होंगे, योगी होगा, जटिल होगा, अकाम होगा, महाराज नंग, नंगा रहने वाला होगा, नगन शब्द का प्रयोग है, और अमंगल वेश धारण करेगा, कपड़े लत्ते उसको पहनना नहीं आएगा, जैसे सुंदर लगे वो कपड़े नहीं पहनेगा। अस स्वामी यही कह मिले परिहस्त अस रेख, इस कन्या के हाथ में ऐसी रेखा पड़ी है कि ऐसा इसको पति मिलेगा। और महाराज ये सुनते ही हिमालय और मैना को तो बहुत पीड़ा हुई, किंतु उमा के चित्त में बड़ी प्रसन्नता हुई। उमा मन ही मन प्रसन्न होने लगी। आपको कहां तक कहें, उस प्रसन्नता का रहस्य नारद जी भी नहीं समझ पाए। इनका तुम्हारा शरीर रोमांचित हो गया, नेत्र से जल बहने लगे और विचार करने लगी कि निश्चित रूप से देवर्षि की बात, बात कभी असत्य नहीं हो सकती है। माता पिता बड़े दुखित हो रहे थे और क्रंदन भी करने लगे। स्वाभाविक है कि बेटी को ऐसा पति मिलेगा तो निश्चित रूप से जीवन दुख में बीतेगा। जब दुखित हो रहे थे तब नारद जी महाराज ने कहा कि देखो एक बात कहें, क्या कहना चाहते हो महाराज, कह दो। बोले इसके योग्य एक वर है, जो जो लक्षण मैंने बताए हैं सब निश्चित रूप से उसमें है, इसमें कोई संशय नहीं है कि उसमें एक भी दुर्गुण जो हमने बताए न हो। किंतु जो समर्थवान व्यक्ति होता है उसके जीवन में दुर्गुण भी सद्गुण बन जाते हैं। मैं कई बार लोगों को देखता हूं, आप लोग चाहे अनुभव कर लेना, बड़े घर की बहू हो, चाहे नकली हार पहन करके जाए, किंतु सब लोग असली जानेंगे कि नहीं जानेंगे? होगा नकली, किंतु समझेंगे कि नकली कैसी, ये तो निश्चित रूप से असली पहन के आएगी, बड़े घर की है ना। और गरीब घर की महाराज स्त्री कोई असली भी कीमती हार पहन करके जाए तो उसको कोई असली स्वीकार करने को तैयार नहीं होगा। तो कई चीजें ऐसी होती समाज में, और बहुत सारी बातें हैं। इन्होंने तो महाराज कई लक्षण बता दिए, समर्थ कहूं नहीं दोष गुसाई, रवि पावक सुरसर की नाई। जो सामर्थ्यवान व्यक्ति होता है उसमें कोई दोष दोष नहीं रहते हैं। भानु कृषानु सरवरस खाही, तिनकह मंद कहत को नाही। अब देख जी, भानु और कृषानु, सूर्य देवता सब जगह का जल पी लेते हैं। कोई मलमूत्र भी त्याग आए तो उसके पानी को भी सूर्य देवता सुखा देते हैं। और अग्नि देवता सब कुछ जला देते हैं, सब कुछ खा जाते हैं, किंतु दोनों को कोई अपुनीत नहीं कहता है। गंगा जी में मुर्दे बहते रहते हैं, किंतु गंगा जी को कोई अपवित्र बोलता है। काशी में घाट है, हमको एक महीने वहाँ रहने का अवसर मिला। पढ़ने के लिए गए तो कोई स्थान नहीं मिल रहा था, तो वहाँ मिला काशी में एक जगह, एक महीने ही रहे। बाद में हमको बीएचयू में स्थान मिल गया तो उधर चले गए। किंतु महाराज मैंने देखा उस घाट में 24 घंटे मुर्दे जलते हैं। मणिकर्णिका घाट है वो, वहीं पास में एक सतुआ बाबा का आश्रम, वहाँ रहे। तो हमारे कमरे से 24 घंटे मुर्दे दिखते थे। हम देखते थे लोग महाराज मुर्दे जला करके हड्डियाँ विसर्जित करते थे, राख विसर्जित करें, बाद में उनको स्नान करना हो तो मुर्दे की राख हो तो हटा देते थे, जैसे कोई सरोवर से काई हटा दे, और राख हटाकर हर हर गंगे करके डुबकी लगा लेते थे और पवित्र हो गए। कोई ये नहीं कहता कि मैं पवित्र हो गया हूँ गंगा स्नान के बाद। तो जैसे गंगा में सब महाराज मलिन बहने के बाद भी कोई उसको अपनीत नहीं कहता है, वैसे ही ध्यान दीजिएगा, यदि महापुरुष में कोई ये दुर्गुण दिखने लगे तो कोई दुर्गुण दुर्गुण नहीं लगते हैं। ये जितने हमने बताए हैं सारे के सारे दोष हैं तो भगवान शंकर में, किंतु शंकर ऐसे मिलने वाले नहीं हैं। शंभु सहज समर्थ भगवाना, यही विवाह सब विधि कल्याण। महाराज अगर इसका विवाह भगवान शंभु से हो जाए तो निश्चित रूप से इसका सब विधि कल्याण होगा, किंतु दुराराध्य पे अहि महेशु। महेश को पास करना, भगवान शंकर को प्राप्त करना सहज नहीं है। किंतु एक विशेषता उसमें उनमें ये भी है कि आशुतोष पुण्य किए कलेशु। आशुतोष हैं, शीघ्र प्रसन्न हो जाने वाले भी हैं। जो तप करे कुमारी तुम्हारी, नारद जी महाराज ने कहा कि राजन यदि तुम्हारी ये कुमारी तप करेगी तो भावी मेट सकही त्रिपुरारी। देखो भाई, भगवान शंकर की एक ऐसी विशेषता है जो किसी देवता पे नहीं है।
आपके भाग्य के भी रेखाओं को बदलने का सामर्थ्य भगवान शंकर में है। विनय पत्रिका में एक बड़ा विलक्षण है पद। अमर ऋषि तुलसीदास जी महाराज कहते हैं कि ब्रह्मा जी महाराज ने आकर के भगवती सती को कहा कि तुम्हारा पति बाबरा है। आप लोग मत कह देने जाकर के किसी देवी को खतरा है। बाबरो रावरो भवानी, तुम्हारा पति बाबरा है। भगवती ने पूछ दिया, क्या बाबरापन है उसमें? बोले, जिसके भाग्य में सुख की निशानी नहीं लिखी थी, उसको मैं स्वर्ग बनाते वक्त बनाते नकवानी हो गया हूँ। अर्थात जिसका दुर्भाग्य था महाराज सदा सर्वदा दुख पाना, किंतु भगवान शंकर की आराधना करने लगे तो उसको स्वर्ग की राजधानी दे दी। बड़े विलक्षण है। भगवान शंकर जैसा नारायण उदार दूसरा कोई नहीं है। आप लोगों ने शायद कभी सुना होगा, एक चोर चोरी करने के लिए गया, बेचारा दिन भर भटकता रहा, कहीं उसका नंबर ही नहीं लगा। रात भर सुबह सुबह लौट कर आ रहा था, सोचा कि आज दिन का काम कैसे चलेगा। तो गांव के बाहर शिव का मंदिर था, तो सोचा कि चलो यहां से कुछ चोरी करने का सामान मिल जाएगा तो आज का काम बन जाएगा। मंदिर में गया तो मंदिर भी खाली थे, कोई पुजारी भी नहीं था। सोचा क्या करें, तब तक उसको पीतल का घंटा ऊपर दिख गया। सोचा यदि एक घंटा मिल जाए तो आज तो बेच करके काम बन जाएगा। अब घंटा तक पहुंचे कैसे वो, न टेबल न मेज वहां न कुछ भी नहीं, बड़ा परेशान। सोचा क्या करें। बाद में नर्मदेश्वर ही थे महाराज उस घंटे के नीचे। नर्मदेश्वर को प्रणाम करके कहता, बाबा माफ करना, यहां कुछ और तो है नहीं, अब हमको उतारना है। तो भगवान शंकर की पिंडी पर ही चढ़ गया और चढ़ करके जो घंटा पकड़कर उतारने लगा तो भगवान शंकर प्रकट हो गए। बोले, बरम ब्रूही, बर मांगो, बर मांगो, बर मांगो। थर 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 कांपने लगा, मुझे क्या पता था कि तुम प्रकट हो जाओगे। कहा बर मांगो हमसे जो मांगना हो। बोले महाराज अपराध क्षमा करो। बोले अपराध क्या है, लोग धतूरा चढ़ा देते हैं, पानी चढ़ा देते हैं, बिल्वपत्र चढ़ा देते हैं, मैं प्रसन्न हो जाता हूं। ऐसा भक्त तो पहली बार मिला जिसने अपने को ही मेरे ऊपर चढ़ा दिया हो। तो ऐसा उदार आपको कहां से मिलेगा? और सच में उनके जैसा उदार महाराज मिलना बहुत कठिन है। तो कहा कि निश्चित रूप से वो तुम्हारे ऊपर प्रसन्न हो जाएंगे। और इच्छित फल बिनु शिव अवराधे, लहई न कोटि जोग जप साधे।
अगर आप इच्छित वरदान प्राप्त करना चाहते हैं तो भगवान शंकर से जल्दी कोई प्रसन्न होने वाला नहीं है। आपने कभी शायद सुना होगा नरसिंह मेहता का नाम, दर्शन दो घनश्याम नाथ मोरी अखियाँ प्यासी रे। वकील साहब उनके भाई भी वकील थे नरसिंह मेहता के, और वो बचपन से भक्त भगवान के। संयोग से नीचे वो रहते थे, ऊपर भाई रहते थे। और भाभी पता नहीं उनसे बहुत द्वेष मानती थी, छोटी छोटी बातों में नाराज हो जाए। एक दिन कहीं भजन करने के लिए गए थे, बहुत लेट हो गए रात्रि में, ठंडी का समय। जब वो लेट हो गए तो दरवाजा खटखटाया, तो ऊपर से खिड़की भाभी दिखी और भाभी ने बहुत गालियाँ सुनाई। बोले ये कोई धर्मशाला नहीं कि जब आओ तब चले जाओ, आज दरवाजा नहीं खुलेगा, हम देखते हैं कौन खोलता है। दरवाजे पर खड़े थे, कांप रहे थे। तो महाराज भाई को दया लगाई। अब भाई तो भाई है, उनके बड़े भाई जो वकील थे उनको दया लगी। उन्होंने क्या किया, जो साल ओढ़े थे ऊपर से डाल दिया कि ओढ़ ले तो ठंड नहीं लगेगी। अब महाराज होम मिनिस्टर थे, सब लोग डरते हैं झगड़े के लिए, काहे को झगड़ा करो। तो उसको तो नहीं कह पाए अपनी घरवाली को, साल डाल दिया। वो लौट करके आई, देखे कि क्या कर रहा है, तो देखा साल ओढ़े खड़ा है, तो और गुस्सा आई, जाकर घड़े भर पानी लेकर के ऊपर से उनके ऊपर डाल दिया। और डाल करके महाराज वो तो चली गई, ये रोने लगे। इनको लगा कि देखो अब मैं अगर कुछ कहूँगा तो भाई भाभी में झगड़ा हो जाएगा, तो वहाँ से चले आए। और आकर के जंगल में एक वृक्ष के नीचे बैठकर बहुत रोए। और जब रो रहे थे, झरझर झरझर आँसू गिर रहे थे, वहाँ महाराज पत्तों से ढका हुआ शिवलिंग था, वृक्ष के पत्ते गिर गए थे इसलिए वहाँ दिख नहीं रहा था। तो इनके आँसू पत्तों से होते होते जाकर के उस शिवलिंग में चढ़ गए, और जो शिवलिंग में चढ़े तो भगवान शंकर प्रकट हो गए। बरम ब्रोही बर मांगो। नरसिंह मेहता रोते हुए बोले कि प्रभु यदि कुछ देना चाहते हो तो हमको रास के दर्शन करा दो, हम श्याम सुंदर के रास का दर्शन करना चाहते हैं। तो भगवान शंकर ने उनको रास का अधिकार दिया। तो मैं निवेदन इतना ही कर रहा था कि भगवान शंकर जैसा शीघ्र प्रसन्न होने वाला कोई नहीं है और आपकी इच्छित फल देने वाला भी कोई दूसरा नहीं है। ये जब महाराज इन्होंने समझाया तो तुरंत समझ में आ गया माता पिता को भी और उमा को भी।
एकांत में मैना ने अपने पति हिमालय को कहा कि हमको नारद जी की बात कुछ समझ में नहीं आई। क्या कह के गए हैं? अब इतनी सुकुमारी बेटी हमारे कैसे तप करेगी, कहाँ जाएगी वन में? मैं तो नहीं भेजूँगी। भले ही अब ब्याह इसका न हो, किंतु मैं इसको कष्ट नहीं होने दूँगी। राग के कारण कहा और रोने लगी। हिमालय ने भी इनको महाराज समझाया है। बाद में एक दिन आकर के स्वयं उमा ने कहा कि आज हमको किसी स्वप्न में महात्मा के दर्शन हुए और महात्मा ने हमको तप की आज्ञा दी है तो कहा हम तप करने के लिए जाएँगे। और महाराज ये जा करके तप में संलग्न हो गई। बहुत विलक्षण तप किया है। ऐसे तप की चर्चा सुनने को बहुत कम मिलती। सम्मत सहस्र मूल फल खाए। सम्मत महाराज हज़ार वर्ष तक, एक दो दिन तक नहीं, हज़ार वर्ष तक इन्होंने फल और मूल खाए। मूल माने कंदमूल आदि। एक वर्ष तक ऐसे आराधना की बाद में महाराज साग खाई, सत वर्ष गमाए। सौ वर्ष तो इन्होंने महाराज साग पत्ते खा करके जन्म बिता दिया। कछु दिन भोजन वारी बतासा। ये वारी बतासा क्या है? बतासा आप लोग जानते हो कि नहीं? पता नहीं यहाँ मिलते हैं कि नहीं मिलते। चीनी से बनते हैं। तो जैसे पानी, वारी बतासा का अर्थ यह है, जैसे पानी की बूंदें कहीं टपक रही हैं, उसमें एक बुदबुदा बन जाता है। उसका जो जल है केवल उसको चाट करके व्यतीत किया। और भगवान शंकर की आराधना में लगी जैसे तीन सहस्त्र सम्मत सोई खाई। बेलपत्र खा करके महाराज इन्होंने जीवन बिताया। और देख उमही तप खीन शरीरा, जब देखा कि उमा का शरीर बहुत क्षीण हो गया तो ब्रह्म गिरा भय गगन गंभीरा। आज के समय पर ऐसी साधना नहीं हो सकती है। कारण क्या है कि पहले के जो महाराज शरीर थे ना, वायु प्रधान थे, अग्नि प्रधान थे, सबका शरीर अलग अलग होता है। जैसे पक्षियों का शरीर होता है वायु प्रधान, जल में रहने वाले जंतु उनका शरीर होता है जल प्रधान। हम लोगों का शरीर है, हम लोगों के शरीर में मिट्टी प्रधान है। तो अन्न मिट्टी से बना हुआ इसलिए अन्न में प्राण है। अन्न के बगैर प्राण रहने वाले नहीं है। तो आज के समय हम सोचने लगे कि जैसी आराधना उन्होंने की थी, वैसा हम करने लगे तो आराधना तो होगी नहीं और शरीर रुग्ण और हो जाएगा। और जब शरीर रुग्ण हो जाएगा तो जो आराधना हो रही थी वो भी छूट जाएगी। मुझे भगवान बुद्ध का व्यवहार बहुत अच्छा लगता है आज के युग में। भगवान बुद्ध का मानना है कि वीणा के तारों को यदि ज्यादा खींच दोगे तो टूट जाएंगे, तब भी स्वर नहीं निकलेगा। और वीणा के तारों को यदि आप बिल्कुल ढीला छोड़ दोगे तब भी स्वर उसमें नहीं निकलेगा। तो ये शरीर को बहुत ज्यादा कसने लगोगे तब भी ईश्वर नहीं मिलेगा, ध्यान रखिएगा। और इसको बिल्कुल धीरा छोड़ दोगे तब भी ईश्वर नहीं मिलेगा। तो इसको ईश्वर को प्राप्त करने के लिए एक सामान्य मापदंड पर इसको कसना है। इसलिए गुरुजनों की बहुत आवश्यकता है। हमने देखा हमारे कई मित्र थे महाराज, घर छोड़कर जब व्यक्ति निकलता है तो बहुत प्रबल वैराग्य होता है। उस समय उसको लगता है कि कितनी जल्दी से जल्दी हम ईश्वर को प्राप्त कर लें। तो कहीं से कोई भी साधना बता देता है तो व्यक्ति उस साधना को करने के लिए तैयार हो जाता है। अब मैं कई बार सोचता हूं कि जैसे जीवन में पहले वैराग्य था, आज उतना नहीं है। जब घर छोड़ करके आए थे उस समय जो महाराज प्रबल वैराग्य था, जो धीरे धीरे क्षीण होता चला जाता है। तो उस समय क्या होता है, अगर कोई सच्चा गुरु हमको न मिला और मनमुखी हम आराधना करने लगे तो कई लोग महाराज कई दिन तक भोजन नहीं करते हैं, कई दिन तक पानी न पिए, कई दिन तक ऐसे पड़े रहे, वो शरीर को रुग्ण बना देता है। तो जीवन का जो उत्तरार्ध भाग है फिर वो साधना में नहीं बीत पाता है, वो फिर रोग में बीतता है। बहुत कठिन है, इसलिए कभी भी आराधना मनमुखी नहीं होनी चाहिए। आराधना निश्चित रूप से गुरु चरणों के आधार पर ही होना चाहिए। जैसे जैसे गुरुजन बता दे वही वही आराधना का हमारा क्रम बनता चला जाए। तो गुरुदेव देख करके बताएंगे किस ये साधना का अधिकारी है, किस साधना से ये परमात्मा तक पहुंच सकता है, नाम से पहुंच सकता है, तप से पहुंच सकता है, ये ध्यान से पहुंच सकता है, कैसे पहुंच सकता है। महाराज उस आराधना का फल भगवती के जीवन में ऐसा हुआ कि साक्षात ब्रह्मा जी महाराज की वाणी सुनाई पड़ी और कहा कि जाओ, ब्रह्म गिरा भय गगन गंभीरा। बड़ी गंभीर ब्रह्मवाणी सुनाई पड़ी इनको। भयउ मनोरथ सुफल तव सुनु गिरिराज कुमारी। आकाशवाणी ने कहा तुम्हारा मनोरथ सुफल हो गया। परिहरु दुसह कलेश सब, अब मिली ही त्रिपुरार। अब क्लेश का परित्याग करो, तुम्हें निश्चित रूप से भगवान शंकर मिलेंगे। अस तप काहू न कीन भवानी, भय अनेक धीर मुनि ज्ञानी। अभी तक बड़े बड़े महात्मा धीर वीर विज्ञानी भय, उन्होंने ऐसा आज तक तप नहीं किया है। सत्य सदा संतत भुवि जानी। अब कहा कि देखो देवी, तुम्हारे पिताजी बुलाने के लिए आए तो तुम चली जाना, हठ मत करना।
और तुम्हें सप्त ऋषि मिलेंगे, तब जान जाना कि हमारी वाणी प्रमाण हो गई। सुनत गिरा विधि गगन महाराज, गगन बखानी, पुलक गात गिरजा हर्षानी। आकाशवाणी सुनकर के गिरजा बड़ी प्रसन्न हो गई। और हमारे तुलसीदास जी महाराज अपने मन को सुनाते हुए कहते, उमा चरित सुंदर में गावा, सुनहु शंभु कर चरित सुहावा। यहाँ तक मैंने उमा का चरित्र तुम्हें सुनाया है। अब सावधान होकर भगवान शंभु का चरित्र सुनिए। यद्यपि सदा रघुनायक, जपहि सदा रघुनायक नामा, जहाँ तहां सुनहि राम गुण ग्राम। जिस समय सती ने अपने शरीर का परित्याग कर दिया था और भगवान शंकर को पता चला तो रुद्रगण भेज करके यज्ञ को विध्वंस करा दिया। बाद में यज्ञ पूरा भी करवाया और ये महाराज सदा रघुनायक का नाम जपते रहते थे और जहाँ जहाँ कथा होती थी भगवान राम की, वहाँ वहाँ महाराज सुनने, जहाँ तहां सुनही राम गुण ग्रामा। जहाँ तहां महाराज कथा होती थी, जो राम की कथा सुनाता था वहाँ सुनते थे। चिदानंद सुखधाम शिव विगत मोह मद काम, विचरहि मही धरि हृदय हरि, सकल लोक अभिराम। ऐसे पृथ्वी में महाराज विचरण करते रहते थे। कहीं महात्मा मुनिजन मिल जाए तो उनको उपदेश भी देते थे, कहीं भगवान नाम की महिमा गाते थे। ऐसे सदा महाराज विचरण करते रहते थे। भगवती के विरह से दुखी तो थे और अपने जीवन को ऐसा साधन में व्यतीत कर रहे थे। एक दिन भगवान स्वयं श्री राघवेंद्र सरकार इनके अंतःकरण में प्रकट हुए। प्रगटे राम कृतज्ञ कृपाला, रूपशील निधि तेज विशाला। आ, हमारे श्री राघव के लिए कृतज्ञ शब्द का प्रयोग किया गया है। नारायण जो किए को माने उसका नाम कृतज्ञ है। आजकल लोग कृतज्ञ नहीं, कृतज्ञ है। कितना भी उनके साथ उपकार करो, किंतु समय आने पर उस उपकार का बदला नहीं देते, और मौका मिले तो अपकार और करते हैं। किंतु भगवान हमारे श्री राघवेंद्र सरकार कृतज्ञ हैं। एक बार भी उनका यदि कोई राम नाम ले देता है तो भगवान उनके हो जाते हैं। अभी मैं एक वायु पुराण का श्लोक सुन रहा था किसी विद्वान से, मुझे बहुत अच्छा लगा। कहा कि यदि भगवान का नाम तो छोड़ दीजिए, राधा ऐसा कोई एक बार नाम लेता है, रा कहते ही भगवान उसके सन्मुख आ जाते हैं, दिखे भले ही नहीं, और धा का उच्चारण करते करते भगवान उसके पीछे घूमने लगते हैं।
राधा शब्द का उच्चारण करने मात्र से रा कहने से समीप आ जाएँ और धा कहने से पीछे पीछे अनुचर हो जाएँ। ऐसे कृतज्ञ हैं भगवान। इसलिए हमारे तुलसीदास जी महाराज ने कहा है, तुलसी विलंब न कीजिए, तुलसी विलंब न कीजिए, भजिए राम सुजान, जगत मजूरी देत है क्यों राखे भगवान। आप यदि जगत की ओर निहारें तो जगत के लोग भी अपने मजदूर की मजदूरी रोकते नहीं हैं। भगवान भी अपने भक्त का किया हुआ उपकार कभी भूलते नहीं हैं। इसलिए महाराज इनको कृतज्ञ शब्द से प्रयोग किया तुलसीदास जी महाराज ने। कृतज्ञ राघव जब प्रकट हो गए, बहु प्रकार शंकर ही सराह, शंकर जी महाराज की बड़ी प्रशंसा की और कहने लगे, आप जैसा व्रत का निर्वाह कौन जगत में करेगा। और उसके बाद बहुविधि राम शिव ही समझावा, पार्वती कर जन्म सुनावा। मैं आज विचार कर रहा था कि भगवान शंकर राम कथा करते हैं, भगवान शंकर राम कथा करते हैं, राम कथा सुनते हैं, और भगवान राम पार्वती कथा कह रहे हैं। पार्वती के जन्म से लेकर के महाराज अभी तक सारा चरित्र सुनाया और कितना बढ़िया विख्यात शब्द का प्रयोग किया इन्होंने। अति पुनीत गिरिजा के करनी, जो गिरिजा ने किया है पुनीत नहीं अति पुनीत है। बिस्तर सहित कृपा निधि वर्णी, हमारे कृपा निधि ने करुणा सागर राघव ने बड़े विस्तार से महाराज कथा सुनाई। और जब उमा का चरित्र बड़े विस्तार से सुनाया, वारे वाह ठाकुर, हम तो कई बार इनकी करुणा पर हृदय भराता है। भगवान शंकर इनके अनुचर हैं, किंतु महाराज ये आज्ञा नहीं देते हैं। अब विनती मम सुनहु शिव, हे शिव हमारी विनती सुनो। क्या महाराज विनती कर रहे हो बताओ तो सही। और कहा आप हमसे प्रेम करते हो कि नहीं, तुम्हारा नेह हमारे प्रति है कि नहीं। भगवान शंकर के महाराज जर्जर जर्जर आँसू बहने लगे और आँसू भर करके कहा, महाराज आज्ञा कीजिए, आपके अतिरिक्त इस दुनिया में हमारा कोई प्रिय नहीं है। आप ही हमारे सर्वस्व, आप ही हमारे प्राणाधार हो, आप ही हमारे जीवन हो, आप ही हमारे सब कुछ हो, आज्ञा करिए ना। बोले यदि आप हमसे आज्ञा पूछ रहे हो तो मैं आज्ञा करता हूं। जाई विवाहो शैलजहि, जाकर शैलजा से ब्याह करो। और पहली बात तो देखो, अगर तुम हमको अपना इष्ट मानते हो तो ये मेरी आज्ञाएँ हैं। और यदि आप अपना भक्त मुझे मानते हो, दोनों नाते हैं। ध्यान दीजिएगा, जो रामेश्वर की स्थापना हुई है ना, भगवान राम के द्वारा तो रामेश्वर का अर्थ जो होता है, रामस्य ईश्वर, जो राम के ईश्वर हैं, अथवा भगवान शंकर, और राम है ईश्वर जिनके, दोनों अर्थ हैं, राम है ईश्वर जिनके, अथवा जो है राम के ईश्वर। तो भगवान राम का भजन करते हैं भगवान शंकर, और भगवान शंकर करते हैं राम का भजन, और राम करते हैं शंकर का भजन। दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। तो यदि आप हमें इष्ट देवता मानते हैं, आराधना करते हैं, तो हम आपको आज्ञा दे रहे हैं। और यदि आप सोचते हैं कि हम आपके भक्त हैं, तो आपसे मांग रहे हैं, यह मुहि मांगे देव, या मुझे मांगने में दो। जो महाराज कहा कि आप मांगने में दो, कह शिव महाराज शिव यद्यपि उचित अस नाही, नाथ बचन पुण्य मेट न जाए। भगवान शंकर के नेत्रों से अश्रु भर करके बोले कि प्रभु, आप जो मुझे आज्ञा दे रहे हैं ये उचित तो नहीं है कि मैं जाकर के शैलजा से ब्याह करूँ, किंतु आप आज्ञा दे रहे हैं इसलिए आपकी आज्ञा मेटी भी नहीं जा सकती। सिरधर आयस कर ही तुम्हारा, परम धर्म यह नाथ हमारा। हे नाथ, हमारा परम धर्म यह है कि आपकी आज्ञा का पालन हम सिरधर करके करें। और एक बड़ी रसीली बात यहाँ रख दी गई, मात पिता गुरु प्रभु के बानी, बिनहि विचार करी शुभ जानी। माता पिता की जो बात हो महाराज आज्ञा मिले वो बिना विचारे करना चाहिए, निश्चित रूप से शुभ होगा ऐसा ही चिंतन करके। किंतु भैया ध्यान रखना कि बोल कौन रहा है। कई बार पिता के अंदर बैठ करके लोभ बोलता है, कई बार पिता के अंदर बैठ करके काम बोलता है। तो काम की आवाज नहीं सुनना है, लोभ की आवाज नहीं सुनना है, मोह की आवाज नहीं सुनना है। इसलिए संतों का संग करोगे तो पता चलेगा कि पिता के अंदर से कौन बोल रहा है।
अब जरा विचार कीजिए, भरत जी महाराज को कैकेयी ने आज्ञा दिया कि नहीं दिया कि तुम राजा बनो? गुरु ने भी आज्ञा दी कि तुम राजा बनो, अभी सुनाएँगे हम आपको। किंतु भरत जी ने न गुरु की आज्ञा सुनी और न मां की आज्ञा सुनी, दोनों की आज्ञा नहीं मानी, क्योंकि वह इष्ट के विरुद्ध थी। और बड़ी सुंदर बात श्री भरत जी महाराज ने कह दी कि आप जिसको राजा बनाना चाहते हो, रसा रसातल जाही तब ही, ऐसे व्यक्ति को जब तुम राजा बना दोगे तो धरा तुरंत रसातल को चली जाएगी। आप लोग विचार करेंगे, प्रसंग में वहाँ सुनाऊँगा भरत चरित्र में। तो ध्यान देने लायक बात यह है कि पिता के अंदर से बोल कौन रहा है, माता के अंदर से बोल कौन रहा है। हमारे एक संत ने हमको सुनाया, कहा कि महात्मा जरा सावधान रहना, दुनिया के लोग बड़े स्वार्थी होते हैं। उन्होंने बताया कि हमको एक सज्जन ने अपने घर में बुलाया, चार बेटे थे और पचपन साठ साल के थे सज्जन। घर में बुला करके खूब स्वागत किया महात्मा का, और महात्मा का स्वागत करने के बाद आरती की, और आरती करने के बाद कहा महाराज कुछ सत्संग करो। तो महात्मा ने कहा कोई प्रश्न हो तो आप बताओ हमको, उस प्रश्न का हम उत्तर देते। तो सज्जन ने यही चौपाई रख दी, मात पिता गुरु प्रभु के बानी, बिनहि विचार करी शुभ जानी। और महात्मा जी ने महाराज बड़े विस्तार से इसका वर्णन किया कि मातृदेवो भव पितृदेवो भव, और समझाया कि उनकी आज्ञा हमारे ईश्वर की ही आज्ञा होती है। प्रवचन एक घंटे तक चला, सब घर के बच्चे बैठे थे। प्रवचन पूरा हो जाने के बाद पिताजी खड़े हुए और खड़े होकर अपने बच्चों की तरफ मुख करके कहा, सुना महाराज जी ने क्या कहा? माता पिता ईश्वर होते हैं, इसलिए उनकी आज्ञा मानना तुम्हारा धर्म है। अगर तुम लोग आज्ञा नहीं मानोगे तो नरक जाओगे। महाराज बोले, हमको बता रहे थे, बोले मैं तो चौकन्ना हो गया कि मामला क्या है। तो कहा मैंने तो विचार किया कि ऐसा लगता है कि कुछ बच्चे इनके नालायक हैं, मानते नहीं होंगे, इसलिए इन्होंने ऐसा प्रवचन करवाया, फिर बाद में बच्चे को ये सुना रहे हैं। तो रास्ते में जो सज्जन ले गए थे उनसे पूछा क्या इनके बच्चों के बीच में अनबन रहती है क्या? तो सज्जन ने हंस करके कहा महाराज जी अनबन नहीं रहती, बात यह है कि आज से तीन साल पहले इनकी पत्नी मर गई थी, अब ये दोबारा ब्याह करना चाह रहे हैं, तो बच्चे विरोध कर रहे हैं कि अब हमारे बच्चे हो गए हैं, तुमको ब्याह की क्या जरूरत है। तो बच्चों को समझाने के लिए कि ब्याह के लिए विरोध न करें, इसलिए आपको लाए थे। महाराज बड़े चालाक होते दुनिया के लोग, साधुओं को भी प्रयोग करने में छोड़ते नहीं हैं।
अगर साधुओं से घर में काम बन जाए तो महाराज वहाँ भी स्वार्थ सिद्ध कर ले। तो महात्मा जी ने हमको बता करके कहा, स्वामी जी, ऐसे कभी दोहा चौपाई रख दिए जाए तो ये ध्यान रखना कि बच्चों को ये साथ में ज़रूर कह देना कि पिता बोल रहा हो तो सुनिएगा, किंतु काम बोल रहा हो पिता के अंदर से तो सुनने की ज़रूरत नहीं है। लोभ बोल रहा हो तो सुनने की ज़रूरत नहीं है, मोह बोल रहा हो तो सुनने की ज़रूरत नहीं है। कई बार पिता मोह से ग्रसित हो जाता है, फिर बच्चों को दुहाई देता है कि हम तुम्हारे बाप हैं और बाप ईश्वर के समान होता है, उसकी सेवा करनी चाहिए। मैं सेवा का विरोध नहीं करता हूँ, किंतु शास्त्र विरुद्ध यदि कर्तव्य कोई बता दे तो पिता नहीं, दुनिया का कोई भी व्यक्ति कहने वाला हो, उसको स्वीकार नहीं करना चाहिए। अगर गुरु भी आपको काम में लगाना चाहे, क्रोध में लगाना चाहे, लोभ में लगाना चाहे तो आप गुरु से बैर मत कीजिएगा, किंतु गुरु को प्रणाम ज़रूर कर लीजिएगा। इसके लिए शास्त्र प्रमाण है। बलि को आप लोग भागवत सुनते रहते हैं, आजकल भागवत की भी परंपराएँ बदल गई हैं। मूल भागवत भी कहने वाले बहुत कम है। तो हो जाता है कि बावन भगवान बनाकर खड़े कर दिए जाते हैं, फिर भगवान को भिक्षा दी जाए, वही भीख मांगते हैं। जाकर समाज में चंदा इकट्ठा करना उद्देश्य। तो मूल चरित्र वहाँ छूट जाता है। आप कभी मूल पढ़िएगा या सुनिएगा किसी विद्वान से तो पता चलेगा, शुक्राचार्य ने ऐसा कोई उपाय नहीं था जो महाराज भगवान को दान देने से मना करने का प्रयास किया हो बलि के सामने। आप पढ़िएगा, हर युक्ति अपनाई उन्होंने। भय की युक्ति भी अपनाई, लोभ की युक्ति भी अपनाई, दुर्गति की भी युक्ति अपनाई, तुम्हारी दुर्गति हो जाएगी। किंतु धन्य है श्री बलि जी महाराज। बलि जी महाराज ने महाराज माना नहीं उनकी बात। नहीं तो कह देते हम गुरु हैं, गुरु जो आज्ञा करे सो मानना परम धर्म है। किंतु याद रखिए, गुरु बोल रहा है कि गुरु का लोभ बोल रहा है या गुरु की संकीर्णताएँ बोल रही हैं, इसका तो विचार करने लायक है। इसलिए तुलसीदास जी महाराज ने तो बड़ी मधुर बात लिख दी। हमने पूज्य संत चरणों से सुना है कि मीरा जिस समय वृंदावन आई थी, उस समय हमारे संत तुलसीदास जी महाराज भी वृंदावन गए, आए हुए थे काशी से। तो मीरा उस समय बड़े समस्या से जूझ रही थी। इसको थोड़ा कम करो, सीटी मार रहा है। नारायण नारायण नारायण। तो संयोग से उस समय मीरा समस्या से गूंज रही थी। एक तरफ़ भगवत धर्म, भागवत धर्म था और एक तरफ़ संसार का धर्म था। वो क्या करे, किसको पकड़े? तो तुलसीदास जी महाराज को उन्होंने पत्र लिखा कि आप समाज में प्रतिष्ठित संत हैं, आप शास्त्रों के जानकार हैं, मेरे जीवन की ऐसी ऐसी समस्या है, मैं किसकी आज्ञा मानूं? बाबा ने उनके लिए पद लिखा था, तजिए ताही कोटि बैरी सम, यद्यपि परम स्नेही, जाके प्रिय न राम वैदेही। तजिए ताही कोटि बैरी सम, यद्यपि परम स्नेही। हमारा परम स्नेही हो तब भी करोड़ों बैरियों के समान उसका त्याग करना चाहिए। जिसको हमारा लक्ष्य प्रिय न हो, जिसको हमारा इष्ट प्रिय न हो, जिसको हमारी साधना प्रिय न हो, महाराज बड़ा मंगल हो जाएगा। क्यों? शास्त्र में यदि पिता विरोध कर रहा हो, माँ विरोध कर रहा हो, तो भगवान शंकर स्वयं कहते हैं, रामायण में आपने ही लिखा है कि महाराज मातु पिता गुरु प्रभु कह बानी, बिनहि विचार करी शुभ जानी। और आप यहाँ कह रहे हैं करोड़ों बैरियों के समान त्याग कर देना चाहिए, तो माता पिता का विरोध करने से शास्त्र विरोध ये लग जाएगा। तुलसीदास जी महाराज ने नाम गिना दिया, तजो पिता प्रहलाद विभीषण बंधु भरत महतारी। देखो, प्रहलाद जी महाराज ने अपने पिता का परित्याग किया। आप सब कथा सुनते हैं भागवत में। अपने पिता की आज्ञा कहाँ मानी? पिता कहते थे भगवान नाम नहीं लेना है, हमारे दुश्मन का भजन नहीं करना है, कहाँ माने? विरोध में हुए। तजो पिता प्रहलाद विभीषण बंधु। विभीषण ने अपने बड़ा भाई पिता के समान होता है, उसकी आज्ञा मानना चाहिए, शास्त्र की मर्यादा है। किंतु विभीषण ने अपने पिता का परि, बंधु का परित्याग कर दिया, रावण का परित्याग कर दिया। तजो पिता प्रहलाद विभीषण बंधु भरत महतारी। हमारे श्री भरत जी महाराज ने अपनी मां का परित्याग कर दिया और ब्रजांगनाओं ने अपने पति का परित्याग कर दिया। तो क्या ये सब नरक गए? बोले नहीं, बे सब मुद मंगलकारी, ये सब के सब मुद मंगलकारी हुए। देखो भाई, निवेदन कर दूं, कोई बालक यदि अपने माता पिता की सेवा छोड़कर किसी कामनी की सेवा करने लगे, किसी स्त्री की सेवा में संलग्न हो जाए तो वह पतित हो गया। किंतु वह अपने माता पिता की सेवा छोड़कर के यदि भगवत सेवा में लग गया तो पतित नहीं, पावन हो गया।
कहाँ उसकी चित्तवृत्ति है, पतन और उत्थान का हेतु क्या है, हम किधर बढ़ रहे हैं। अगर कोई स्त्री अपने पति की सेवा छोड़ करके पर पुरुष की आराधना करने लगे, पर पुरुष की सेवा में संलग्न हो जाए तो पतित हो गई, किंतु वही परमात्मा की सेवा में लग जाए, वही भगवान की सेवा में लग जाए, कृष्ण की अनुगामनी बन जाए, तो वही महाराज पतित कहाँ होगी, वह तो पावन हो गई, पुनीत हो गई। इसलिए ध्यान देने लायक बात यह है कि बोल कौन रहा है। अब पता नहीं आप लोगों ने कभी देखा हो कि न देखा हो, मारवाड़ियों के यहां महाराज दादी बहुत बोलती हैं, बहुत दादियां बोलती हैं। अभी यहां तो एक दिन भी नहीं बोली हैं, नहीं कथा का जो उत्सव चालू होगा ना, तो उत्सव चालू होते हुए माताएं झूमने लगती हमारी ऐसे ऐसे, फिर कोई दादी आ जाती, कभी कोई दादी आ जाती है, और जब दादी आती है तो सब बोलती है, वो बोलती है कि नहीं बोलती। ऐसे ध्यान रखना कि पिता के अंदर बैठकर काम बोल रहा है कि क्रोध बोल रहा है कि लोभ बोल रहा है कि मोह बोल रहा है, इसको पहचानना चाहिए। अगर पिता के अंदर पिता बोल रहे हैं तो जरूर स्वीकार करो, और पिता कभी पतन के रास्ता नहीं बताएंगे, पिता कभी क्रोध का रास्ता नहीं बताएंगे, पिता कभी लोभ का रास्ता नहीं बताएंगे। इसलिए ध्यान रखना चाहिए शास्त्र की वाणी को कैसे जीवन में उतारना है, ये भी गुरुजनों से सीखना पड़ता है। भगवान ने कहा कि आप सब प्रकार से हमारे हितकारी है, आज्ञा सिर पर नाथ तुम्हारी, आपकी आज्ञा हमारे सिर माथे है। और महाराज ये मानो मांग कर आज्ञा दे करके भगवान चले गए। और राघव के जाने के बाद हमारे शंकर भगवान ने सप्तऋषियों का चिंतन किया। सप्तऋषि आए और सप्तऋषि आने के बाद इनको महाराज सप्तऋषियों को कहा जाकर पार्वती के प्रेम की परीक्षा लो। मैं कई बार विचार करता हूं कि भगवान राम ने आज्ञा दे दी, भगवान राम ने मांग लिया कि जाए विवाहो शैलजही, अब मोहि मांगे देव, तो बाद में परीक्षा करवाने की क्या जरूरत थी भाई? बिना परीक्षा के ब्याह नहीं हो सकता था क्या? भगवान किसी को आज्ञा दे करके चले जाए, फिर परीक्षा की क्या जरूरत है? उसमें परीक्षा क्यों करवाई, कारण क्या है? हमारे एक संत कहते थे कि भगवान राम करुणा से भरे हैं, किंतु परीक्षक सही नहीं है। ध्यान रखिएगा, भगवान के सामने महाराज कोई करुणा भरा हृदय आ जाए तो करुणा कर बैठे। इसलिए भगवान तो करुणा के स्वरूप हैं, भगवान परीक्षक नहीं है। और भगवान कभी किसी की परीक्षा लेते भी नहीं है। ध्यान दीजिएगा, भगवान को कृपा के अतिरिक्त कुछ आता ही नहीं है।
जो लोग आकर के हमसे कहते हैं, हमारी तो भगवान परीक्षा ले रहा है, हमको दुख भेज रहा है। मैं कई बार हंसता हूं, हमने कहा, इतने बड़े तुम हो गए कि तुम्हारी परीक्षा भगवान को करनी पड़ी। आप जरा विचार करो, तुम्हारी योग्यता को भगवान जानते नहीं है कि तुम कितने गहरे पानी में हो। भगवान कभी किसी की परीक्षा नहीं लेते और बंधुओं, भगवान कभी किसी को दंड भी नहीं देते। उनको दंड देना आता ही नहीं है। एक रामायण के बहुत रसिक वक्ता हुए हमारे पूज्य श्री बिंदु जी महाराज। बिंदु जी महाराज गुनगुनाते हैं, कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, तो सुनी ही रहती अदालत तुम्हारी। भगवान की अदालत में वकील साहब कोई वकील ही नहीं मिलते अगर उनकी कृपा की आदत न होती। वो कृपा के कारण लोग उनकी अदालत में जाते हैं। कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, तो सुनी ही रहती अदालत तुम्हारी। दीनों की दुनिया है आबाद तुमसे, गरीबों से है बादशाहत तुम्हारी। न हम होते मुलजिम, न तुम होते हाकिम, किस विध होती हिफाजत तुम्हारी। अगर मैं महाराज मुलजिम नहीं होता तो तुम हाकिम कैसे बनते? न हम होते मुलजिम, न तुम होते हाकिम, किस विध होती हिफाजत तुम्हारी। कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, सुनी ही रहती अदालत तुम्हारी। तुम्हारी ही उल्फत के, उल्फत माने चाहत, तुम्हारी ही उल्फत के ये दृग बिंदु हैं, तुम्हें सौंपते हैं अमानत तुम्हारी। कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी। भगवान तो नारायण कृपा की आदत वाले हैं, करुणा की आदत वाले हैं, उनसे परीक्षा नहीं होती है। और भगवान शंकर ने परीक्षा अपने लिए नहीं कराई सती की, उमा की, संसार के लिए कराया कि लोग जान जाएं कि उनके प्रेम। महाराज आपको बताएं, प्रेम को प्रकट करने का जो साधन भगवान प्रकट करते हैं वह संतों के हित के लिए करते हैं। आपको एक बहुत बढ़िया प्रसंग मिलेगा सुनने को, मुझे बहुत प्यारा लगता है, परसों सुनने को मिलेगा। प्रेम अमीय मंदर विरह, भरत पयोधि गंभीर, मथ प्रगट्यो सुर संत हित कृपा सिंधु रघुवीर। प्रेम अमृत है और प्रेमी जो गंभीर समुद्र के समान प्रेमी उनके अंतःकरण में रहता है। इस प्रेम को कैसे प्रकट किया जाए? क्योंकि सच्चा प्रेमी कभी अपने प्रेम को छपाता नहीं, छुपाता है।
और जो छुपाने वाला प्रेमी है वही अपने लक्ष्य तक पहुँच पाता है। अब उसके प्रेम को क्यों प्रकट कराना चाहते हैं भगवान? इसलिए कराना चाहते हैं कि लोग प्रेम को पहचान सके। निन्यानवे प्रतिशत निन्यानवे पॉइंट लोगों ने वासना का नाम प्रेम रख रखा है। वासना का नाम प्रेम नहीं है, ध्यान दीजिएगा, परमात्मा का नाम प्रेम है। प्रेम के स्वरूप को कैसे पहचाना जाए? आज मैं प्रातःकालीन देख रहा था इन चौपाइयों को, मुझे लगा कि सप्त ऋषि यदि नहीं जाते तो शायद ये उमा के प्रेम को संसार के लोग जान ही नहीं पाते कि कैसा अद्भुत प्रेम भगवती का भगवान शंकर के साथ में है। महाराज वहाँ जाकर के सप्तऋषियों ने उनसे पूछा कि तुम कौन हो, यहाँ क्या कर रही हो, हमें सत्य सत्य बताओ। भगवती ने अपना परिचय दे दिया कि मैं हिमालय की बेटी हूँ, उमा नाम है हमारा, पति प्राप्ति के लिए आराधना कर रही हूँ, हमारे गुरुदेव नारद ने हमको मंत्र दीक्षा दी है। वैसे एक बात कहूँ, आप लोग हमारी हँसी मत करना, हम अपने गुरुदेव की आज्ञा मानकर जैसे बिना कोई पंख के उड़ना चाहता है, मैं वैसे उड़ना चाह रही हूँ। हमारा हट है, क्या हट है तुम्हारा? बोले हम भगवान शंकर को अपना पति बनाना चाहती हैं। महाराज जो सुना भगवान शंकर को पति बनाना चाहती, महात्मा सबके सब हंस पड़े। सुनत बचन बिहसे ऋषह गिरि संभव तो देह। महात्माओं ने कहा निश्चित रूप तुम पहाड़ की बेटी हो, अगर पहाड़ की बेटी न होती तो जड़ की बेटी न होती तो ऐसा जड़ संकल्प क्यों करती? अच्छा अच्छा, तुम्हारे गुरुजी नारद जी हैं? हाँ महाराज, गुरुदेव भगवान का नाम हमारे श्री नारद जी महाराज ही है, उनके आधार पर आराधना कर रही हूँ। महात्माओं ने कहा अच्छा अच्छा, तुम्हें पता है कि नहीं पता, मैं बता दूँ, इस बाबा जी ने जिस जिस को चेला बनाया उसके घर में आग लगाई। नारद जी के बारे में तुमको पता नहीं है, आज तक उनकी वजह से किसी का घर बसा ही नहीं है। इतिहास गवाए हैं। दक्ष के बेटों को उपदेश दिया और लौट करके आए ही नहीं, उनका घर चौपट हो गया। तिन फिर भवन न देखा आई, उनको चेला बना लिया तो लौट कर वो घर नहीं आए। और चित्रकेतु को अपना महाराज चेला बनाया, उसका भी सब कुछ बर्बाद कर दिया।
हिरण्यकश्यप को महाराज बर्बाद कर दिया। नारद सिख जे सुनहि नर नारी, अवश्य होए तज भवन भिखारी। नारद जी की सीख जो नर नारी मानते हैं, निश्चित रूप से घर छोड़कर भिखारी बन जाते हैं। क्योंकि बात यह है कि जो जैसा होता है वैसे दुनिया को बनाता है। अब नारद जी के स्वयं घर नहीं है तो किसी का घर पसंद भी नहीं उनको। कहते हैं, सोचते हैं कि हमारे जैसे सब लोग बन जाएँ, उनकी बात को मान करके तुम साधना में लगी हो। और कौन सा पति चाहती हो? शंकर। अरे बाबरी, पता नहीं वो निर्गुण है, निरज है, कुबेश है, कपाली है, अकुल है, अगे है, दिगंबर है, ब्याली है। अरे राम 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 राम, उसमें तो एक भी गुण नहीं है, न घर न द्वार न परिवार। अब दूल्हा में कुछ तो होना चाहिए, घर द्वार कुल परिवार तो हो। और कहें कहा कहा लोग दुनिया को लोग लगेगा कि सती का ब्याह हो गया, उमा का ब्याह हो गया, किंतु घर बसने वाला नहीं है। आज तक उसके पास एक स्त्री टिकी नहीं है, जितनी आई सब मर गईं। और मेरे पास इतिहास है, और सच में इतिहास है। हम लोग बचपन में पढ़े थे कि एक दिन भगवती ने पूछ दिया, नारद जी ने आग लगा दी थी। नारद जी महाराज आग लगाने में नंबर वन। तो नारद जी एक बार जब गए तो भगवान शंकर थे नहीं घर में, हिमालय में किधर उधर गए थे। तो मां ने स्वागत किया तो कहा पिताजी कहाँ हैं? बोले इस समय कहीं गए हैं। तो नारद जी ने कहा कि एक बात बताएं, अब वैसे तो मैं गृहस्थों के घर में जाना आना बंद कर दिया है। कहा क्यों घर में जाना आना बंद कर दिया? बोले गृहस्थियों में कूट धर्म बहुत है, ना पुरुष अपने दिल की बात स्त्री को बताता है, ना स्त्री अपने दिल की बात पति को बताती, सब छुपाते हैं। यहां नहीं छुपाते होंगे, बाहर की बात है, सब छुपाते, इसलिए हम घर गृहस्थी में जाना बंद कर दिए। भगवती ने कहा कि नारद जी आपको पता नहीं है, हमारे पति कुछ भी नहीं छुपाते हैं। अगर उनको ध्यान में भी भगवान का दर्शन होता है तो वो भी बता देते हैं। नारद जी ने कहा अच्छा कुछ नहीं छुपाते तो कभी बताया कि मुंडों की माला क्यों पहनते हैं और ये मुंड हैं किसके? भगवती ने कहा ये तो नहीं बताया। बोले सबसे बड़ा प्रमाण है छुपाने का। और नारद जी चले गए। जो भगवान शंकर आए तो भगवती कोप भवन में थी। वकील साहब जब पहले मकान बनाए जाते थे ना, पता नहीं हमारे गोविंद ने बनाया कि नहीं सिस्टम, ये अभी हमको दिखाई नहीं पड़ा वो कमरा। तो जब मकान बनाया जाता तो उसमें एक कमरा जैसे ड्राइंग रूम होता है ना, गेस्ट रूम होता है, ड्राइंग रूम होता है, वैसे एक रूम बनाया जाता था जिसका नाम था कोप भवन होता था। जब देवी जी नाराज हो जाएं तो उस कमरे में चली जाएं।
कप प्लेट न तोड़े, घर में शांति बनी रहे तो उस कमरे में जाए तो पति आएगा तो मना लेगा। किंतु अब सिस्टम समाप्त हो गया, वैसे अब लोग मकान में नहीं बनाते हो। आप कहोगे क्यों सिस्टम समाप्त हो गया है? नारायण, बात यह पहले कभी साल दो साल में रूठती थी तो जाकर के कमरे में बैठ जाए, अब रोज ही रूठना है तो कहां तक कोई मनाएगा, इसलिए सिस्टम बंद हो। तो उस समय कोप भवन का सिस्टम था, तो भगवती कोप भवन में गई थी। भृंगी आदि ने बताया कि मां तो उस समय कोप भवन में। भगवान शंकर ने कहा नारद जी तो नहीं आए थे? बोले आए तो वही थे महाराज, वो आए तो कुछ न कुछ गड़बड़ करके जाए। जब मनाने के लिए गए तो भगवती ने कहा जाओ आपसे हम बात नहीं करेंगे। हमारी माताएं बहुत नाराज होती हैं तो पहला शस्त्र उनका यही है, बात नहीं करेंगे। भगवान शंकर ने कहा कारण तो बताओ क्या है? बोले तुम हमसे प्रेम नहीं करते हो। कमाल है, हम प्रेम नहीं करते, किसने कहा तुमको? बोले नारद जी ने कहा। बोले नारद जी की बात मत मानो, तुमसे हम इतना प्रेम करते हैं कि जितनी बार तुम्हारा शरीर पूरा हुआ उतने तुम्हारे मुंड लेकर के मैंने ये सब माला बना रखी है, इससे ज्यादा प्रेम महाराज प्रेम का प्रमाण क्या चाहिए? भगवती ने कहा फिर तो और गड़बड़ है, हम इतने बार मर गई और तुम एक बार भी नहीं मरे, ये कैसे प्रेमी हो? महाराज बड़ा विलक्षण आज के समय में ऐसा खेल है। प्रेमी माने समझते हैं कि यदि किसी की प्रेमी की चित्त शरीर में दर्द हो तो अपने भी सर में दर्द हो जाना चाहिए, तो तो प्रेमी हो। अगर आप हंस दो तो कहेंगे यहां तो प्राण निकलने हैं, तुमको हंसी सूझ रही है। महाराज प्रेम का भी बड़ा विलक्षण स्वरूप मान रखा है लोगों ने। तो कहा सबसे बड़ा लगता है कि विरोध तो यही कि हम इतने बार मर गई और तुम मरे नहीं तो प्रेमी नहीं हो। भगवती की बात सुनकर भगवान शंकर ने कहा कि देवी जी तुम्हारे विरह में दुख तो बहुत होता है, किंतु मैं मरना चाहता हूं, प्राण ही नहीं निकलते। क्यों नहीं निकलते तुम्हारे प्राण? हमारे तो निकल गए। तो कहा कि हमको अमर विद्या आती है। तो बोले वो विद्या तुमने हमको क्यों नहीं बताई? तुम सोचते होगे नई नई होकर के रोज मिले हम तुमको, इसलिए वो विद्या तुम हमको नहीं बताते। तो कहने का अभिप्राय यह है कि इन्होंने सप्तऋषियों ने कहा कि उनके पास में अभी तक कोई स्त्री टिकी ही नहीं, ऐसे को तुम पति बनाना चाहती हो, ये तो ठीक नहीं है। एक बात कहूं, अगर तुम्हारा मन हो तो मेरे पास एक दूल्हा बहुत बढ़िया है, और ऐसा दूल्हा है कि दूषण रहित सकल गुण राशि, एक भी उसमें दूषण नहीं है, सब गुणों का खजाना है। श्रीपति पुर वैकुंठ निवासी, वैकुंठ उनका निवास स्थान है।
और आपको क्या कहें, ऐसा वर हम तुमको मिला सकती है। जो महाराज ये कहा कि ऐसा वर मिला सकती तो भगवती हंस गई और कहा कि सत्य कहो गिरिभव तनु एहा। आपने ठीक मेरे बारे में एक बात कही थी पहले कि मैं हिमालय की बेटी हूं, पहाड़ की बेटी हूं और आपको पता है कि जड़ बुद्धि वाली हूं, इसलिए हठ न छूट छूटे वरु देहा। हमने जो हठ कर लिया है कि हमको पति भगवान शंकर चाहिए, ये हठ नहीं छूटेगा चाहे शरीर भले छूट जाए। और एक बात कहूं, मेरा निश्चित ये दृढ़ संकल्प है। और आपने अभी एक बात कही कि गुरुजी तुम्हारे ऐसे हैं कि घर में आग लगाते घूमते हैं, उनका एक चेला कोई एक बार बन जाए तो उसका घर नहीं मिलता है, तो अपने गुरुजी की बात तो मैं छोड़ने वाली नहीं हूं। नारद बचन न मैं परिहरऊं, नारद जी महाराज के वचनों का तो मैं परित्याग नहीं करूंगी, हमारा भवन बसे या उजड़ जाए मुझे इसकी कोई परवाह नहीं। और बाद में बड़े सिद्धांत की बात कह दी, गुरु के वचन प्रतीत न जेही। जिनको अपने गुरुदेव के वचनों पर विश्वास नहीं है, सपने हूं सुगम न सुख सिद्धि ते ही। उसके जीवन में जागृत की तो बात कौन कहे, स्वप्नावस्था में भी सुख और सिद्धियां उसको मिलने वाली नहीं है। मैं मानती हूं कि महादेव अवगुण भवन, विष्णु सकल गुण धाम, विष्णु सारे गुणों के धाम हैं और भगवान शंकर महादेव निश्चित रूप से अवगुण के भवन हैं। किंतु बाबा एक बात कहूं, जहीं कर मन रम जाय सन ताहि तेहि सन का, जिसका मन जहां रम जाता है उसको उसी से प्रेम होता है। बहुत बढ़िया बात कही। मुझे तो कई बार लगता है कि गुरुजनों से बोलने का ढंग भी सीखना चाहिए इन पात्रों से। उन्होंने नारायण के किसी दोष का वर्णन नहीं किया कि नारायण में ये भी दोष है, ये भी दोष है, ये भी दोष है, गिना सकती थी, किंतु कोई दोष नहीं। उन्होंने इतना ही कहा कि बाबा जिसका जहां मन रम जाता है वह उसी को चाहता है, हमारा तो मन उन्हीं के साथ रम गया है। और एक बात कहूं, एक जन्म नहीं करोड़ जन्म लेना पड़े, जन्म कोटि लगी रगड़ हमारी, बरहूं शंभु नत रहो कुमारी।
करोड़ों वर्ष तक महाराज हमारा रगड़ यही रहेगी, हमारी दशा यही रहेगी, प्रयास यही रहेगा कि हमारा विवाह शंभु के साथ में हो। यदि नहीं होता है तो मैं कुमारी बनी रहूँगी, किंतु गुरुदेव का उपदेश का त्याग नहीं करूँगी। तजऊ न नारद कर उपदेशु। एक बात कहूँ, सप्तर्षियों ने कहा कि बोलो देवी, क्या कहना चाहती हो? बोले, ये जो बात आप अभी हमको कह रहे थे ना कि तुम्हारा विवाह शंकर के साथ करा दूँगा, मैं एक निवेदन करना चाहती हूँ कि अगर तुमको ये सब कौतुक करना है तो दुनिया में दूल्हा दुल्हन बहुत है, वहाँ जाकर पुरुषार्थ करो। हम तो रोकती नहीं कि तुम ये काम मत करो, अपना कराते रहो, किंतु मेरी बात यदि सुनना चाहते हो तो आप नहीं, साक्षात भगवान शंकर भी सौ बार आकर के कहें कि हम तुम्हारे साथ ब्याह नहीं करेंगे और हमारा तुम्हारा ब्याह हो नहीं सकता है, किंतु तब भी मैं मानने वाली नहीं हूँ, क्योंकि हमारे गुरुदेव ने जो हमको उपदेश दिया है उस उपदेश के आधार पर हमने आराधना की है। देख प्रेम बोले मुनि ज्ञानी, जय जय जगदम्बिके भवानी। महाराज देख करके लग गया कि साक्षात मां अम्बा जगदम्बा भवानी है और प्रणाम किया सप्तर्षियों ने, कहा तुम साक्षात भगवान की माया हो, धन्य है तुम्हारे माता पिता। और प्रणाम करके महाराज आकर भगवान शंकर को सारी कहानी सुना दी और कथा उमा के सकल सुनाई। सारी कथा सुनाने के बाद महाराज ये प्रेम की बात सुना, जब होता तो महाराज सचमुच है, अपने को पता चल जाए कि अपने से अमुक कोई जिससे हम प्रेम करते हैं वो हमको इतना प्रेम करता है तो हृदय में आनंद तो आ ही जाता है। भगवान शंकर आनंद में लीन हो गए और लीन होते ही महाराज लगे करण रघुनायक ध्याना, रघुनाथ का ध्यान करने लगे और ध्यान करते महाराज समाधि में डूब गए। समाधि में डूब जाने के बाद इधर तारक नामक असुर हुआ और उसने तपस्या करके महाराज वर मांगा। ब्रह्मा जी ने कहा कि वर मांगो, तो तारक ने यही वर मांगा कि मैं भगवान शंकर के पुत्र से मरूं। अब उसको पता था कि शंकर भगवान की भगवती तो चली गई है और ये दूसरा ब्याह करने वाले हैं नहीं, तो पुत्र होगा ही नहीं। और उसके वर के कारण महाराज बड़ा उपद्रवी हो गया था तारक असुर। इसकी कथा शिव पुराण में बड़े विस्तार से है।
देवताओं को लगा क्या किया जाए तो देवताओं को लगा कि भगवान शंकर ब्याह कर ले तो काम बन जाएगा। किंतु शंकर तो महाराज समाधि में बैठ गए हैं। अब समाधि इनकी खोले तो कौन खोले? कैसे समाधि खोली जाए और समाधि के बाद भी ब्याह करेंगे कि नहीं करेंगे? देवताओं को चिंता हुई, देवताओं ने नारायण कामदेव का चिंतन किया है और जब कामदेव प्रकट हुए, उनको कहा कि शंकर भगवान की समाधि खोलनी है। उसने कहा, निश्चित रूप से हमारा मरण होगा, किंतु मैं जानता हूँ परहित लाग तजई जो देही, संतत संस प्रशंसई तेही। जो परहित में अपने शरीर का परित्याग कर देता उसकी संत जन सतत प्रशंसा करते रहते हैं। या चिंतन करके कामदेव नारायण अपनी सेना को लेकर, बसंत ऋतु लेकर, अप्सराओं को लेकर के, मंद सुगंध सुगंधित पवन को लेकर के जाकर जहाँ ये समाधि में बैठे थे नारायण, वहाँ उसने प्रयोग किया। सबका विवेक चला गया। आपको क्या कहें, सदग्रंथ पर्वत कंदर ही महु जाए तही अवसर दूरे। ग्रंथ कंदरों में जाकर छुप गए। ऐसा लगता था कि परमात्मा क्या करना चाहता है। सबका मानस काम से भर गया नारायण। सबके हृदय में भोग की अभिलाषा जग गई। लता निवार नवही तरु शाखा। आज जड़ की दशा ये हो गई है, नदी उमग अम्बुद कहूँ धाई, संगम करही तालाब तलाई। काम का ऐसा विशद वर्णन किया है नारायण। भय काम बस जोगीस तापस, पावरनी को को कहे। हमारे श्री योग भरद्वाज जी महाराज को सुना रहे हैं याज्ञवल्क्य जी महाराज। बड़े बड़े योगी तापस काम के बस में हो गए, पामरों की कथा कौन कहेगा। देख ही चराचर नारी में, जो ब्रह्म में जगत को देखते थे वो नारी में जगत को देखने लगे। अवला बिलोकही पुरुष में जग पुरुष सब अवलामयम। अब कोई दूसरे को इधर उधर देखता नहीं, संबंध सारे विच्छिन्न हो गए। अवलाएँ पुरुष को काम वासना से देखती है, पुरुष स्त्रियों को काम वासना से देखता है। दुई दंड भरी ब्रह्मांड भीतर काम कृत कौतुक अयम। ऐसा कौतुक काम ने किया, धरी न काहू धीर, सबके मन मन सिज हरे, जे राखे रघुवीर, ते उबरे ते ही काल महु। हमने पूज्य संत चरणों से सुना है, काम का वर्णन करते करते तुलसीदास जी महाराज ने इस सोरठा में इतना तक लिख दिया, धरी न काहू धीर। संसार में किसी ने धैर्य धारण नहीं किया, सभी के मन को मनसिज ने हर लिया। बाबा ने विचार किया, बाद में कोई तो बचाव होगा। अब कुछ लिखने को नहीं मिला तो चले गए स्नान करने सरयू में। और स्नान करके आए तब तक ये सोरठा पूरा हो चुका था, किसी ने लिख दिया था। आश्चर्यचकित रह गए, किसने लिखा? हनुमान जी महाराज ने लिखा था, जे राखे रघुवीर, ते उबरे ते ही काल महु। महाराज, जिसको रघुनाथ ने रखा वही उस काल में उबर पाया, बच पाया। एक निवेदन कर दूँ आप सबको, थोड़ा सजग रहिएगा, सावधान रहिएगा। कोई यदि ये कहे कि हमको काम नहीं आता है, तो हमारे गुरुदेव कहते थे कि तो नंबर वन का मूर्ख है वो, नहीं तो नंबर वन का ठग है। ध्यान रखिएगा, काम के आवेग को समझ पाना बहुत कठिन है और ये विज्ञान का दर्शन ही है। दर्शन क्या है? जिससे जिसका प्रादुर्भाव होता है उसका उधर गुरुत्वाकर्षण होता है। जैसे मिट्टी का ढेला आप आकाश में मारो, गति समाप्त हो जाने के बाद कहाँ आएगा? नीचे आएगा, क्योंकि उसका मूल नीचे है। आप पानी को मोटर के माध्यम से ऊपर चढ़ाओ, जहाँ उसको कहीं गति मिलेगी तो नीचे भागेगा कि नहीं भागेगा? क्योंकि वाटर लेवल नीचे है। ये हम सब जितने शरीरधारी लोग हैं, हमारे माता पिता के मानस में यदि काम ना आया होता तो हमारा आपका जन्म ही नहीं होता। मूल में इसके काम है। अगर मूल में काम न होता तो जन्म नहीं होता। हाँ, इतना ज़रूर है कि हम साधना के माध्यम से काम की गति दे सकते हैं। जैसे मोटर के माध्यम से पानी चढ़ाया जा सकता है टंकी में, किंतु अवकाश पाते ही नीचे आएगा। ऐसे साधक जहाँ प्रमाद करेगा थोड़ा भी, अरे नारायण हम आप किस खेत की मूली हैं, पुराण गवाह हैं, हज़ारों वर्ष तप करने वाले लोग, सौभरी महात्मा का नाम सुना होगा, हज़ारों वर्ष तप करने के बाद एक बार मछली के मैथुन को देखकर ब्याह का मन हो गया। मछली के मैथुन को देख करके ऐसे ऐसे पुराणों में इतिहास है महाराज, देख करके आश्चर्य होता है। इसलिए इस पर विश्वास करने लायक नहीं कभी कि हमारे मन में काम नहीं आएगा। इसके लिए सजगता चाहिए, सावधानी चाहिए और भगवत कृपा चाहिए। जिन पर भगवान की कृपा है नारायण, वही ये बच सकते हैं, नहीं तो इससे बचना बहुत कठिन है। अगर मैं कह दूँ कि बहुत कठिन नहीं, कठिन से भी कठिन है। और ये भी मत सोचिएगा कि अवस्था ज़्यादा बढ़ जाने के बाद काम का प्रभाव नहीं होगा। चाहे कितनी अवस्था हो जाए, हाँ, हो सकता है इंद्रियों का भोगने का सामर्थ्य समाप्त हो जाए, किंतु तब भी मन में काम का संचार हो ही जाता है। काम के प्रभाव से वही बच पाता है जिसके ऊपर राम का प्रभाव है। राम के प्रभाव के वाले के ऊपर काम का प्रभाव नहीं होता है। तो वही बचा जिस पर रघुवीर का महाराज हाथ था। सब देख करके महाराज बड़े विलक्षण सब लोग हो गए कि क्या हो रहा है, क्या हो रहा है। और आम्र वृक्ष पर बैठकर के सबके महाराज प्रयोग हैं दार्शनिक। आम्र वृक्ष पर बैठ करके छुप करके इसने जो भगवान शंकर पर काम का प्रहार किया और भगवान शंकर के चित्त में क्षोभ हुआ और कुपित होकर के जब महाराज उन्होंने निहारा, सौरभ पल्लव मदन बिलोका, भयउ कोप कंप्यौ त्रैलोका। भगवान शंकर ने मदन को जब देखा, आम वृक्ष की डाली में छुपा हुआ है तो देखा तो महाराज त्रिलोक काँप गया। अब सोचने के क्या होगा, हाहाकार मच गया। सारे देवता महाराज डर गए, डर पे सुर भय असुर सुखारी। असुर लोग तो प्रसन्न हुए, देवता डर गए। सोचने क्या हुआ क्या हुआ? और जो भगवान शंकर ने महाराज तीसरा नेत्र खोला, तीसरा नेत्र खुलते ही काम जल करके राख हो गया। बंधुओं, ध्यान रखिएगा, काम कभी इन दो आँखों से नहीं जलाया जा सकेगा। काम जब भी जलाया जा सकेगा, तृतीय नेत्र से जलाया जा सकेगा। ये तृतीय नेत्र है विचार का नेत्र, विवेक का नेत्र। हमारी पढ़ाई जब पूरी हो गई तो नारायण मैं निर्णय नहीं ले पा रहा था कि ब्याह करूँ कि महात्मा बन जाऊँ। कम से कम तीन चार साल में परेशान रहा। निर्णय की स्थिति में नहीं था। बहुत परेशान था क्योंकि चित्त में वैराग्य जैसा चाहिए वैसा था नहीं। और बचपन से संतों का संग मिला था तो गृहस्थ आश्रम में जाने का मन नहीं।
साधु बनने के बाद भी पतन का डर लगता था कि कहीं पतन हो गया तो धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, न यहाँ के रहे न वहाँ के रहे। नारायण बहुत दुखित होकर के एक संत चरण में जब पहुँचे, क्योंकि संशयात्मा विनश्यति, निर्णय लेना था क्योंकि गृहस्थ में जाऊँ या महात्मा बनूं। तो जिन महापुरुष के चरणों में बचपन से शरीर रहा था, मैं उनके श्री चरणों में गया और सब अपने चित्त की दशा बता दी कि मुझे संसार से वैराग्य नहीं है पूरा भी, और सौंदर्य अभी खींचता है चित्त को, किंतु गृहस्थ आश्रम में जाने का मन नहीं है, क्योंकि वहाँ गए तो पूरा जीवन चला जाएगा, क्योंकि एक बार फंसे तो फिर निकलने के चांस समाप्त हो जाते हैं वकील साहब। एक बार गए तो गए, कोई बहुत बड़ा पहलवान हो तो निकल पाए तो निकल पाए, नहीं गृह कारज ऐसा जंजाल है, एक बार फंसा तो फंसा। योजना ज़रूर बनाता रहता है कि इतने साल के बाद हम निकल जाएँगे, फिर ऐसा हो जाएगा, फिर ऐसा हो जाएगा। एक कल सज्जन के यहाँ गए थे प्रसाद पाने, शायद कथा में बैठे होंगे, बोले बस दोनों बेटों के ब्याह हो जाएँगे, फिर मैं वृंदावन में ही रहूँगा। हम बड़े मन ही मन प्रसन्न हो रहे थे, चलो कम से कम कल्पना के लड्डू तो खा ही लो, वैसे मिले न मिले ऐसे ही कम से कम प्रसन्न हो लो। इससे निकलना बहुत कठिन है। किशोरी जी की कृपा हो तो निकल जाए। तो डर भी लग रहा था क्या करूँ, तो पूज्य संत चरण को मैंने निवेदन किया कि मैं क्या करूँ, महात्मा बनूं कि गृहस्थाश्रम में जाऊँ। महात्मा बनने के बाद भी गिरने का डर लगता है। पूज्य महाराज श्री ने एक बड़ी अच्छी बात कही और कहा कि घाटे के भय से व्यापार न करना ये मूर्खता है। हम गिर जाएँगे इसलिए चलने ही नहीं, ये भी मूर्खता है। अरे भाई गिर जाएँगे तो चल पड़ेंगे झाड़ करके धूल, और महाराज यदि घाटा होगा तो फिर कभी फ़ायदा होगा। तो बोले मैंने तुमको बचपन से देखा है इसलिए तुम महात्मा बनो, गृहस्थाश्रम में नहीं जाना। आज्ञा हो गई। फिर हमने कहा महाराज संतों का प्रभाव नारायण क्या होता है, हमसे यदि कोई पूछे तो शायद हमारी आँखें बोलेंगी, मेरा कंठ अवरुद्ध हो जाएगा। मैंने महाराज जी को कहा कि अब क्या करूँ, मेरा चित्त उधर खींचता है। महाराज जी ने कहा एक चश्मा देता हूँ तुम्हें मैं, अगर ये चश्मा लगा करके रखोगे तो कभी भी उधर चित्त खिसेगा नहीं, जाएगा नहीं।
और महाराज उस संत चरण ने चश्मा दिया अभी तो लगभग 25 वर्ष हो रहे हैं, किंतु आपको सच कहते हैं अभी तक ये चश्मा कभी उतरा नहीं है। अब वो ठाकुर जी जाने उनके आश्रय में है, उनके चरणों में पड़े हुए हैं, उनके आश्रय में पड़े हुए हैं, जैसे नचाएँगे नाचेंगे, किंतु अभी तक तो महाराज वो चश्मा उतरा नहीं। आप लोग ये मत समझना कि ये चश्मा जो मैं आँख में लगा रखा हूं ये उन्होंने जो चश्मा दिया, उन्होंने कहा होशियार रहना यारो, होशियार रहना यारो, दुनिया की खुश नसीबी पर हैं वर्क चांदी के लगे गोबर की मिठाई पर। ये जो सौंदर्य है ना, जहां हमारी आपकी आंखें खींच कर जाती हैं कि ये बहुत सुंदर स्त्री है, बहुत सुंदर पुरुष है। मैं आपसे कभी पूछता हूं, कभी उतार कर खाल देखना, अगर खाल का वर्क न हो तो किसी को कोई देखना पसंद नहीं करेगा। इस शरीर में मल मूत्र के अलावा कुछ नहीं भरा है। ये पैदा वहीं से हुआ है और उसी का भांडागार भी है शरीर हमारा, आपका, सबका। अगर आप स्नान न करो ना एक दिन, तो बगल में आपके कोई बैठना नहीं चाहेगा। मंजन न करो तो बात करने में लोग आपसे भागेंगे। कारण क्या है? शरीर में सब सड़ने वाले पदार्थ हैं, सब सड़ने वाले पदार्थ हैं। इस शरीर से नौ दरवाजे हैं, एक भी दरवाजे से सुगंधित पदार्थ नहीं निकलता, ध्यान रखना। सबसे गंदगी निकलती है, नाक से, कान से, आंख से, मुख से, मलमूत्र के दरवाजे से गंदगी के अलावा कुछ न निकले, क्योंकि है ही गंदगी का भांडागार। वो तो ठाकुर जी महाराज ने ये खाल का वर्क लगा दिया है, जैसे गोबर के रसगुल्ले गुलाब जामुन बना करके और चांदी की थाली में और बर्क लगाकर आपके सामने रख दिया जाए और आपको पता हो कि गुलाब जामुन गोबर के हैं, तो वकील साहब जीभ में पानी आएगा? घृणा और होगी कितनी जल्दी ये दूर जाए यहां से। ऐसे संसार के सच्चे स्वरूप को यदि पता चल जाए तो यही काम का, यही तृतीय नेत्र खोलना है, यही काम को जलाना है। ये मत समझना कि आग से जला दिया काम को, ये विवेक का नेत्र खुल गया, ये तृतीय नेत्र खुल गया। और तृतीय नेत्र से जब खुला तो संसार का सौंदर्य समझ में आने लगा, क्या है इसमें, क्या रखा है। इस प्रकार से महाराज जब इन्होंने किया, रति रोती हुई गई तो कहा रो मत, आज से पति तुम्हारा बिना अंग के काम करेगा, अनंग नाम होगा, और जब कृष्ण का अवतार होगा तो कृष्ण तनय बन करके आएगा। हाहाकार महाराज मच गया। सप्तऋषियों ने जब जाकर के कहा भगवती को कि अब तो तुम्हारा ब्याह हो ही नहीं सकता है, क्योंकि भगवान शंकर ने काम ही दग्ध कर दिया और विवाह के मूल में काम ही होता है। काम ही नहीं तो ब्याह क्यों? भगवती ने इतनी बढ़िया बात कही। भगवती ने कहा कि हमारे जान सदा शिव जोगी। आपको लगता है कि अभी तक भगवान शंकर कामी थे? अरे सदा शिव जोगी थे, अज अनवद्य अकाम अभोगी। वो अज है बड़ा जिनका जन्म नहीं हुआ, जिनका बदनी के अकाम है, कोई कामना नहीं है। जो महाराज भोगी नहीं, अभोगी हैं, वो योगी हैं। हमने तो ऐसे ही पति की आराधना की है, और अगर हमारी आराधना में ये निष्कामता हो, जानकर हुई तो हमको ज़रूर भगवान शंकर मिलेंगे। अब ऋषि लोग महाराज वहाँ से आकर कहते हैं, भगवान शंकर ने कहा कि विवाह की तिथि निकाली जाए, ब्रह्मा जी ने निकाला है, और जब पत्रिका मिली तब महाराज भगवान शंकर ब्याह के लिए तैयार हो गए हैं। लगे सवारन सकल सुर, वाहन विविध विमान, देवता लोग सज रहे हैं और होई सगुल मंगल सुभद सगुन हो रहे हैं। सब लोग महाराज सज धज करके बारात की तैयारी कर रहे हैं। आप सब एक भजन का आनंद ले लीजिए, उसके बाद शेष चर्चा होगी जो बहुत रसीली है। पहले हम सब एक भजन का रस लें।
आदिदेव विश्वनाथ। आदिदेव विश्वनाथ पकड़ प्रभु मेरो हाथ। आदिदेव विश्वनाथ भक्तन के सदा साथ। पकड़ प्रभु मेरा हाथ, दास मैं तिहारो। आदि देव विश्वनाथ पुर नर मुनि धरत ध्यान। वेद शास्त्र करत ज्ञान।
तू ही सब गुण निधान, जग सरजन हारो। आदि देव विश्वनाथ, पाप हरण तेरो नाम, सुख स्वरूप परम धाम, अद्भुत सब तेरे काम, दया कर निहारो। आदि देव विश्वनाथ, पाप सकल जगत के आधार, निर्गुण नित निराकार, ब्रह्मानंद सुन पुकार, भव सागर तारो। आदि देव विश्वनाथ, आदि
आदिदेव विश्वनाथ।
आदि देव विश्वनाथ। कैलाश के निवासी, कैलाश के निवासी, नमो बार बार तू, नमो बार बार तू। आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू, आयो शरण
तिहारी भोले तार तार तू।
आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू,
आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू।
ओ भोले तार तार तू, भोले तार तार तू,
भोले तार तार तू, भोले तार तार तू,
गाइए। भोले तार तार तू, भोले तार तार तू,
भोले तार तार तू, भोले तार तार तू।
कैलाश के निवासी।
बखान क्या करूँ मैं लाखों के ढेर का, बखान क्या करूँ मैं
लाखों के ढेर का।
बखान क्या करूँ मैं लाखों के ढेर का,
बखान क्या करूँ मैं लाखों के ढेर का।
तन की भभूत में है खजाना कुबेर का,
तन की भभूत में है खजाना कुबेर का।
वो खजाना कुबेर का, खजाना कुबेर का, खजाना कुबेर का,
खजाना कुबेर का।
वो खजाना कुबेर का, खजाना कुबेर का,
खजाना कुबेर का, खजाना कुबेर का।
गंगाधार मुक्ति धार ओंकार तू, आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू,
आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू।
भोले तार तार तू, भोले तार तार तू,
भोले तार तार तू, भोले तार तार तू।
कैलाश के निवासी, कैलाश के निवासी नमो बार बार तू, नमो बार बार तू, आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू। गाइए
शरण तिहारी भोले तार तार तू।
हो भोले तार तार तू, भोले तार तार तू,
तार तू, भोले तार तार तू।
हो भोले तार तार तू, भोले तार तार तू,
भोले तार तार तू, भोले तार तार तू।
क्या क्या नहीं दिया है हम क्या प्रमाण दें?
क्या नहीं दिया हम क्या प्रमाण दें?
क्या क्या नहीं दिया, क्या क्या नहीं दिया, क्या क्या नहीं दिया है हम क्या प्रमाण दें?
क्या क्या नहीं दिया हम क्या प्रमाण दें?
बसते हैं तीनों लोक भोले तेरे दान से, बसते हैं तीनों लोक भोले,
लोक बोले तेरे दान से,
ओ भोले तेरे दान से, भोले तेरे दान से,
भोले तेरे दान से, भोले तेरे दान से,
ओ भोले तेरे दान से, भोले तेरे दान से।
भोले तेरे दान से, भोले तेरे दान से।
जहर पिया अमृत दिया, कितना उदार तू। आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू।
आयो शरण तिहारी को तार दो,
आयो भाव से ताली बजाते हुए, आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू।
आयो शरण तिहारी तार तार दो।
भोले तार तार तू, भोले तार तार तू,
भोले तार तार दो, भोले तार तार दो,
भोले तार तार तू, भोले तार तार तू।
भोले तार तार दो, भोले तार तार दो।
कैलाश के निवासी। तेरी कृपा बिना न हिले एक भी तनु,
तेरे बिना के बार नहीं एक बार दो,
तेरी कृपा बिना न हिले एक भी तनु।
एक कृपा
बिना न हिले एक भी तनु। लेते हैं श्वास तेरी दया से तनु तनु। लेते हैं श्वास तेरी तनु तनु। दया से तनु तनु। दया से तनु तनु।
दया से तनु तनु। दया से तनु तनु।
हो दया से तनु तनु। दया से तनु तनु।
दया से तनु तनु। दया से तनु तनु।
करके कृपा एक बार मुझको निहार तू। आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू।
आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू।
आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू।
आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू।
कैलाश के निवासी, कैलाश के निवासी नमो बार बार तू, नमो बार बार तू। आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू। आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू। आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू।
आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू।
हो आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू।
आयो शरण तिहारी भोले
भोलेनाथ।
आयो शरण तिहारी भोले तार तार तू।
भोलेनाथ।
भोले तार तार
भोलेनाथ।
बोलो भक्तवत्सल भगवान की। नमः पार्वती पतये हर हर महादेव। देवताओं में बड़ी प्रसन्नता है, उत्साह है। उन्हें लग रहा है कि भगवान शंकर का ब्याह होते ही हमारा दुख दूर हो जाएगा। देवता लोग बारात की तैयारी कर रहे हैं। सब लोग अपने अपने वाहनों के सजाने में लगे हुए हैं, अपने शरीर को संवारने में लगे हुए हैं, क्योंकि ब्याह में जाना है।
किंतु दूल्हा की ओर नारायण पहले किसी की दृष्टि ही नहीं थी। अब माँ बाप होते तो भाई दूल्हा को कोई कहता कि सजाओ, न मैया न बाप न भैया न बहन, कोई रिश्तेदारी में तो है नहीं। सब देवता लोग तो महाराज दिव्य मेकअप करके तैयार हो गए और दूल्हा सजा ही नहीं। उन्होंने सोचा क्या किया जाए, तो शिव ही शंभुगन करही सिंगारा, जटा मुकुट अहि भौर समारा। भगवान शंकर के जो अनुचर हैं, गण हैं, भूत प्रेत, एक ने आकर के कहा कि भैया एक बात बताओ, दूल्हा को सबसे ज्यादा अच्छी चीज क्या लगती है और क्या पहनाया जाता है? उसने कहा दूल्हा की पहचान मोर से होती है कि कौन दूल्हा है, कपड़े तो सब बढ़िया बढ़िया पहन के जाते हैं। तो कहा इस दूल्हा को मोर तो मंगाया ही नहीं गया। एक प्रेत ने महाराज पहले तो मुकुट को बनाने के लिए क्या किया, जटाओं को ही मुकुट बना दिया और कहा कि जो मोर धारण कराया जाता है उसमें थोड़ी चमक होती है। एक मणिधर सर्प को पकड़ करके प्रेत ने भगवान महाराज शंकर के मस्तिष्क में मुकुट के ऊपर उसको लगा दिया और कहा कि ऐसे दिखाते रहना मणि, अपने स्वामी का ब्याह है। अब महाराज कहा दूल्हा को कुंडल भी पहनाने चाहिए, कंगन भी पहनाने चाहिए। बोले कहीं से आए हैं? बोले कोई नहीं लेके आया। कहां से लाए जाएं? एक प्रेत ने महाराज एक पीले पीले रंग के दो सर्प पकड़े और कान में महाराज कुंडल बनाकर कहा कि खबरदार अगर इधर उधर ही ले, यहीं टंगे रहना। अब महाराज क्या किया, दूसरे प्रेत ने कहा रुको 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 भैया, क्या बात है? बोले हमने कुंडल तो पहना दिए, कंगन भी तो चाहिए। महाराज तुरंत सर्पों को पकड़ करके कंगन बना दिया गया। बोले दूल्हा को और क्या लगाया जाता है भैया बताओ तो सही, हम तो कभी बने नहीं है। तो दूसरे प्रेत ने कहा भैया पाउडर चाहिए, पाउडर। तो कहा पाउडर कहां से आएगा? एक प्रेत दौड़ा दौड़ा ले आकर के लेकर के आया, बिल्कुल बिल्कुल गरम गरम पाउडर है, अभी अभी ये संस्कार हुआ है और राख एकदम गरम गरम है, पूरे शरीर में महाराज राख लगा दी, तन विभूति और केहरी छाला, वस्त्र के रूप में केहरी की महाराज संग की महाराज लगा दी गई, ऊपर से छाला उड़ा दी गई। शशि ललाट सुंदर सिर गंगा, मस्तिष्क में महाराज चंद्रमा सता दिया गया, गंगा का सुंदर श्रृंगार किया गया। नयन तीन उपवीत भुजंगा, कहा कि भाई अब दूल्हा ब्याह करने जा रहा है तो जनेऊ तो होना चाहिए।
तो जनेऊ कहाँ से लाया जाए? तो तीन सर्पों को पकड़ा, तीन धागा होते हैं, तीन पकड़ करके महाराज मुख की ओर ले जाकर उसका ऐसे घुमाकर ब्रह्म गांठ लगाकर सर्पों को कहा, खबरदार तो इधर उधर हुए, ये जनेऊ के रूप में तुम्ही को रहना है। महाराज ऐसा कर त्रिशूल, एक हाथ में त्रिशूल पकड़ा दिया, एक हाथ में डमरू महाराज धारण करा दिया। अब कहा कि कहा वाहन क्या चाहिए? बोले बैल लाकर खड़ा कर दिया, भगवान शंकर बैठ गए। अब ऐसा सुंदर दूल्हा का श्रृंगार था, किंतु देवताओं की जब महाराज पत्नियों ने देखा तो देख करके मुस्करा करके बोली, इस दूल्हा लायक त्रिभुवन में कोई स्त्री नहीं है, ऐसी स्त्री कौन मिलेगी? देख शिव ही महाराज सुरती ही मुस्काही, बर लायक दुल्हन जग नाही, बर लायक दुल्हन है ही नहीं। जब महाराज इस प्रकार से देवियाँ बोल रही थी तो भगवान विष्णु भी कम महाराज मत विनोदी कम थोड़ी हैं, पास में आकर के बोले, वाह वाह वाह, क्या बढ़िया दूल्हा का श्रृंगार है, किंतु एक बात कहूं, ये दूल्हा के अनुकूल बारात नहीं है। भाई जैसा दूल्हा हो वैसे ही बारात चाहिए। और कहा हम लोगों को दूसरे नगर में जाना है तो हँसी होगी, इसलिए देवताओं की ओर निहार करके कहा इंद्र को कि तुम अपने बराती अपने साथ रखो, देवता लोग एक तरफ हो जाओ, हमारे साथ हमारे वाले लोग। विष्णु विरंचि आदि सुर त्राता, चढ़ी चढ़ी वाहन चले बराता। ये तो अपने अपने कोई हंस में चढ़कर चल पड़ा, कोई गरुण पर चढ़कर चल पड़ा, कोई ऐरावत हाथी पर चढ़ के चल पड़ा, और ये श्रीमान जी महाराज अकेले रह गए। अब ऐसे ही होता है जिसका परिवार नहीं होता तो बेचारा दूल्हा अकेले रह जाएगा। मुस्कराने लगे कि सब चले गए दूल्हा को छोड़ करके। और जब सब चले गए तो भगवान शंकर ने अपने बुलाया शिष्य को और कहा, एक काम करो, अपने सब बराती बुलाओ, अपने बराती अपने काम आएँगे। बोले महाराज कहां से बुलाया जाए? बोले जितने मरघट हैं सब में निमंत्रण भेजो कि अपने स्वामी का ब्याह है। तो महाराज जो भेजा सब जगह सब दौड़ दौड़ करके आगे। आज तक तो किसी ने विवाह में निमंत्रण दिया नहीं था। अब भूत प्रेतों को कौन ब्याह में ले जाएगा, वहाँ गड़बड़ थोड़ी करवाना है। महाराज सब के सब भूत आ गए। ऐसे ऐसे भूत आए, बोले तन खीन को अतिपीन पावन को अपावन गति धरे। कई भूत ऐसे आए कि महाराज बिल्कुल पतले दुबले, कोई फूंक दे तो उड़ जाए। और कई प्रेत भूत तो महाराज ऐसे आए जिनका बड़ा पवित्र शरीर था, कई अपवित्र शरीर वाले भूषण कराल कपाल कर सब सद्य सोनित तन धरे। महाराज कई कई प्रेत तो ऐसे आए कि मुख में खून लगा है और हाथ में कपाल लिए हुए, एक हड्डी लिए हुए है। अब भूत बराती ऐसे ही आएँगे, क्या होगा? और एक नहीं महाराज, कई तो ऐसे आए, किसी का मुख गधे के समान था, किसी का मुख कुत्ते के समान था, किसी का मुख सुअर के समान था। ऐसे ऐसे प्रेत आए और आपको क्या बताएँ नारायण, किसी किसी प्रेत के तो उसका सर ही नहीं दिखता था, इसका मुख कहाँ है। और किसी प्रेत में महाराज बहुत सारे मुख थे, किसी प्रेत का एक हाथ नहीं और किसी के बीस बीस हाथ लटके। देख करके बड़ा अचंभो लगी, कहाँ से कैसे प्रेत आ गए हैं और ये शांति से नहीं चल रहे, नाच ही गा वही गीत। ये सब भूत प्रेत गीत गा रहे हैं। परम तरंगी भूत सब देखत अति विपरीत, बोल ही बचन विचित्र विधि। महाराज विचित्र विचित्र के वाक्य बोल रहे हैं। अब शंकर जी महाराज ने को महाराज भी कौतुक सूझा। उन्होंने सोचा कि क्या किया जाए। अब बैल तो पहले चल रहा था, उस पर बैठे थे और सारे के सारे गण पीछे चल रहे थे। तो भगवान शंकर ने विचार किया कि अब हमारे बराती कैसे चल रहे हैं, क्या नाच गा रहे हैं, कम से कम हमको भी तो दिखे। तो क्या किया महाराज, उल्टा बैल पर बैठ गए। बैठ सीधे नहीं, उल्टा बैठ गए पीछे की तरफ, और सबको देखकर अपने बरातियों को बहुत आनंद ले रहे हैं। अब लोग कहते हैं जस दूल्हो तस बनी बराता। बोले जैसा दूल्हा है वैसी ही बारात बनी है। रास्ते में बड़े कौतुक हो रहे थे, सब लोग देख देख करके आनंदित हो रहे थे। इधर हिमालय ने महाराज खूब दिव्य श्रृंगार करवाया था नगर का, पूरा हिमालय सजा दिया गया था। सब लोग महाराज प्रतीक्षा कर रहे थे कि कब बारात आए, कब बारात आए। अच्छा, बारात आने वाली होती तो दो लोगों को बड़ी प्रसन्नता होती है, एक हमारी माताओं को, एक बालकों को, कि बारात आई है जल्दी। माताएँ तो ढूंढती दूल्हा कौन है और कैसा दूल्हा है। ये बच्चे भी महाराज सब सज धज करके नए नए कपड़े पहन करके और बड़े बूढ़े सब नगर के बाहर खड़े हो गए थे कि दूल्हा का दर्शन करेंगे। सबसे महाराज पहले आगमन हुआ इंद्र का, हाथी पर सवार, और सब महाराज देवता लोग बड़े सुंदर सुंदर। बालक बोले भैया दूल्हा बहुत अच्छा है, दीदी का जीजा जो है इतना सुंदर है। दूसरे ने कहा कि पूछो तो सही, दूल्हा यही है कि दूसरा है। एक बालक ने जाकर के पूछा कि दूल्हा सरकार आप ही हो?
इंद्र ने कहा कि मैं दूल्हा नहीं हूँ, मैं दूल्हा का सेवक हूँ, उनकी आज्ञा पर चलता हूँ। एक बालक ने कहा, देख भैया, हमारे जीजा के जो है ना, ये सेवक इतने सुंदर सुंदर हैं, देख कितना तो दूल्हा कितना सुंदर होगा। और वो बारात निकल कर गई, तब तक महाराज भगवान विष्णु आ गए। विष्णु को देखकर सब बड़े प्रसन्न हुए बालक जन। पूछा जा करके, सरकार आप दूल्हा हो? भगवान विष्णु मुस्कुरा करके बोले, मैं दूल्हा नहीं हूँ, मैं दूल्हा का मित्र हूँ। बालक बोले, वाह वाह वाह, दूल्हा के मित्र कितने सुंदर हैं। निश्चित रूप से अभी दूल्हा के दर्शन होंगे, बहुत सुंदर होगा। ब्रह्मा जी को देखा तो उन्होंने कहा, मैं सेवक हूँ। सब महाराज कह कह करके निकल गए। अब बालक प्रतीक्षा में थे, जिनके सेवक इतने सुंदर हैं, धन वाले हैं, इतने सुंदर वाहन हैं, जिनके मित्र का क्या सौंदर्य कहना है, निश्चित रूप से दूल्हा कितना सुंदर होगा। तब तक दूल्हा तो दिखा नहीं, भूत प्रेत चिघारते हुए आने लगे। भूत प्रेत चिल्लाते हुए, चिघारते हुए आए। और जो महाराज भूत प्रेत आए, उनको देख करके बालक भागे। और भाग करके महाराज शिव समाज जब देवन देखा, देखा महाराज जब महाराज बिडर चले, वाहन सब भागे। जितने आए थे स्वागत के लिए सब उनके वाहन भाग गए। और बालक भी भाग करके महाराज लंबी लंबी सांस लेते हुए घर में गए, माँ के आंचल में छुप गए। माँ ने पूछा, क्या बात है बेटा, बारात कैसी है, दूल्हा कैसा है? बोले, जो जिंदा रहेगा वही देखेगा। ऐसा लगता है कि अब कोई जिंदा रहने वाला है नहीं। गए भवन पूछई पितु माता, कहीं बचन भय कंपित गाता, कहीं काह कहीं जाई न बाता, जमकर धार किधो बरियाता। बोले, ऐसा लगता है साक्षात यमराज की सेना आ गई है, यमराज की सेना आ गई है। और मुझे तो ऐसा लगता है कि जो जिंदा रहेगा वही देखेगा। बरु बहराह बसो वसुमारा बता दिया कि ऐसा दूल्हा है, बैल पर सवार है, ब्याल कपाल विभूषण धारण किए हुए है। बालकों की बात सुनकर के महाराज सब बड़े बूढ़े उनको समझाने लगे, बेटा ऐसा नहीं बोलते हैं। बाल स्वभाव सब समझा कर कह निडर हो, ऐसा किसी को डर नहीं है। बाद में महाराज बराती लोगों का सम्मान करते हुए भूत प्रेतों को जब लेकर के आए, एक विधि होती है, आप लोगों के यहाँ होती है कि नहीं पता मुझे, जब दूल्हा आता है तो परिछन होता है, सास उसकी आरती उतारती, यहाँ होता है कि नहीं होता? तो अब मैना मैया सखियों को मैना शुभ आरती संवारी, संग सुमंगल गाँव ही नारी।
मैना मैया साथ में उनके बहुत सारी सखियाँ हैं और सुंदर गीत गाती हुई महाराज वहाँ सोने की थाली में दीप जला करके चली और जब वहाँ पर परिछन चली हर हर साई महाराज खूब प्रसन्न होकर गई हैं वहाँ पर और जाकर के जो भगवान शंकर का भेष देखा, विकट भेष रुद्र ही जब देखा, भगवान शंकर के इस विकट को भेष को देख करके सब सखियाँ उनकी अवलन और भयो हृदय भयो विशेखा भय से भर गई और ऐसी भय से भरी। हमारे श्री राधिका शरण जी को इस समय जो है ना, बारात का आनंद लेने का मन है। तो संयोग ऐसा बना, हमारे संत जन बड़ा आनंद लेते हैं नारायण इसमें, कि मैना ने तो धैर्य धारण कर लिया कि निश्चित रूप से जैसे पति मिले हैं उसका स्वागत करना है बेटी के, और धैर्य धारण करके भगवान शंकर के ऊपर जो आरती घुमाने लगी। महाराज आपको बताएँ, सर्पों को आग से बड़ा डर लगता है, भागते हैं। जो सामने दीपक गया ना, तो सर्प जो गले में पड़ा हुआ था बोले ये क्या हो रहा है, एक फुंकार मारी तो आरती तो छूट गई उनके हाथ से और थाली भी छूट गई और छूट कर भाग करके महाराज घर में जाकर रुदन करने लगी और रुदन करते हुए नारद जी को दोष दे रही हैं कि नारद जी का मैंने क्या बिगाड़ा था, हमारा घर शांति से सब चल रहा था, भवन मोर जिन बसत उजारा, जिस बाबा जी ने मेरे घर को ही उजाड़ दिया, ऐसा उपदेश बेटी को दिया जिसको ऐसा वर मिला, ऐसा तप करवाया, बहुत दोष दे रही थी। किंतु वारी वा भगवती, बहनों ये सुनने लायक है नारायण। हम तो बहनों को सचेत करते रहते हैं कि जहाँ जैसे भी ब्याह हो जाए कभी माता पिता को दोष नहीं देना चाहिए कि हमारे पिताजी ने हमारा ऐसी जगह ब्याह करा दिया, ऐसा वर दिला दिया, हम घर की बोझ थी हमको हटाने के लिए किया, कभी नहीं। नारायण जैसा हमारा प्रारब्ध होता है उस प्रारब्ध के आधार पर ही हमको वर मिलता है। भगवती के वाक्य स्वर्णिम अक्षरों में लिखने लायक है। मां के पास में गई और जाकर के मां को कहा कि मां एक बात कहूं, किसी को दोष नहीं देना चाहिए। जननी विकल बिलो की भवानी, बोली जुत विवेक मृदुवाणी। विवेक युत मृदुल वाणी बोल करके कहती हैं, कर्म लिखा जो बाउर नाहू, यदि हमारे भाग्य में हमारे मस्तिष्क में ऐसा ही पति लिखा है तो आप दोष दूसरे को क्यों दे रही हो? तुम सन मिटे कि विधि के अंका।
मां, तुम्हारे द्वारा क्या विधि का लेख मिट सकता है या दोष देने से विधि का अंक मिट सकता है? मां तो व्यर्थ जन लेहु कलंका। मां, व्यर्थ में कलंक धारण मत करो, ऐसा गलती मत करो, और इस समय दुख का कारण नहीं है। हमारे भाग्य में जो लिखा था वो हमको मिला। जब महाराज ये कोमल विनीत वाणी मां ने सुनी तो हृदय से लगा लिया और आंखों में आंसू जो भरे हुए थे पोंछ लिया। तब तक नारद जी महाराज सप्तऋषियों के सहित आ गए और नारद जी महाराज ने कहा कि मां, आपको पता नहीं ये कौन है, शायद आपको अपना भी पता नहीं है। पूरब कथा प्रसंग सुनावा। शिवपुराण में नारायण वर्णन है कि पितरों की तीन कन्याएं हैं और ये तीनों बाल ब्रह्मचारिणी थी और तीनों बहुत तपस्विनी थी। संयोग से भगवत दर्शनार्थ ये गई हुई थी और इतने में वहां भगवान के दर्शन करने के लिए हमारे सनक सनंदन सनातन सनत कुमार आ गए। सबने तो खड़े होकर के स्वागत किया, किंतु ये पितरों की तीनों कन्या अपने तपस्या के अभिमान के कारण संतों का स्वागत नहीं किया। और जब संतों की दृष्टि पड़ी तो संतों ने कहा कि तुमको अपने तप का बहुत अभिमान है, जाओ तुम मृत्यु लोक में स्त्री होकर के प्रकट हो। तीनों पितृकन्याओं ने संतों के चरण पकड़ लिए कि अपराध क्षमा करो। हमारे सनकादियों ने कहा, जो बड़ी बेटी थी पितरों की, उसको कहा कि जाकर तुम हिमालय की पत्नी बनोगी, और मध्य वाली को कहा कि तुम जनक की पत्नी बनोगी, सबसे छोटी वाली को कहा कि तुम जाकर के वृषभान की पत्नी बनोगी। तो क्या हम सदा सर्वदा भूमंडल में ही रहेंगी? तब सनकादियों ने कहा कि माम्बा जगदम्बा भगवती साक्षात तुम्हारे घर में बेटी बनकर जन्मेगी और उनको तुम प्यार दोगी, उनके प्रति वात्सल्य भाव से जुड़ोगी तो तुम्हारा उद्धार हो जाएगा, बाद में तुम पितृलोक में आ जाओगी। मध्य वाली को जो जनक की पत्नी बनी, उनको कहा कि माम्बा जगदम्बा पराशक्ति ही आपके यहां जानकी बनकर के आएंगी और तुम उनको लाड़ द्वार प्यार दोगी तो उस कारण से तुम्हारा उद्धार हो जाएगा और तुम आकर के पितृलोक में निवास करोगी। और सबसे छोटी हमारे श्री वृषभान जी महाराज की अर्धांगिनी, उनको कहा तुम जाकर बनोगी तुम्हारे गर्भ से माम्बा जगदम्बा भगवती साक्षात वह तुम्हारे गर्भ से उत्पन्न होंगी, नाम उनका राधा होगा और तुम उनको पुत्री भाव से भजोगी, इसलिए तुम्हारा उद्धार हो जाएगा। ध्यान रखना, ये तीनों एक ही हैं, चाहे राधा कहो, चाहे जानकी कहो और चाहे पार्वती कहो। ये तीनों माम्बा जगदम्बा पराशक्ति ही हैं जो तीन रूप में आकर प्रकट हुई हैं। जब मैना को महाराज ये बात पता चली, मैना सत्य सुनहु मम बानी, जगदम्बा तो सुता भवानी। मैना तुम सत्य सत्य इस बात को स्वीकार करो कि साक्षात माम्बा जगदम्बा पराम्बा ही तुम्हारी पुत्री बनकर के आई हैं। ये अजा अनादि सख्त अविनाशिनी, सदा शंभु अर्धंग निवासिनी, जग संभव पालन रह कारणी, निज इच्छा लीला बपुधारणी। ये अपनी इच्छा से ही शरीर धारण करती हैं, तुम्हारे पर अनुग्रह किया है। महाराज जो ये बात हुई तो बड़ी प्रसन्न हुई मैना, और उनको अपनी स्मृति आ गई और साक्षात भगवती पार्वती को माम्बा जगदम्बा समझ करके ही प्यार दिया। बाद में महाराज ये चर्चा सब जगह फैल गई, और जब चर्चा सब जगह फैल गई तो दूल्हा को फिर बुलाया गया। हमारे एक महात्मा कहते थे कि जब थाली गिर गई और सास जी भाग गई तो भगवान शंकर को कुछ बुरा नहीं लगा। उनको लगा शायद इस यहां पर ऐसी ही परंपरा होगी परीक्षण करने की। अब सबके यहां की परंपरा अलग होती है ना, कहीं परंपरा ऐसी होगी शायद इस परंपरा से ही हमारा परीक्षण हो रहा है। दोबारा बुलाया गया तो महाराज दोबारा आ गए। अब इनका सम्मान से महाराज पूजन हुआ है। और जब पूजन हो जाने के बाद ये पुनः जनवासे में गए। अब जनवासे में महाराज गए तो सारे भूत प्रेत भी अलग अलग जनवासा था। तो हिमालय ने सब बरातियों की सेवा करने के लिए महाराज व्यवस्थित रखा था, कौन किसकी सेवा करेगा। तो भगवान के अनुचरों की सेवा जब होने थी, भूत प्रेतों की पंक्ति में बैठे, अब परसने वाले निकले, स्वाभाविक है। तो एक प्रेत बैठा था, उसका मुख ही नजर नहीं आ रहा था कि मुख कहां है, को मुखहीन। अब सोचे कि पत्तल में कहां रखूं, इधर मुख की उधर मुख, इधर मुख की कहां पत्तल रखे, को समझ ही में नहीं आवे। तो आवाज आई कि मैं इधर हूं।
सोचने लगा कि है कहां से आवाज, कहां से आ रही, खोपड़े से आ रही, कहां से आ रही। वो डर गया बेचारा परसने वाला। फिर रख दिया एक जगह, बोले यहीं रखो। रख दिया उसको मुख दिखा, विपुल मुख काहू। अब किसी के बहुत सारे मुख थे। एक महात्मा तो कहते थे एक प्रेत के बीस मुख थे। तो परसने वाले ने सोचा कि बीस पत्तल लगाऊं, अब एक मुख के लिए एक पत्तल होगी तो कहां से मिलेंगी। और किसी के हाथ ही नहीं थे, किसी के कई हाथ थे। ऐसे देख करके महाराज विधिवत उनको भोजन करवाया। सो जीवनार की जाय बखानी, बसई भवन जही मातु भवानी। दिव्य प्रकार से इनका भोजन हुआ है। और भोजन होने के बाद महाराज जब भगवान शंकर भोजन कर रहे थे तो नारी वृंद सुर जेवत जानी, लगी देव गारी मृदुवानी। महाराज वहां गालियां देने लगी। अब पता नहीं आप लोगों के यहां ब्याह में गाली मिलती कि नहीं वकील साहब? हे भगवान। और ये हमारी माताएं सब आस कवि होती है। आस कवि महाराज तुरंत कविता बनाती है। जब बारात में इनको गाली देना होता है तो पता नहीं कहां से स्वर आ जाता है, जेठ का नाम, ससुर का नाम, सबके नाम जोड़ जोड़ करके गाती रहती है। एक बार हमारी मध्य प्रदेश में कथा थी और, और कुछ माताओं ने रुक्मिणी ब्याह के दिन उनका मन था तो मैं भोजन करने बैठा सब, तो गाली सुनाने लगी। उन लोगों ने सुना होगा कि बाबा जी को तो गाली मिली नहीं तो कम से कम सुनाई दे। वहां तो गाली महाराज ब्याह नहीं किया तो गाली मिली नहीं। अब वो गाना चालू किए तो मैं बड़ा गौर से सुन रहा था गाली दे क्या रही है और गाली में है क्या। तो पहले तो महाराज कब उनका स्वर एक ही रहता है, स्वर बदलता नहीं है। वो पहले कृष्ण लीला की गाली सुनाती नहीं, फिर रामलीला में घुस गई, कहां से कहां घूम रही कुछ पता ही नहीं चलता, एक घंटा हो गया। तो हमने कहा आप लोगों की इतिश्री कहीं है कि नहीं है? बोले जब तक नेग नहीं मिलेगा तब तक नहीं बनेगा। तो महाराज नेग लेने के लिए एक आई नाइन, और खवासिन को नेग चाहिए ना, दूल्हा से नेग चाहिए। आकर भगवान शंकर से कहा कि नेग चाहिए। भगवान शंकर बोले नेग होता क्या है? अब उनको पता ही नहीं था। एक प्रेत ने कहा कि कुछ दिया जाता है। अच्छा अच्छा दिया जाता है, कुछ दो। अब उनके पास कुछ था नहीं। कहा अच्छा रुको रुको रुको। महाराज ऐसे हाथ किया तो यहां बिच्छू थी, एक बिच्छू को पकड़ करके वो खवासिन को हाथ में बोले ले देता हूं। जो उसके हाथ में बिच्छू पड़ी तो महाराज डर कर भाग कर खड़ी हुई। बोले आपसे कुछ नेग नहीं चाहिए हमको, अब ऐसे दूल्हा से क्या नेग चाहिए। महाराज इस प्रकार से सब आनंद ले रहे हैं, भगवान शंकर भी आनंद ले रहे हैं।
बहुत विधि से ब्रह्मा जी महाराज ने ब्याह कराया है और ब्याह हो जाने के बाद जब भगवान शंकर नारायण वहाँ से विदा होते हैं, यहाँ तो ज़्यादा विस्तार नहीं शिव पुराण में, क्योंकि उस समय माँ की स्थिति तो ऐसी नहीं होती कि बेटी को समझा सके, क्योंकि उस समय विरह का दुख होता है। तो ऋषियों की पत्नियों ने महाराज सती को सम, पार्वती को समझाया है। उनको महाराज स्त्री धर्म का वर्णन किया है कि स्त्री को कैसे जाकर के पति के यहाँ रहना चाहिए। आजकल ये शिक्षा लगभग परेशान महाराज बंद हो गई है। आजकल तो बड़ा उल्टा हो गया मैं तो कई बार लोगों को कहता रहता हूँ, आप लोगों को भी माता है मैं कहता हूँ कि बेटी का ब्याह हो जाने के बाद बेटी से ज़्यादा मतलब नहीं रखना चाहिए। ये जो दिन भर माताएँ फ़ोन पर लगी रहती है ना, ये समाज की अपराधनी है और अपनी बेटी की भी अपराधनी है। क्योंकि अगर यहाँ से वो ममता नहीं छोड़ेगी तो वहाँ से जुड़ेगी कैसे? और यदि वहाँ से जुड़ नहीं पाएगी तो कभी वो अपना घर नहीं समझ पाएगी उसको। यहाँ से संबंध काटो, यहाँ से संबंध कटने के बाद भी तब वहाँ संबंध जुड़ता है। मैं एक बार पूना में किसी के घर में बैठा था, उसकी बेटी का ब्याह हुआ, एक महीने हुए थे, मारवाड़ी परिवार। उसकी बेटी का फ़ोन आया तो उसने पूछा, सास तेरे को कोई परेशान तो नहीं करती? माँ ने कहा, बोले, माँ कहा, अगर परेशान हो तो बता देना, तेरी सास को सांस नहीं लेने दूँगी। हमको लगा ये माँ है कि दुश्मन है। ऐसे लोग महाराज कहाँ परिवार को इकट्ठे रख पाएँगे? तो माताओं, आपसे हमारी प्रार्थना है चरणों में, बच्चों को सहना सिखाओ। और एक सेवा एक ऐसा सुख है और सेवा में ऐसा सामर्थ्य है। मैं सच कहता हूँ कि सेवा करना किसी को आ जाए तो स्वामी सेवक बन जाता है। ये चाबी मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अपने आप मिल जाएगी। जो लोग अधिकार मांग करके महाराज ये फट, महाराज फैटिंग करते रहते मेरा अधिकार मेरा अधिकार। अगर ये सेवा इसमें हो तो अधिकार मांगने की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। वकील साहब, आपके पास तो बहुत केस आते होंगे। बड़ी कठिनाई है जी। आपको हमसे ज़्यादा जानकारी होगी और इसमें लगभग निन्यानवे प्रतिशत, निन्यानवे पॉइंट माताओं की गलती होती है। उनको संस्कार देने बच्चों को आते ही नहीं है। आप महाराज यहाँ अगर ये न पढ़ सको तो कभी कभी पढ़ना रामायण। तो सती अनुसुईया ने जो महाराज दर्शन सिखाया है, हमारी माँ को, जानकी मैया को पढ़ने लायक है। तुलसीदास जी महाराज ने वो सारा का सारा उपदेश लिया तो नारायण यहीं से है, शिव पुराण से उन्होंने बहुत रसीला है। और जीवन को सुखद बनाने के लिए है।
आप ये मत समझिएगा कि सुखद नहीं बनता, उससे जीवन सुखद बनता ही बनता है। यहाँ तो जो वर्णन है, जब भगवती का नारायण विदाई समारोह हुआ तो हमको लगता है कि शायद दुनिया का पहले दूल्हा भगवान शंकर होंगे, वो भी रो पड़े, क्योंकि ऐसा कारुणिक प्रसंग होता है जब बेटी का विदाई का समय होता है। हिमालय भी रोए, भगवान शंकर के भी आँसू आ गए और वहाँ से महाराज विदा होकर के ये लेकर के हिमालय में आए हैं और हिमालय में आकर के नारायण बहुत दिनों तक विहार किया। बाद में षडानन का प्रादुर्भाव हुआ। यहाँ तो विस्तार से वर्णन नहीं है, शिवपुराण आदि में विस्तार से वर्णन है, जिनके माध्यम से तारक असुर मारा गया और उसके बाद नारायण ये दंपत्ति दोनों कैलाश में रह रहे थे। एक दिन हमारे भगवान शंकर एक बार ते तर प्रभु गयऊ, उस बटवृक्ष के नीचे भगवान शंकर गए। तरु बिलोक उर अति सुख भयो, उस वृक्ष को देख करके बड़े आनंदित हुए और निज कर डास नाग रिपु छाला, अपने आप, देखो भाई ध्यान रखना चाहिए कि जरूरी नहीं कि वक्ता का आसन ही कोई बिछाए, ये रामचरितमानस के वक्ता हैं, अपने आप अपना आसन बिछाया इन्होंने। और महाराज बैठे सहज ही शंभु कृपाला, उस बट वृक्ष की छाया में अपना आसन बिछा करके भगवान शंकर सहज ढंग से बैठ गए। इतना दिव्य स्वरूप है भगवान शंकर का। कुंद इंदुदर गौर शरीरा, भुज प्रलंब परिघन मुनचीरा, तरुण अरुण अंबुज समचरना, नख दुति भगत हृदय तम हरना, भुजग भूति भूषण त्रिपुरारी, आननु सरद चंद छवि हारी। आप लोगों से हमारी प्रार्थना है, ये गृहस्थ आश्रम भी भोग के लिए नहीं, योग के लिए है। आप लोग इस कहीं भ्रम में मत पड़ जाइएगा कि विवाह भोग के लिए होता है। विवाह भी योग के लिए होता है। विवाह के पहले हमारा जो मन भटकता रहता है ना, योग में क्या होता है, योगस चित्त वृत्ति निरोधा। जब विवाह नहीं होता तो महाराज जो भी लड़का सुंदर दिखता है, गुणशील दिखता है, तो बहनों को लगता है ऐसा पति हमको मिले, और कोई सुंदर लड़की दिखती तो लड़कों को लगता है ऐसी स्त्री मिले हमको। किंतु ब्याह हो जाने के बाद फिर भटकाव बंद कि हमारा पति हमारे पास में, हमारी पत्नी हमारे पास में। तो विवाह भोग के लिए नहीं, हमारा मन दर बदर न भटके। धन्यो गृहस्थ आश्रम।
ये गृहस्थ आश्रम धन्य है। और मैं निवेदन कर दूँ, आप सबको अगर अच्छा लगे तो स्वीकार कर लेना। आज अधिकतर घर हमारे होटल और धर्मशाला बन रहे हैं। मुझे बहुत पीड़ा है। घरों में पता है क्या होता है, बेटा आता है तो अपने आप भोजन करके चला गया, पिता आए तो करके चले गए। 24 घंटे में कम से कम एक घंटे परिवार के सब सदस्य एक साथ बैठे। और मैं निवेदन करूँ, शाम का भोजन तो कम से कम सब साथ मिलकर के करो। भोजन के पहले या भोजन के बाद ज़्यादा नहीं, आधा घंटे, पौन घंटे कोई घर का व्यक्ति रामायण सुना दे पढ़ करके, या कोई बहन सुना दे, मैया सुना दे, और सब बैठकर सुने। आप ये लोग मत समझिएगा कि ये शास्त्र आपको बाबा जी बनाने के लिए हैं। आप ये शास्त्र सब आपके जीवन को मधुर बनाने के लिए। मैं कई बार लोगों को निवेदन करता रहता हूँ, शरीर यदि स्वस्थ रहेगा और मन स्वस्थ रहेगा तभी आप सुखी रह पाओगे। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए स्वस्थ आहार और स्वस्थ व्यवहार की ज़रूरत है। अगर आहार स्वस्थ नहीं होगा तो आप रोगी हो जाओगे। हमको किसी ने एक बड़ी बात, बढ़िया बात बताई कि जवानी लोग पैसा कमाने में लगा देते, स्वास्थ्य का ध्यान नहीं रखते। पैसा मिले, पैसा मिले, पैसा मिले, और बुढ़ापा में जो पहले जवानी में कमाया होता ना, वो सब डॉक्टरों में खर्चा कर देते, हिसाब पूरा। तो ये हिसाब पूरा करने के लिए काम न हो। जवानी में आप पैसा कमाइए जरूरी है, किंतु ये भी ध्यान रखिए कि हमारा स्वास्थ्य उसमें खराब न हो जाए। तो स्वस्थ आहार और स्वस्थ व्यवहार और मन को स्वस्थ रखने के लिए स्वस्थ विचारों की आवश्यकता है। मन का आहार विचार है। अगर मन को स्वस्थ विचार आप नहीं दोगे तो मन रोगी बन जाएगा, और यदि मन रोगी बन गया तो आप चाहे कितना धन कमा लीजिएगा, आप कभी सुखी नहीं बनोगे। तो मन को स्वस्थ रखने के लिए स्वस्थ विचार चाहिए, क्योंकि मन का आहार विचार है। उसको स्वस्थ विचार आप शास्त्रों से दे सकते हो, रामायण से दे सकते हो, गीता से दे सकते हो, उपनिषदों से दे सकते हो। अगर आप ये देना चालू कर दोगे तो आपके जीवन में जो सुख का संचार होगा और जो उसमें बातें मिलेंगी, सारा का सारा जीवन मधुर हो जाएगा। एक हमारा परिवार परिचित हमें तो दंग रह गया। पहला परिवार, दो तीन परिवार ऐसे मिले हमको भारत में। एक परिवार अभी पिछले वर्ष मिला जिस परिवार में 40 लोग साथ रहते हैं, 40 लोग एक साथ भोजन करते हैं, एक साथ भोजन बनता है, एक घर में रहते हैं और झगड़ा नहीं होता है। उसका मूल सत्संग है उनके यहाँ। ऐसे हमको नागपुर में एक परिवार मिला, मारवाड़ी परिवार है, बहुत अच्छे सज्जन, हम तो कथा हमारी थी, एकादशी बीच में पड़ी, मुझे इतनी खुशी हुई, तीन बहुएँ, तीन बेटा और दो दो बच्चे सबके। एकादशी के दिन महाराज किसी बच्चे ने मजीरा ले लिया, दो बहुएँ ढोलक बजा रही थी, दो बच्चे हमारा हारमोनियम बजा रहे थे। घर के लोग बैठ करके बारह एक बजे तक संकीर्तन किया। और उनके पिताजी ने बताया कि हमारे यहाँ दोनों एकादशी हम लोग रखते, रात्रि में जागरण करते हैं। तो अगर आप ये लोग ये चीज़ें करेंगे तो आपके जीवन में सुख का संचार होगा। ये कोई आपको आध्यात्मिक बनाने का अभिप्राय ये नहीं कि सांप्रदाय हम जोड़ रहे हैं, आपको सुखी बनाने की एक कुंजी है। तो देखिए, सत्संग हमारे जीवन का गौरव बने। हमको बहुत अच्छा लगता है जब कोई पति पत्नी एक अवस्था के बाद नियम है ना रहे। आपको एक बात बता रहे हैं, मैंने तो ईश्वर कृपा से लगभग ग्रंथों का अध्ययन किया है। पैंतालीस पचास के बाद स्त्री को भोग उतना नहीं चाहिए, पुरुष को भी नहीं चाहिए, किंतु उसको आश्वासन चाहिए, निजता चाहिए, उसको सुरक्षा चाहिए। अगर सुरक्षा नहीं होती तो आप महाराज उनका मनोदशा बिगड़ जाती है। उस समय अपने परिवार को सुव्यवस्थित रखने के लिए विचार चाहिए। तो ऐसा करना चाहिए कि कम से कम बच्चे यदि न सुन सकें तो पति पत्नी ऐसा नियम ले लो कि एक चैप्टर रोज पढ़ेंगे। आप ज़्यादा नहीं, मैं आपको घंटा दो घंटा के लिए नहीं कह रहा हूँ, एक चैप्टर पढ़ेंगे कोई ग्रंथ का। और यदि न समझ में आए तो कोई संत से संपर्क रखो, पूछ लो। आप देखेंगे आपके जीवन में सौहार्द बढ़ेगा, आपस में प्यार बढ़ेगा। ये जो दूरियाँ बढ़ने लगती उम्र के कारण, वो दूरियाँ भी चली जाएँगी। अब देखिए भगवान शंकर महाराज बैठे हुए हैं बट, बट, बट वृक्ष के नीचे, और जब भगवती ने देखा कि वहाँ शांति से बैठे हैं तो पास में आई और पास में जाकर के महाराज जो खड़ी हुई तो जान प्रिया आदर अति कीन्हा, अपनी प्रिया को जानकर उन्होंने आदर दिया। अब वाम भाग में आसन दिया और जब बैठ गई प्रेम से, बैठते ही उनको पूर्व जन्म की कथा याद आ गई कि हम कैसे सती बनकर के गई थी, भगवान की परीक्षा लेना चाहती थी। महाराज पति को प्रणाम करके कहा कि महाराज एक बात कहूं, आपके चरणों में हमारी प्रार्थना है, क्या पूछना चाहती हूं? बोले विश्वनाथ मम नाथ पुरारी, त्रिभुवन महिमा विदित तुम्हारी। आपकी त्रिभुवन में महिमा विदित है। चर अरु अचर नाग नर देवा, सकल करही पद पंकज सेवा। आपके चरणों की सेवा सब लोग करते हैं।
आप सर्वज्ञ हैं, आपके चरणों में हमारी प्रार्थना है, हम पूछना चाहती हैं। महाराज वही प्रश्न किया जो भरद्वाज ने किया था, और यहाँ तो वैसे कई प्रश्न किए हैं नारायण इन्होंने, और इन्हीं सारे प्रश्नों का उत्तर ये रामचरितमानस जो आप सुन रहे हैं, उन्होंने महाराज प्रथम सुकारण कहो विचारी, निर्गुण ब्रह्म सगुण बपुधारी। मेरा प्रश्न यह है कि जो निर्गुण निराकार व्यापक ब्रह्म है वह सगुण साकार क्यों बन जाता है? पुनि प्रभु कहो राम अवतारा, बाल चरित पुनि कहो उदारा। आप कृपा करके राम के अवतार की चर्चा कहिए। मैं निवेदन कर दूँ नारायण, ये सनातन धर्म की परंपरा ऐसी है जहाँ भगवान के अवतार को स्वीकार किया जाता है। नहीं, ईसाइयों के यहाँ ईसा मसीह का दोबारा अवतार नहीं होगा, मुसलमानों के यहाँ उनके यहाँ भी खुदा का अवतार नहीं होता है। पैगंबर आते हैं किंतु खुदा कभी नहीं आते हैं। किंतु हमारे यहाँ सनातन परंपरा के आधार पर साक्षात परमात्मा स्वयं आते हैं। हमारे आराध्य गुरुदेव सुनाते थे कि एक बार अकबर ने बीरबल से कहा कि बीरबल, लगता है तुम्हारे ईश्वर के पास कोई सेवक नहीं है। क्यों? बोले, सेवक होते तो उनको भेज देते कि जाकर इस दुष्ट को माराओ, इसको ठीक कराओ। वो तो स्वयं सदा सदा अपने आ जाते हैं। अगर सेवक हो तो व्यक्ति सेवकों से काम करवाए। देखो हमारा खुदा कभी नहीं आता है, वो महाराज पैगंबरों को भेजता है। हमारे बीरबल जी बड़े बुद्धिमान थे, बोले जहां पनाह, इस प्रश्न का उत्तर मैं समय से दूँगा। एक दिन नौका विहार था यमुना में, महाराज सब लोग नौका विहार में निकले हुए थे। संयोग एक बना कि चारों तरफ़ सैनिक थे, नावों में सवार पनडुब्बी महाराज भी लगी हुई थी, गोताखोर लोग भी बैठे हुए थे, कहीं दुर्घटना न घट जाए, राज परिवार चल रहा है। एक रानी का बालक उसकी दासी खिला रही थी और उसी नाव में अकबर भी बैठा था, बीरबल भी बैठे थे। महाराज उसने एक ज़ोर से ऐसे बालक को उछाला तो बालक उछल करके यमुना के प्रवाह में गिर गया। जो यमुना के प्रवाह में गिरा तो अकबर ने आओ देखा ना ताओ, वो छलांग लगा गया। और छलांग लगा करके जब उस बालक को पकड़ा तो बालक सच्चा नहीं था, झूठा था, पुतला था।
अकबर बहुत नाराज़ होकर के बीरबल से कहा, ये क्या हमारे साथ मज़ाक की गई है? ये मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ? अकबर ने हाथ जोड़ करके कहा, जहाँ पनाह गुस्ताखी माफ़ हो, मैं आपसे एक प्रश्न करना चाहता हूँ। आपका ये सेवक आपके चरणों में बैठा था। यदि बालक गिर गया था तो कहते ना कि इसको बचाओ, मैं छलांग लगा के बचाता। ये सैनिक हैं, गोताखोर लोग हैं, आपने किसी को नहीं कहा कि बचाएँ, आप क्यों कूद गए? अकबर ने कहा, बीरबल यदि किसी दूसरे का बालक होता तो मैं कह देता कि तुम इसको बचाओ। बालक हमारा था तो इतना समय कहाँ था कहने के लिए कि तुम इसको बचाओ? बीरबल ने मुस्कुरा करके कहा, जहाँ पनाह, हमारा भी ईश्वर इसीलिए आ जाता है कि उसका बालक डूब रहा होता है। अगर दूसरे का हो तो भेजा जाए कि तुम चले जाओ, तुम चले जाओ। तो भगवान का अवतार इसीलिए होता है, अवतार का अभिप्राय होता है उतरना। जो निर्गुण है, निराकार है, व्यापक है, ब्रह्म है, निरंजन है, वह अवतरित हो जाता है। तो इन्होंने कहा कि महाराज, हम सुनना चाहते सारे चरित्र को आप हमको सुनाओ। भगवान शंकर बड़े प्रसन्न हुए और प्रसन्न होकर अपने इष्ट देव का वंदन करते नारायण, बंदहु बाल रूप सोई रामू, सब सिद्धि सुलभ जपत जिसु नामू। बाल रूप की महाराज वंदना करके मंगल भवन, अमंगल हारी द्रवहु दशरथ, अजिर बिहारी, भगवान राघव का वंदन करके, उनको प्रणाम करके महाराज बड़े प्रसन्न होकर गिरजा की प्रशंसा की। सच में किसी की जब हम प्रशंसा करते हैं तो उसका मन प्रसन्न हो जाता है। और प्रसन्न मन के बाद जब कोई बात रखी जाती है तो निश्चित रूप से स्वीकार कर पाता है। भगवान शंकर ने नारायण बड़ी प्रशंसा की। धन्य धन्य गिरिराज कुमारी, तुम समान नहीं को उपकारी। दुनिया में तुम्हारे जैसा कोई उपकार करने वाला नहीं है। क्यों भाई, उपकार किससे होगा? बोले, भगवत कथा से उपकार होगा। राजर्षि परीक्षित ने भागवत में प्रश्न किया तो सुखदेव जी महाराज ने बरियान एष ते प्रश्न, कृतो लोक हितम नृप। तुमने जो प्रश्न किया है उसमें लोक हित समाया हुआ है। आज ये भी कह रहे सकल लोक जग पावन गंगा, जैसे गंगा सबको पवित्र कर देती है, वैसे ही तुम रघुवीर चरण अनुरागी, कीन्हु प्रश्न जगत हित लागी। आपने निश्चित रूप से जगत के हित के लिए प्रश्न किया है और महाराज उन्होंने सुनाना प्रारंभ किया, कहा कि एक बात कहूँ, आपकी सब बात तो मुझे अच्छी लगी, किंतु जो एक बात आपने कही ना कि राम दशरथ राजकुमार जो हैं वही राम और जो आप जपते हो दोनों अलग अलग हैं क्या? एक बात नहीं मोहि सुहानी, यद्यपि मोह बस कहो भवानी। तुमने एक बात जो मोह बस कही वह हमको अच्छी नहीं लगी। तुम जो कहा राम को आना, जही सुत गाव धरही मुनि ध्याना। ये बात मुझे बिल्कुल नहीं जची। और मुझे तो लगता है जो अज्ञ होते हैं, अकोविद होते हैं, अंध होते हैं, अभागी होते हैं, विषयी होते हैं, वही ऐसी बात कहते हैं जो लंपट और कपटी और कुटिल होते हैं। भगवान शंकर ने ऐसे लोगों को बड़े महाराज गालियां दी और कहा कि मैं जानता हूं कि तुम्हारे जीवन में यह ज्ञानता नहीं है, केवल करुणा के कारण पूछा है। और महाराज उन्होंने बताना प्रारंभ किया है। पहले दार्शनिक शब्दों का प्रयोग है। देखो भाई, सूर्य को कोई ढक नहीं सकता है, ऐसे परमात्मा को कोई ढक नहीं सकता है। यदि कोई कहे कि सूर्य को मेघों ने ढक दिया तो अज्ञानी है। झांपे हो सूर्य कहें को विचारी, मेघों से सूर्य ढका नहीं जा सकता है। अरे मेघों से हमारी आंखें ढक जाती हैं, अगर सूर्य ढका होता तो फिर कहीं उसका प्रकाश नहीं दिखता। ऐसे परमात्मा को माया ढक नहीं सकती, हमारी बुद्धि को माया ढक सकती है। यदि हमको परमात्मा नहीं नजर आता है तो इसमें माया का दोष नहीं है, नारायण हमारी बुद्धि की अल्पज्ञता है। परमात्मा को तो महाराज क्या कहें, परमात्मा तो ऐसा है, बिनु पद चले सुनई बिनु काना, कर विधि कर्म करे विधि नाना, आनन रहित सकल रस भोगी, बिनु बानी बकता बड़ जोगी, तन बिनु परस नयन बिनु देखा, ग्रही घ्राण बिनु वास असेखा, असि सब भांति अलौकिक करनी, महिमा जासु जाए नहीं बरनी। नारायण जिसको श्रुतियां नेति नेति कह करके मौन हो जाती हैं, उसके बारे में क्या कहा जा सकता है, उसकी गणना कैसे की जा सकती है। ये करुणा करके भगवान ने हम सबको मनुष्य शरीर दिया है और उसके जानने के लिए दिया है। भगवान शंकर ने कहा कि देवी तुमने पूछा है तो मैं बता देता हूं, जब जब हो ये धर्म के हानि, बाढ़ई असुर अधम अभिमानी। जब जब पृथ्वी में धर्म की हानि होती है और दुष्टों की वृद्धि होती है। हमको रिटर्निंग कम मिल रही बाबू, यहां की रिटर्निंग चाहिए हमको।
नारायण नारायण नारायण। करही अनीति जाई नहीं बरनी। जब दुष्ट लोग गद्दी पर बैठ जाते हैं राजा बन करके और वह अनीति करना प्रारंभ कर देते हैं, जिस अनीति के कारण ब्राह्मणों को, गायों को और नारायण देवताओं को बहुत पीड़ा होती है। जब ये व्यथित होते हैं तब भगवान विविध प्रकार के शरीर रख करके वह कृपा निधु परमात्मा सज्जनों की पीड़ा का अपहरण करते हैं, दुष्टों को मार करके सज्जनों की स्थापना करते हैं और दिव्य दिव्य नारायण लीला करते हैं, जिस लीला को गा गा करके लोग अपनी मति को पवित्र करते रहते हैं। भगवान शंकर ने कहा, देवी, वैसे तो राम जन्म के हेतु अनेका, राघव के जन्म के हेतु एक नहीं अनेक हैं, और परम विचित्र एक ते एका। भगवान के अवतार के जो हेतु हैं एक से एक विलक्षण हैं, किंतु सभी हेतु तो कहे नहीं जा सकते हैं। जन्म एक दुई कहो बखानी, सावधान सुन सुमति भवानी। ये सुंदर मति वाली भवानी, सावधान होकर के सुनो। हमारे भगवान शंकर ने नारायण पहला कारण बताया है। भगवान नारायण के दो पार्षद, द्वारपाल हरि के प्रिय दो। ये द्वारपाल भगवान के प्रिय थे। जय और विजय जान सबको। इन पार्षदों का नाम था जय और विजय। रामायण में तो नारायण बहुत विस्तार से वर्णन नहीं है, अन्य शास्त्रों में पुराणों में वर्णन है कि भगवान की भरी भरी भुजाओं को जय विजय ने एक दिन देखा और जय विजय ने सोचा कि भुजाएं तो बड़ी बड़ी भरी भरी हैं, इनमें दम है कि नहीं। अगर इनसे दो दो हाथ हो जाएं तो निश्चित रूप से पता चलेगा। भगवान तो सबके मन की जानने वाले, उन्होंने विचार किया इनका संकल्प मैं पूरा तो करूंगा, किंतु सेवक स्वामी के रूप में नहीं, इनको मैं विपक्षी बना करके। और भगवान जो संकल्प करते हैं संत उसी को साकार करते हैं।
संत को ये डर नहीं होता कि कौन क्या कहेगा। जो जो भगवान चाहते हैं वही वही संत करते हैं। मैं तो कई बार विनोद में बोलता हूँ कि पिता के संकल्प को जो साकार कर दे, पिता के संकल्प को जो साकार कर दे उसे सतपुत्र कहते हैं, और भगवान के संकल्प को जो साकार कर दे उसे संत कहते हैं। संतों को अपनी कोई परवाह नहीं होती, अपनी कोई इच्छा भी नहीं होती। हमारे गुरुदेव सुनाते थे कि एक संत नाव में बैठ करके नदी पार कर रहे थे, नाव में छिद्र हो गया, पानी भरने लगा, तो जितने यात्री थे सब नारायण उस पानी को निकालने लगे हाथ से कि नाव किनारे तक पहुँच जाए, भर जाएगी तो डूब जाएगी। किंतु संत कमंडल लेकर के बाहर से पानी अंदर भरने लगे। लोग पानी निकालें वो उसमें भरें। लोगों ने रोका तब भी नहीं माने, किंतु नाव जब तट पर पहुँचने लगी तब वो संत पानी निकालना प्रारंभ करने लगे। कई लोगों ने उस संत से पूछा कि बाबरे हो क्या, जब नाव डूब रही थी तब पानी भर रहे थे, अब बच गई तो निकाल रहे हो। संत ने हंस करके कहा कि मुझे लगा मेरे परमात्मा का मन डुबाने का है तो मैं उनका सहयोग कर रहा था, और अब लगा कि बचाना चाहते तो बचाने का सहयोग कर रहा हूँ। हमारा अपना मन कुछ नहीं है, जो उनका मन है वही हमारा मन है। इसलिए संत लोग भगवान के संकल्प को साकार करते हैं। नहीं तो कई बार विचार करने लायक है कि बैकुंठ में किसी को क्रोध आएगा। बैकुंठ में क्रोध का स्थान नहीं है। बैकुंठ नाम ही उसका है जहाँ कुंठा न हो। अगर कुंठा है तो बैकुंठ कैसा, किंतु वहाँ सनकादियों को क्रोध आ जाना ये भगवत इच्छा ही थी। तो सनकादियों ने जय विजय को श्राप दे दिया था कि तुम लोगों ने हमें रोक लगाई है, जाओ तीन जन्म तक असुर बनो। भगवान ने नारायण अवतार, जब उनका तीन जन्म हुए, एक में हिरण्याक्ष हिरण्यकश्यप, भगवान ने अवतार लेकर उनका उद्धार किया। दूसरा जन्म उनका रावण और कुंभकर्ण के रूप में हुआ, तब भी भगवान ने अवतार लेकर के उनका उद्धार किया। और जब वह हिरण्याक्ष हिरण्यकश्यप बने तब भी भगवान उद्धार करते, शिशुपाल और दंतवक्र बने। आवाज ठीक नहीं है, थोड़ा ठीक करो इसको, इसमें थोड़ा विशल भी है। नारायण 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 नारायण।
तो श्री कृष्ण बनकर के शिशुपाल और दंतवक्र का उद्धार किया। तो भगवान के एक अवतार का हेतु तो ये सनकादि बन गए। और एक कलप सुर देख दुखारे, समर जलंधर सन सब हारे। एक जलंधर नामक असुर है जिसकी पत्नी परम सती थी। नारायण, मैं निवेदन कर दूं कि किसी का धर्म यदि अधर्म का सहयोगी बन जाता है तो वो भी अधर्म ही कहलाता है। जलंधर की पत्नी भले ही सती थी, किंतु उसके सतीत्व के प्रभाव के कारण ये जलंधर सबको कष्ट दे रहा था। नारायण नारायण नारायण। भगवान ने जलंधर बनकर के जाकर के इसका विस्तार से चरित्र पुराणों में वर्णन है कि जब जलंधर युद्ध करने के लिए गया था, भगवान शंकर से युद्ध हो रहा था उसका उधर, तो भगवती पार्वती की प्रार्थना से भगवान नारायण स्वयं एक यति बनकर के जाकर के जलंधर के बगीचे में बैठ गए। यहां तो विस्तार नहीं उसका, और बैठ गए। उस बिचारी को बेचैनी थी, वह घूम रही थी। तब तक वह हमारा साधु समझ करके उनको प्रणाम करने आई विष्णु को। जो महाराज वो तो साधु बन करके बैठे थे। तब तक देखा क्या कि उसका हाथ कट के आकर बगीचे में गिरा, फिर पूरा शरीर उसका गिरा। अब शरीर गिर जाने के बाद देखा क्या तो रोने लगी कि हमारा पति मारा गया, मार, ये माया थी। अब वह रुदन कर रही थी, तब तक वो महात्मा जी ने कहा चिंता मत करो, मेरे पास ऐसी बूटी है कि तुम्हारे पति को मैं जीवित कर दूंगा। और बंदरों से कहा, उनके सहयोगी दो बंदर थे, उन बंदरों को कहा कि तुम जाकर के बूटी लाओ, जो लाया तो महाराज उनको जीवित कर दिया। जलंधर जीवित हो गया तो बड़ा प्रसन्न होकर के अपनी पत्नी के साथ, वृंदा के साथ प्रविष्ट हो गया महल में, और अपनी पत्नी को प्रेम करने लगा। और उसके सतीत्व को जो महाराज नष्ट किया, तब तक उसने पहचान लिया कि हमारे पति नहीं है जलंधर।
तो समझ गई कि ये विष्णु हैं तो कुपित होकर के उसने विष्णु को श्राप दे दिया और श्राप दे करके कहा कि जाओ तुम हमारे सतीत्व को भंग किया एक साधु बन करके तो तुम्हारी पत्नी का अपहरण भी कोई साधु बन करके ही करेगा। यहाँ तुमने बंदरों का सहयोग लिया है, वहाँ भी तुमको बंदरों का सहयोग मिलेगा। एक पुराण में तो यहाँ तक वर्णन है, कहा कि तुम कठोर हृदय वाले हो, जाओ तुम पाषाण बन जाओ तो वही शालिग्राम बने। उसके श्राप के कारण ही एक कल्प सुर देख दुखारे, समर जलंधर सन सब हारे, शंभुकीन संग्राम अपारा, दनुज महाबल मरई न मारा। परम सती असुराधिप नारी, तही बल महाराज ताही न जितही पुरारी, कोई उनको जीत नहीं पा रहा था। तो उसके सतित्व को भगवान ने महाराज छल से टारा था। इसके कारण एक अवतार इनका हुआ। और एक अवतार का कारण नारायण, नारद श्राप दीन एक बारा, कलप एक ते ही लगी अवतारा। भगवान राम के अवतार का एक हेतु है कि श्री नारद जी महाराज ने नारायण उनको शाप दिया, जिसके कारण अवतार हुआ। सच कहूँ नारायण, इसका नाम श्रद्धा और विश्वास की पूर्ति है। जो सुना कि नारद जी महाराज ने श्राप दिया तो अपने गुरु पर कितना विश्वास है उमा को, तुरंत देखिए प्रश्न करने का ढंग देखिए रामायण में। भगवती ने भगवान शंकर को कहा कि एक बात, गिरजा चकित भई सुन बानी। गिरजा इस वाणी को सुनकर चकित हो गई और विचार करने लगी कि नारद विष्णु भगत पुण्य ज्ञानी। नारद जी महाराज तो एक तो भगवान के भक्त हैं विष्णु के और ज्ञानी हैं। भक्त अपने इष्ट पर कभी क्रोध नहीं करता, ज्ञानी तो किसी पर क्रोध करेगा ही नहीं, क्योंकि द्वैत उसकी दृष्टि में है नहीं। तो विचार करने लगी कि निश्चित रूप से विष्णु ने कोई अपराध किया होगा, अर्थात हमारे गुरु से कोई अपराध नहीं हो सकता है, अपराध विष्णु से हो सकता है। कारण कवन श्राप मुनि दीन्हा, का अपराध रमापति कीन्हा। आपसे हमारी प्रार्थना है कि रमापति ने क्या अपराध किया जिसके कारण हमारे गुरुदेव ने उनको श्राप दिया और भगवान को अवतार लेना पड़ा। आप कृपा करके सुनाइए।
हमारे भगवान शंकर ने माँ अम्बा जगदम्बा को निमित्त बनाकर ये चरित्र सुनाया। नारायण बड़ा अद्भुत चरित्र है, बड़ा रस भरा चरित्र है। इन्होंने बताया कि एक बार हिमालय की एक गुफा में हमारे श्री देवर्षि नारद जी जाकर के बैठ गए और वहाँ बैठते ही नारद जी महाराज की समाधि लग गई। जब समाधि लग गई, साधना में डूब गए तो महाराज इंद्र घबरा गया। ये लोभी या कामी व्यक्तियों को डर बहुत जल्दी लगता है। भोगी व्यक्ति भी डरता है कि कहीं हमारा कोई भोग छीन न ले। लोभी व्यक्ति को भी लगता है कि कहीं हमारा धन कोई छीन न ले। नारद जी महाराज साधना करने के लिए बैठे तो इंद्र को लगा कि कहीं इंद्र पद न ले ले हमारा। ऐसी उपमा दी है नारायण भोगियों के लिए तुलसीदास जी महाराज ने, आपको क्या कहें। सूक हाड़ लई भाग जनु, स्वान निरख युवराज। बंधुओं, ये जितने भोगी लोग हैं ना, आपको मैं क्या कहूँ, ये कुत्ते के समान है। आप नाराज़ मत हो जाना। आप कहोगे कुत्ते के समान क्यों है? कुत्ता जब हड्डी चबाता है तो अपने मसूड़ों से ही उसको रक्त निकलता है और उसको लगता है कि हड्डी से निकल रहा है। ऐसे ही जब विषयी व्यक्ति भोग भोगता है तो उसको लगता है कि पत्नी सुख दे रही है, अमुक सुख दे रहा है, पति सुख दे रहा है। बंधुओं, कोई सुख देने वाला नहीं, सुख अपने ही शरीर के क्षीण से हो रहा है। कोई माई का लाल पैदा नहीं हो सका है कि आपकी तल्लीनता के बगैर आपको सुख दे सके। ये जो सुख का संबंध है वो अपने अंदर से ही है। इस रहस्य को लोग जानते नहीं हैं। सोचते हैं खाने में सुख है, छूने में सुख है, भोगने में सुख है। ये वैसा ही सुख है जैसे कुत्ते को हड्डी चबाने से सुख निकलता है। इंद्र की यही दशा है। इंद्र ने जाकर के महाराज कामदेव को कहा, कामदेव ने आकर के नारद जी की तपस्या को पूरा करने के लिए बड़ा प्रयास किया। कामदेव ने जाकर अपना पूरा साम्राज्य फैला दिया। वहाँ अप्सराएँ ले गया, मंद सुगंध वायु ले गया, बसंत ऋतु ले गया। किंतु नारायण आपको क्या कहें, नारद जी के चित्त में काम का संचार नहीं हुआ। और काम का संचार नहीं हुआ, क्रोध का भी संचार नहीं हुआ।
नारद जी के चित्त में नारायण अभिमान आ गया कि मैं काम विजेता बन गया। मैं एक निवेदन कर दूँ आप सबको, बंबई की भाषा में बोल रहा हूँ। बंबई में लोग पूछते हैं, दाल चलेगी, सब्ज़ी चलेगी, चाय चलेगी? मैं पहले सोचता था, चाय भी चलती है क्या बिना पैर के? ये चलना माने स्वीकृति अर्थ में है। लोगे? चाय लोगे? तो चाय चलेगी, उस भाषा में बोल रहा हूँ। आप कामी हो, घबराने की ज़रूरत नहीं, ठाकुर के दरबार में आप स्वीकार कर लिए जाओगे। आप लोभी हो तब भी घबराने की ज़रूरत नहीं, आप भगवान के दरबार में स्वीकार कर लिए जाओगे। भगवान के दरबार में यदि नारायण कोई नहीं चलता है तो अभिमानी व्यक्ति नहीं चलता है। और मैं सच कहूँ, मुझे तो आज तक एक भी हेतु ये समझ में नहीं आया कि लोग अभिमान करते क्यों हैं। एक भी कारण नहीं अभिमान करने का, एक भी कारण। महाराज, लोगों को ऐसा ऐसा अभिमान होता है, वकील साहब आप समझ नहीं सकते। राजस्थान में हमारी एक जगह कथा थी तो संयोग से उनके घर में सब विभाग बांट दिए गए थे। मेरा विभाग सौंपा गया था उनकी बेटी को कि महाराज जी को जो चाहिए, जो व्यवस्था हो तुम देखना। संयोग से हमसे कोई परिवार मिलने आया, दोपहर का समय था तो हमारा स्वभाव है, कोई आता है तो कहते भोजन कर लो। तो मैंने सोचा कि इनको भोजन कराकर भेजे, बेटी थी, उनका बेटा था छोटे छोटे थे बच्चे, पति पत्नी थे। तो उस बहन को मैंने खोजा तो बहन मिली नहीं। तो मैंने सेवक को कहा कि जाकर उनको भोजन में बैठा दो। वो चारों बैठकर भोजन कर रहे थे, वो आ गई। भोजन करते हुए उन चारों को उठा दिया और कहा, तेरे बाप का घर है, कहाँ से आ गए तुम लोग? महाराज, वो बेटी हमारे पास रोती हुई आई, छोटी सी बच्ची थी, मुझे बहुत पीड़ा हुई। मैंने विचार किया कि अब तीन दिन शायद रह गए थे कि इस घर का न पानी पीऊँगा, न इस घर का भोजन करूँगा। ऐसा कोई अपमान करता है, किसी का भोजन से उठा दे। हमारे यहाँ तो महाराज लगभग 800 आदमी रोज भोजन करता है, 800 आदमी, किसी को कभी नहीं उठाते। कोई भी आ जाए कभी भी तो भोजन तो हम दे सकते हैं, पानी दे सकते हैं। हमको बड़ी पीड़ा हुई और मैंने शाम का भोजन नहीं किया उनके यहाँ।
भोजन नहीं किया तो दंपत्ति दोनों आकर रोने लगे, बोले, महाराज, माफ़ कर दीजिए। और वो पता नहीं उस बेटी को बहुत अभिमान है। पहले तो सुंदरता का अभिमान था उसको कि मैं सुंदर बहुत हूँ और पैसे वालों के घर में ब्याह गई है तो उसको धन का अभिमान है। मैंने कहा, भाई कोई कैसे भगा देता है अभिमान, क्यों ऐसा कोई करता है? नारायण, तीन महीने या चार महीने बीते। वो परिवार हमारे यहाँ वृंदावन में, हमको लगता पाँच महीने बीत गए होंगे। वो मिलने आया तो उनके दोनों बच्चों को मैं पहचान गया, उसके पति को, उस बहन को मैं पहचान ही नहीं पाया। उस बहन को पहचान नहीं पाया तो हमने कहा, ये माताजी कौन है? तो रोने लगी वो। हमने कहा, क्या हो गया महाराज? तो बताया कि सुबह चाय बनाने के लिए गई थी, कहीं से गैस लीक थी, आग लग गई, बच गई, नहीं तो सब जली जाती। पूरा चेहरा बिगड़ गया था, पूरे हाथ जले थे। मेरे को उस दिन बड़ी पीड़ा हुई, हमको लगा कि ये देखो लोग सुंदरता का अभिमान करते हैं, एक मिनट में कब क्या हो जाए कुछ भी पता नहीं है। अपनी बुद्धि का अभिमान करते हैं लोग महाराज, इतने इतने ग्रंथ रट लेते हैं, किंतु कब महाराज ब्लड प्रेशर हाई हो जाए और कब लकवा मार जाए कुछ पता नहीं है। हमने इन 45 साल की उम्र में, 46 साल की उम्र में, हमने एक रात में अरबपति व्यक्ति को रोडपति होते देखा है। एक रात में। हमारे संपर्क में ऐसे ऐसे परिवार है जिनके सब महानगरों में बंगले थे और एक ट्यूमर हो गया महाराज, सारा पैसा चला गया, बंगले बिक गए। आज वो बहन अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए पंद्रह हजार में नौकरी करती है बेंगलोर में। तो कल कब क्या हो जाए कुछ भी पता नहीं है। कभी भी ध्यान रखना, इस संसार में अभिमान करने लायक बिल्कुल नहीं है। ये अभिमान भगवान से दूर ले जाता है। और भगवान माने कोई ये मत समझिए कोई रूप, शांति से दूर ले जाए, सुख से दूर ले जाए, जीवन से दूर ले जाए, ये भगवान का स्वरूप है। भगवान माने सुख, भगवान माने शांति, भगवान माने आनंद, भगवान माने जीवन, भगवान माने ज्ञान। इससे दूर ले जाता है। और कई बार जो हमारे जीवन में सफलता मिलती है, हमको पता नहीं होता है कि उसमें हेतु क्या है। रामचरितमानस में तो वर्णन नहीं है, पुराणों में वर्णन है कि नारद जी को जो काम पर विजय मिली थी नारद की तपस्या के कारण नहीं, भगवान शंकर के संकल्प के कारण। क्योंकि भगवान शंकर ने शंकर ने संकल्प किया था कि काम जब काम को जलाया था तो उन्होंने संकल्प किया था कि यहाँ बैठकर जो साधना करेगा, तीन योजन तक उसे काम प्रभाव नहीं कर सकेगा। वो भगवान शंकर का संकल्प था और नारद जी को लगा कि मैं काम विजेता बन गया, क्रोध विजेता बन गया। भगवान शंकर के पास में आकर के अपनी काम की चर्चा करने लगे। हमारे भगवान शंकर ने एक बड़ी रसीली बात कह दी। बोले, काम कला कछु मुनि न व्यापी, निज भय डरो मनोभव पापी। वह पापी डर गया। तुलसीदास जी महाराज की बात सुनने लाई कि सीम की चाप सके को तासु, बड़ रखवार रमापति जासु। जिसकी रक्षा रमापति कर रहे हैं, उसका कौन क्या बिगाड़ सकेगा? जब भगवान शंकर से इन्होंने बताया, भगवान शंकर ने कहा कि एक बात कहूँ, ये चर्चा किसी दूसरे को मत सुनाना और भगवान विष्णु को तो बिल्कुल मत बताना। किंतु महाराज, व्यक्ति को लगता है कि हमारी चर्चा लोग जाने तो वहाँ से निकलकर सीधे इंद्र के पास गए, शिव के पास गए, शिव ने समझाया किंतु माने नहीं। और जब भगवान के पास गए, तुलसीदास जी महाराज की लेखनी को बंधन करने का मन होता है। एक बार करतल कर वीणा, गावत हरि गुण गान प्रवीणा। नारद जी महाराज भजन पहले से गाते थे, ध्यान रखना, किंतु गान में उनके राग तो होता था, किंतु राग के साथ अनुराग होता था। वह राग की कुशलता नहीं जनाते थे कि मैं बहुत बड़ा राग का जानकार हूँ। राग की आवश्यकता है, राग से स्वर सदता है, किंतु नारायण जब अभिमान से गाया जाता है तो भजन का रस चला जाता है। भजन में रस तब होता है जब अनुराग से गाया जाता है। राग के साथ अनुराग हो तो स्वर्ण में सुगंध है, किंतु यदि राग राग है, अनुराग नहीं है तो काम बनने वाला नहीं है। और गान प्रवीणा शब्द का प्रयोग है, भक्त प्रवीण नहीं, गान प्रवीण, अभिमान से भरे हुए हैं। भगवान भी महाराज चतुर्वैद्य हैं। आप जानते हो चतुर्वैद्य किसको कहते हैं? जैसे किसी को फोड़ा हो जाए और वो डॉक्टर के पास जाए तो डॉक्टर देखता है ये फोड़ा बैठने की स्थिति में है कि पकने की स्थिति में है। अगर बैठने की स्थिति में होता तो दवा ऐसी देता है कि बैठाल देता है उसको, किंतु बैठने की स्थिति में नहीं है तो ऐसी दवा देता है कि और ये बढ़ करके पके।
क्योंकि कच्चे फोड़े में चीरा लगाया जाएगा तो पीड़ा भी ज़्यादा होगी और स्वस्थ भी नहीं होगा। तो डॉक्टर पहले उस फोड़े को पकाता है। तो भगवान तो वैद्य हैं। भगवान जान गए कि नारद जी को अभिमान रूपी फोड़ा हो गया है और अब ये बैठने की स्थिति में नहीं है। अगर बैठने की स्थिति में होता तो निश्चित रूप से बैठाल देते। अब तो इसको बढ़ा करके चीरा ही लगाना पड़ेगा। भगवान ने सुना कि नारद जी आ रहे हैं तो हरस मिले उठ रमा निकेता। पहले भगवान नारद जी का स्वागत करने नहीं जाते थे दरवाजे में कि आए महात्मा जी आ रहे हैं तो स्वागत करने जाएँ। अपने प्रेमी का क्या स्वागत करना है? भक्त का क्या स्वागत करना है? दास का क्या स्वागत करना है? किंतु अब की बार खड़े हो गए, दरवाजे पर आए और बड़ा स्वागत किया उनका, चरण धोए। नारद जी समझ गए, लगता है मेरी चर्चा यहाँ फैल गई है कि अब वो नारद नहीं रहा जो इनके पास पहले आता था। अब नारद तो काम विजेता हो गया है, क्रोध विजेता हो गया है। और जब पहले जाते थे ना भगवान के चरणों में तो नीचे बैठ जाते थे। अभी तो महाराज बैठे ही नहीं, क्योंकि लगता है वहाँ पर कोई कुर्सी रही नहीं होगी। भगवान ने कोई कुर्सी सोफा डलवा नहीं रखा था, अपने तो शेष सैया पर जाकर बैठ गए। अब नारद जी तो वैसे तो नीचे बैठ जाते थे, किंतु अभिमान में कैसे नीचे बैठे? छोटे तो हैं नहीं, खड़े थे। तो यहाँ एकदम स्पष्ट समझ में आ रहा है, बैठे आसन ऋषि समेता। भगवान अपने आसन में ही बैठा लिए, महाराज अब आप तो हमारे समान हो गए हो, बैठ जाओ बैठ जाओ। ये अभिमान बढ़ाने का और साधन है। तुम अभिमान बढ़े हो तो हम और अभिमान बढ़ा देते हैं। बोले बिहस चराचर राया। भगवान हंस करके जगत के स्वामी बोले, महाराज जी इस दास पर बहुत दिनों के बाद कृपा की, कभी कभी तो कृपा किया करो। बहुते दिनन कीन मुनि दाया। अब ये दया का है, कैसे दया करेंगे? बहुत दिनों के बाद महाराज आपने दया की है। महाराज जो तो मौके ही ढूंढ रहे थे। बोले महाराज ऐसा कुछ नहीं है, ओ आपके पास आने में मुझे क्या संकोच है, आप तो सर्वस्व हैं, आपकी कृपा से तो मैं जीता हूं, आप ही सब कुछ हैं। बात यह कि थोड़ा कहीं मैं बिजी हो गया था। भगवान ने इनको मना किया था कि सुनाना मत, तो कहा कहां बिजी हो गए थे? तो कामचरित नारद सब भाखे। जब कभी पहले कथा सुनाते थे तो राम कथा सुनाते थे, आज अभिमान से भरे होने के कारण काम कथा सुनाने लगे। भगवान शंकर ने मना करने के बाद भी नहीं माने। भगवान ने रूख बदन करी बचन मृदु बोले श्री भगवान। मुस्कराए नहीं भगवान, थोड़ा मुंह बना करके बोले, अरे अरे महाराज, तुम्हारे सुमिरन करने से कोई नारद नारद रटे ना तुम्हारा कोई ध्यान कर ले तो मोह न सताए, उसको काम न सताए, मद न सताए, अभिमान न सताए, मान न सताए। ये तुम्हारा आपके नाम की महिमा ऐसी है और आपकी महिमा कैसी होगी? नारद जी मन ही मन बड़े खुश हो रहे थे कि देखो हमारी महिमा कोई जानते हैं। अरे आप तो ब्रह्मचारी, बाल ब्रह्मचारी हैं, तुम्हारे मन को कौन काम बिगाड़ सकता है? नारद जी अंदर से अभिमान में भरे थे। नारद कहो सहित अभिमाना। नारद जी अभिमान से भर बोले, महाराज आपकी कृपा है, ये सब आपकी कृपा से मिला नहीं, तो दास के पास क्या चीज थी? कुछ नहीं थी, आपकी कृपा से मिल गया। भगवान जान गए कि महाराज अभिमान आ गया है। आहा, तुलसीदास जी महाराज ने अद्भुत शब्द का प्रयोग किया है, करुणा निधि मन दीख बिचारी। ये करुणा के सागर, दया के सागर देख लिया और जान गए कि इनके अंतःकरण में अभिमान का अंकुर जन्म ले चुका है। मैं तो सेवक का हितकारी हूं, इसलिए हम इसको उखाड़ कर फेंक देंगे। और नारद जी को महाराज विदा करके ऐसी माया की कि रास्ते में एक दिव्य नगर बन गया। उस रास्ते से हरदम आते थे, कभी मिला नहीं था, किंतु बारी वह भगवान की माया। उस महाराज नगर के राजा शील निधि थे, हजारों हाथी हजारों घोड़े उनके थे, बहुत संपत्ति थी और अपनी कुमारी का विवाह करना चाहते थे। उसका नाम था विश्वमोहनी। नगर सजा हुआ देख करके लोगों से पूछा क्या बात है? बोले यहां ब्याह होने वाला है। तो कौन राजा है? बोले शीलनिधि। तो कहा चलो मिल के आते हैं। और मिलने के लिए गए तो महाराज उन्होंने तुरंत अपनी बेटी को प्रणाम कराया और बेटी को प्रणाम करके कहा महाराज जी आप सब विद्या के जानकार हो, इसके भाग्य को बताओ। महाराज जो देखो भैया ध्यान रखना चाहिए, महात्मा को एक तो ब्याह में नहीं जाना चाहिए और महात्मा को कभी किसी का हाथ भी नहीं देखना चाहिए। ये महात्मा का काम नहीं है। मैं कई बार हंस के कहता हूं, नारद जी जैसे महात्मा हाथ देखने के चक्कर में बंदर बन गए तो दूसरों की कहानी क्या है। हमारे गुरुदेव तो कहते थे महात्मा को कभी ब्याह में नहीं जाना चाहिए। आप पूछोगे क्यों? बोले दोनों तरफ से खतरा है। दोनों तरफ से खतरा कैसे? अगर महाराज दूल्हे की मौज मस्ती को देख करके बाबा जी को दूल्हा बनने का मन हो गया तो बाबा जी बिगड़ गए कि नहीं बिगड़ गए? और कहीं बाबा जी की मौज मस्ती को देखकर दूल्हा का मन बाबा जी बनने का हो गया तो बारात बिगड़ी कि नहीं बिगड़ी? दोनों तरफ़ से खतरा है जी। इसलिए महात्मा को वहाँ जाना नहीं चाहिए। एक महात्मा सुनाते थे महाराज कि वो कहीं जा रहे थे तो रास्ते में बारात निकल रही थी। अब रास्ता मिले नहीं निकलने का, हम लोगों को भी कई बार फंस जाते हैं। अब गाड़ी में बैठे हैं, बारात सामने निकल रही, ना इधर गाड़ी जा पाए, ना उधर जा पाए। तो वो तो पैदल थे, पुराने समय की बात है महात्मा। अब महाराज क्या हुआ कि बहुत देर तक वो बारात देखते रहे। रास्ता मिला नहीं, बाद में निकल कर गए। समय ज़्यादा हो गया था तो सो गए किसी कुआँ में। उसमें कुआँ की जगत में जाकर सो गए और स्वप्न देखने लगे कि मेरा ब्याह हो रहा है। और ब्याह हो जाने के बाद पत्नी आ गई। पत्नी आने के बाद मेरा स्वप्न का तो फटाफट सब काम होता है। बच्चे भी हो गए। अब जब बच्चे हो गए वो बाबा जी को तो पत्नी ने कहा, थोड़ा खिसको तो सही, बच्चा कहाँ लेटेगा? तो कुएँ में मारा थोड़ा खिसके। थोड़ा खिसके बोले, इतने मैं कहाँ लेटूँगी? तो और खिसके। और खिसकते खिसकते जाकर कुएँ में ही गिर गए। अब जब कुएँ में गिरे तो नींद खुल गई। नींद खुल गई तो महाराज चिल्लाए तो किसान दौड़ कर आए, क्या हुआ क्या हुआ? तो बड़े महाराज दुखी होकर के बोले, बड़ा खतरनाक है, ये सपने वाली खिसका कर कुएँ में गिरा देती है, जागृत वाली क्या करती होगी वो पता नहीं है। कहा, सपने में हमने एक बार ब्याह देखा तो ये दशा हो गई। तो महात्मा को तो ब्याह में जाना नहीं चाहिए नारायण। और ये चक्कर में महात्मा जी पड़ गए और जो हाथ देखा तो जोशी तो अच्छे थे। महाराज रेखा देख करके उसमें लिखा था रेखा में, जो इसका ब्याह करेगा वो अजर अमर होगा और युद्ध में कभी कोई उसको जीत नहीं सकेगा। समर भूमि ही जीत न कोई। नारद जी सोचने लगे, वाह वाह, इससे बढ़िया क्या हो सकता है? ब्याह करने से अजर अमर हो जाओ और विश्व विजेता बन जाओ। तो इस समय ब्याह हो जाए तो काम बन जाए। भ्रम उनको ये हो गया, ये था कि पहले से अजर अमर होगा वो। विश्व विजेता पहले से होगा, ऐसा नहीं कि ब्याह के बाद हो जाएगा। अब विचार करने लगे, बोले, यहाँ तो स्वयंवर हो रहा है, क्या किया जाए? तो स्वयंवर में कहा, कन्या वरण करेगी, कन्या बरयते रूपम। जब ब्याह होता है तो कन्या रूप का वर्ण करती है। तो बोले, इस बाबा जी के साथ कौन ब्याह करेगा? तो सुंदर रूप चाहिए। तो सुंदर रूप कौन देगा? भगवान के पास गए। महाराज, जही भी दिनात हो हित मोरा, करहु सुवेगी दास मैं तोरा। बस बंधुओं, ध्यान रखिएगा, मैं निवेदन कर दूँ, कामना जीवन में आए तो कामना की प्रार्थना भगवान से ही करनी चाहिए, जगत से नहीं।
और कामना के साथ साथ एक बात कह देनी चाहिए कि मेरा मन तो ये है कि ये काम हो जाए, किंतु हमारा हित हो तो करना और हित न हो तो मत करना। नारद जी ने यही किया। जेहि विधि होए नाथ हित मोरा, हे नाथ हमारा जिससे हित हो वो काम करो। भगवान ने कहा देखो नारद जी, मैं तो हित गृहस्थियों को करता हूं और बाबा जी लोगों को तो परम हित करता हूं। यही विधि हुई है परम हित नारद सुनहु तुम्हार, जिससे परम हित होगा वो काम करेंगे। सोई हम करब न आन कछु बच, बचन न मृषा हमार। हमारी बात झूठी नहीं होगी। और साथ में ये भी कह दिया कि कोई रोगी यदि डॉक्टर से वैद्य से कुपथ माँगता है तो वैद्य कभी देता नहीं है। मानो संकेत कर दिया कि जो तुम इस समय रोगी हो, काम रोगी हो, और जो तुम मांग रहे हो वो कुपत्त है, मैं ये देने वाला नहीं हूं। किंतु नहीं समझ पाए नारायण, भगवान के पास सुंदरता लेने गए थे, बंदर बनकर आ गए। बड़ा रसीला चरित्र है। जहाँ स्वयंवर हो रहा था जाकर बैठ गए। अच्छा, सब लोगों को तो ये नारद ही दिखते थे, केवल भगवान के शिव के दो गण थे जिन्हें ये बंदर दिखते थे। और भगवती ने जब देखा तब भी इनकी उपेक्षा कर दी, बार बार उचकते रहे। बाद में साक्षात भगवान स्वयं आकर के नारायण राजकुमार बन करके ब्याह करके चले गए। अब ये बड़े विकल हो गए कि मैं सुंदर बनकर आया था तब भी ब्याह नहीं हुआ। तब भगवान के शंकर के दासों ने कह दिया कि जाकर जरा अपना मुख देखो, और जो मुख देखा मरकट बदन भयंकर देही, देखत हृदय कोप भाते ही। देखकर हृदय में कोप हुआ और कहा कि अच्छा मेरे साथ ऐसा व्यवहार हुआ है। और महाराज बड़े कुपित होकर के कहा कि निश्चित रूप से हम जाकर उनको दंड देंगे। और महाराज भगवान की खोज में वहाँ से निकले, रास्ते में भगवान मिल गए। और रास्ते में जब भगवान बीच ही पंथ मिले दनुजारी, संग रमा सोई राजकुमारी। भगवान को देख करके कुपित होकर के महाराज उन्होंने कहा कि तुमने हमारा चित्त अपहरण कर लिया, मैं जानता हूँ आप कभी दूसरे की संपदा देख नहीं सकते हो, तुम्हारे चित्त में ईर्षा बहुत है।
तुमने स्वयं तो ब्याह कर लिया, कौस्तुभ मणि ले ली और शंकर को जहर पिला दिया। ये तुम्हारा इस प्रकार का व्यवहार है। परम स्वतंत्र न सिर पर कोई। तुम्हारे सिर पर कोई नहीं स्वतंत्र हो, इसलिए जो मन में आता है सो करते हो। आज आपने हमारे साथ जो व्यवहार किया अच्छा नहीं किया है। अब मैं आपको शाप देता हूँ। बंचो मोही जबन धरी देहा। आपने जो शरीर धारण करके हमारा ब्याह नहीं करने दिया, सोई तनु धरो शाप मम एहा, अर्थात तुम राजकुमार बनो। और तुमने हमारी बंदर की आकृति की ना तो जाओ, कपि आकृति तुम कीन हमारी। आपने बंदर की आकृति हमारी कर दी, करी है किस सहाय तुम्हारी। बंदर तुम्हारी सहायता करेंगे। मम अपकार कीन तुम भारी, नारी विरह तुम हो दुखारी। हमारे पूज्य पंडित जी महाराज, पूज्य श्री राम किंकर उपाध्याय जी एक बड़ी रसीली बात कहते थे, मुझे बहुत अच्छा लगता है, मैं जीता हूँ उसको। कभी संतों से डरना नहीं चाहिए, ध्यान रखना। साधु ते हो न कारज हानि, साधु कभी किसी का अमंगल नहीं कर सकता है, उसको करना आता भी नहीं है। अगर वो करना भी चाहेगा तब भी नहीं कर पाएगा। आप पुराण रामायण कहीं भी पढ़िएगा, एक भी आपको प्रसंग ऐसा नहीं मिलेगा कि किसी साधु ने किसी को श्राप दिया हो किंतु भगवान न मिले हो। पूज्य पंडित जी महाराज कहते थे, देखो नारद जी को श्राप देना नहीं आया, ये भले श्राप दे रहे हैं किंतु श्राप है कि आशीर्वाद, आप लोग बताइए हमको। उन्होंने कहा राजकुमार बनकर के तुमने हमारा ब्याह नहीं करने दिया तो तुम राजकुमार बनो। अरे कह देते कि तुमने राजकुमार बनकर हमारा ब्याह नहीं करने दिया, तुम भिखारी बनो, तो तो शाप माना जाता। अब राजकुमार बना रहे हैं तो शाप क्या है? और कहा बंदर रूप हमारा बना दिया तो कहते जाओ तुमको बंदर काटेंगे, तो शाप माना जाता। कहते बंदर तुम्हारी सहायता करेंगे और हमारा ब्याह तुमने होने नहीं दिया, किंतु तुम्हारा ब्याह कंफर्म है। ये शाप है कि आशीर्वाद है जी? यही शब्द प्रयोग किया है। मम अपकार कीन तुम भारी, आपने मेरा अपकार किया किंतु नारी विरह तुम हो दुखारी, अर्थात क्या तुम्हारा ब्याह तो होगा, बिना ब्याह के तो कोई नारी से दुखारी होने वाला है नहीं विरह में, तुम्हारा ब्याह कंफर्म। तो साधु किसी का अपकार नहीं कर सकता है, किंतु महाराज जो शाप देने के बाद भगवान ने इनकी माया दूर की तो रोने लगे। बोले महाराज हमारी वाणी झूठी हो जाए, मृषा हो मम शाप कृपाला। भगवान ने कहा कि इसमें चिंता मत करो, मेरी इच्छा थी इसलिए ऐसा तुमने हमको श्राप दिया है।
और तुमने जो मुनिगणों को महाराज उन जो भगवान शंकर के अनुचर थे, उनको जो तुमने अपराध किया उससे बचने के लिए जपहु जाए शंकर सतनामा। कहा शंकर का नाम जपो जा करके। ये सतना शब्द है, सत माने होता है सौ। भगवान के सतनाम का जप कीजिए जाकर के, और वही हृदय तुरंत विश्रामा, आपके हृदय में विश्राम होगा। इस प्रकार से महाराज उनको काशी भेज दिया। तो नारद जी के कारण भगवान का एक अवतार हुआ और चतुर्थ हेतु महाराज दिया है मनुष्य रूपा का। मनुष्य रूपा से दो बालक उत्पन्न हुए, तीन बेटियाँ उत्पन्न हुई। और पाँचों संतानों का ब्याह करके महाराज ये दोनों दंपत्ति जाकर के आराधना साधना करते हैं नैमिषारण्य में। द्वादश अक्षर मंत्र पुनि जपही सहित अनुराग। द्वादशाक्षर मंत्र का जाप करते जब भगवान इनके सामने प्रकट हुए, कहा, वर मांगो। तो इन्होंने महाराज जो वर मांगा, अद्भुत वर मांगा। जो स्वरूप बस शिव मन माही, जो जिस स्वरूप का चिंतन शिव करते हैं, सगुन अगुण जही निगम प्रशंसा, हमारे श्री भुसुंड जी महाराज इनकी गीत कार्ती गाते रहते, देख ही हम स्वरूप भरी लोचन, कृपा करो प्रणतारत वोचन, हमको तो राम रूप में दर्शन दो। मानो भगवान ने जब राम रूप में इनको दर्शन दिया, सुंदर दिव्य रूप को निहार कर दोनों दंपत्ति बड़े प्रसन्न हुए और कहा कि कुछ वर मांगो, क्या चाहिए? तो कहा, हम आपके समान ही पुत्र चाहते हैं। जब महाराज, सो तुम जानो अंतर्यामी पूर्व मोर मनोरथ स्वामी, सकुच विहाय मांग नृप मोही, मोरे नहीं अदेह कछ तो ही, तुम्हें अदेह कुछ नहीं, जो चाहो सो मांग लो। महाराज देख करके जब इनको कहा कुछ वर मांगो तो कहा आपके समान ही पुत्र चाहिए। और बाद में भगवती से कहा कि कहा चतुर्पति ने जो वर मांगा है वही हमको चाहिए। अर्थात हम उनकी धर्म पत्नी बन करके अगर उनको पुत्र होगा तो पत्नी भी तो चाहिए। अर्थात मैं ही उनकी पत्नी बनूं और भगवान की मां बनूं। भगवान नारायण से देख करके मां की बड़ी प्रशंसा करते हैं और वहाँ से तुरोहित हो जाते हैं, यही आकर के दशरथ बन करके प्रकट होते दशरथ और कौशल्या के रूप में। एक अवतार का हेतु ये भी है। पांचवा अवतार का हेतु है, कैके देश के एक राजा थे सत्यकेतु, उनके दो पुत्र थे, प्रताप भानु और अरिमर्दन। महाराज सच में बड़े पुरुषार्थी थे। इन्होंने बड़े बड़े यज्ञ किए और सब निष्काम यज्ञ थे।
भगवान के चरणों में प्रार्थना करते थे, हमको कुछ नहीं चाहिए। किंतु संयोग से इनके पुरुषार्थ से महाराज चारों तरफ़ इनका राज्य हो गया था। अब विजय प्राप्त करने के लिए कई राजाओं को दंड भी देना पड़ा था। तो उनका एक दुश्मन राजा महाराज उसके मित्र ने मिलकर के कुचक्र इनके साथ किया। और जब ये शिकार खेलने के लिए गए थे तो वह महाराज इनको आकर सुअर के रूप में सामने प्रकट हुआ, मारने के लिए दौड़े और उसके पीछे पीछे चलते गए। संध्या का समय हो गया और वो मार नहीं पाए उनको। जब इनके दुष्ट राजा जो इनका दुश्मन था, महात्मा बनकर के नारायण एकांत में निवास कर रहा था, उनके पास जब गए तो परिचय पूछा उसने, तुम कौन हो? तो बताया कि मैं प्रताप भानु का मंत्री हूँ। उसने कहा, मुझे सब पता है, तुम्हारी चतुरता को देखकर मैं बड़ा प्रसन्न हो गया हूँ। सच में राजा को अपना भेद सब जगह नहीं बताना चाहिए। और बताया कि महाराज, जब सब आप जानते हैं तो आप हैं कौन? उसने कहा, मेरा नाम एक तनु है। अच्छा तो आपको एक तनु का अर्थ हमें बता दीजिए। बोले, जब से संसार बना है तब से हम दूसरा शरीर धारण ही नहीं किए। महाराज, ऐसी कपट की बातें की, उनके प्रभाव में आ गए। उसने कहा कि जो मांगना चाहो सो मांग लो। बंधु, बस ध्यान रखना, अगर मांगना है तो भगवान से मांगो। इन संसारियों से मांगने से क्या होगा? मैं एक प्रश्न करता हूँ आप सबसे। आप लोग सब पढ़े लिखे हैं, हमारे प्रश्न का उत्तर दीजिए। कोई स्त्री, वकील साहब, अपने पति से कुछ न मांगे, कहे कि हम अपने पति से निष्काम हैं और पड़ोसी से साड़ी मंगा के पहने, तो उसकी निष्कामता कलंकित है कि नहीं है? बोलो भाई, कलंकित है। अगर मांगना है, कामना है तो अपने पति से मांगो कि भाई हमको ये चाहिए, उसमें क्या दोष है? तो यदि चित्त में मांगने की बात है तो भगवान से मांग लो। और हम भगवान से कहें कि हमके तो आपसे कुछ नहीं चाहिए, किंतु एकांत में किसी से मिले तो कहो कि हमको ऐसा राज्य दे दो कि महाराज कहीं समाप्त न हो, अजर अमर शरीर दे दो। इस कमज़ोरी को उसने पकड़ लिया और कहा कि निश्चित रूप से तुमको ये वर मिलेगा, किंतु एक बात कहूँ, इसमें यदि कोई विरोधी है तो ब्राह्मण है, और ब्राह्मण तुम्हारे बस में हो जाएँ तो समझ जाना कि दुनिया तुम्हारे बस में। और ब्राह्मणों को बस में करने का वकील साहब साधन जानते हो? पता है कि नहीं? मैं बता देता हूँ, ब्राह्मणों को बस में करने का एक ही साधन है, एक तो चकाचक उनको खूब माल खिलाओ और दक्षिणा खूब दो।
ब्राह्मण बस में हो जाएँगे तुरंत, और कुछ नहीं चाहिए उनको। चकाचक माल खिलाओ और माल खिलाने के बाद दक्षिणा भी प्रबल रूप में दो। तो उन्होंने कहा कि देखो, जो ब्राह्मणों को भोजन पसंद है वो मुझे पता है, और भोजन बनाने की व्यवस्था मैं करूँगा तुम्हारे प्रेम के कारण, और ये बात छठवें कान तक नहीं जानी चाहिए, और नहीं अनर्थ हो जाएगा। ये महाराज ऐसे छल में फंसा व्यक्ति, और संयोग से इसका जो दुष्ट मित्र था कपटी का, वह उसने महाराज जाकर के इनको घोड़े सहित राज्य में पहुँचा दिया। जब सुबह जगे तो सब लोग बड़े प्रसन्न हुए कि राजा आ गए, राजा आ गए, राजा आ गए। इन्होंने महाराज कोई बात बताई नहीं, और उस कपटी ने इनके उपरोहित का हरण कर लिया। और एक दो नहीं महाराज, नित नूतन दुज सहस सत बरेउ सहित परिवार, एक लाख ब्राह्मणों को परिवार सहित निमंत्रण दिया कि सबको भोजन करने का निमंत्रण है। और महाराज उस असुर ने जो रसोई बनाई माया से, उसमें हिरणों का मांस बनाया, कालकेतु उसका नाम था, और मांस का रोधन किया। जब ब्राह्मण बैठकर भोजन करने आए तो आकाशवाणी ने बता दिया, ब्राह्मण कुपित हो गए। देखो भैया ध्यान रखना, भागवत में एक बड़ी रसीली बात भगवान ने कही अपने बच्चों को, नाहम हलाहलम मन्ने विषम यस्य प्रतिक्रिया। हम विष को, हलाहल विष को भी विष नहीं मानते क्योंकि उसकी प्रतिक्रिया है। अगर समय से पता चल जाए तो डॉक्टर बचा लेंगे, जहर से बचाया जा सकता है, किंतु नारायण ब्राह्मण के श्राप से बचाना किसी के लिए संभव नहीं है। इसलिए बहुत सावधान रहना चाहिए कि कहीं ब्राह्मणों का श्राप न लग जाए। ब्राह्मणों ने महाराज जो आकाशवाणी सुनी तो तुरंत खड़े होकर श्राप दे दिया इसको, कहा कि तुम ब्राह्मणों का धर्म भ्रष्ट करना चाहते थे, जाओ तुम्हारा नाश हो जाए और तुम असुर बनो जाकर के। हाहाकार मच गया। और जब महाराज देखा गया तो न वहाँ ब्राह्मण बनाने वाला मिला, न पुरोहित मिला। आकाशवाणी ने कहा कि विप्रवृंद, तुम लोगों ने समझ करके इसको शाप नहीं दिया, कम से कम विचार तो करते। तब महाराज उन्होंने कहा कि निश्चित रूप से भगवान इसका उद्धार करेंगे। तो वही प्रताप भानु और अरिमर्दन रावण और कुंभकर्ण बने। उसका जो महाराज मंत्री था, धर्मरुचि जिसका नाम था, वही विभीषण बना, वही विभीषण बना। और रावण ने महाराज ऐसी आराधना की कि जब ब्रह्मा जी महाराज उसके पास में आए तो उसने कहा, हम काहू के मरही न मारे। हम किसी के मारने से मरे नहीं, केवल दो को छोड़ करके, बानर मनुज जाति दो ही बारे। दो को छोड़ करके ब्रह्मा जी ने एवं मस्तु कह दिया। और उसको लगा कि हमको बानर और मनुष्य तो क्या मार सकेंगे। मृत्यु का जब भय नहीं रहता तो व्यक्ति उद्दंड हो जाता है। इसलिए दो का स्मरण बना रहना चाहिए। नारी महाराज हमारे नारायण कवि एक हुए हैं, नारायण या जगत में दो को रखो याद। वकील साहब दो याद रहने चाहिए, एक नारायण और एक मौत को। एक परमात्मा स्मरण में बना रहे और एक मौत स्मरण में बनी रहे। जब मौत स्मरण में आती है तो तुरंत हम जाग जाते हैं, तुरंत सावधान हो जाते हैं, अरे एक संग्रह किसके लिए हो रहा है, ये किसके लिए बेईमानी कर रहे हैं, किसके लिए छल कपट कर रहे हैं, पता नहीं किस दिन मौत आ जाए। तो मौत का यदि स्मरण बना रहता है तो व्यक्ति पाप से बच जाता है। जब मौत का स्मरण उसको नहीं रहता है, विस्मरण हो जाता है, तब वो पापी बन जाता है। और नारायण संयोग से जब मांगने के लिए गए, ब्रह्मा जी महाराज उसके पास वर देने के लिए गए कुंभकर्ण के पास, तो देवता घबरा गए और सोचा कि महाराज अगर रोज खाएगा तो सारा संसार ही उजड़ जाएगा, क्योंकि आहार बहुत था महाराज उसका। तो सारद को प्रेरणा दी कि इससे कुछ ऐसा वर मांगे तो मांगे नींद मास सट केरी, छह महीने की नींद मांग ली, एक दिन जगेगा तो जितना खा पाएगा खा पाएगा। और विभीषण के पास जब गए तो महाराज गए विभीषण पास पुनि, कहो पुत्र वर मांगो। कहा बेटा वर मांगो, ते ही मांगे भगवंत पद कमल अमल अनुराग। इन्होंने भगवान के चरण कमलों का अनुराग माना है। और इस प्रकार से ब्रह्म इस रावण के पास जो संपत्ति उसने कैसे कैसे इकट्ठा किया है और उसका अत्याचार का नारायण यहां वर्णन किया गया है। जब इसके अत्याचार से देवता सब परेशान हो गए और इसके प्रभाव से सब महाराज प्रभावित हो गए, तब देवताओं ने जाकर भगवान से स्तुति की है। वैसे महाराज ये निर्णय हुआ कि भगवान कहाँ मिलते हैं। कोई कहा क्षीर सागर में चलो, कोई कहे कहीं चलो। भगवान शंकर कहते हैं मैं भी उस सभा में था। मैंने कहा कि भगवान सर्वत्र हैं, हरि व्यापक सर्वत्र समाना, प्रेम ते प्रगट हो मैं जाना। परमात्मा सर्वत्र समान रूप से रहता है, प्रेम से प्रकट होता है।
देश काल दिस विदिशहु माही, कहु सो कहा जहाँ प्रभु नाही। ऐसा कौन सा स्थान है जहाँ परमात्मा नहीं रहते? अग जग में सब रहित विरागी, प्रेम ते प्रभु प्रगटे जिमी आगी। प्रेम से परमात्मा प्रकट होते हैं, जैसे संघर्षण से आग उत्पन्न हो जाती है। सब देवताओं ने नारायण मिलकर के आराधना की है। बहुत प्यारी ये स्तुति है देवताओं की। जय जय सुरनायक जन सुखदायक, प्रणत पाल भगवंता। गोदुज हितकारी जय असुरारी, सिंधु सुता प्रिय कंता। देवताओं की स्तुति सुनकर के भगवान नारायण बड़े प्रसन्न हुए हैं। भगवान ने इनको आशीर्वाद दिया है कि तुम लोग चिंता मत करो। इधर अब हमारे श्री याज्ञवल्क्य महात्मा सुनाते हैं, अवधपुरी रघुकुल मनिराऊ। एक अवध है जहाँ के राजा धीराज श्री दशरथ जी महाराज हैं। वेद विदित ते ही दशरथ नाम। वेद में जिनकी चर्चा है, दशरथ उनका नाम है। धर्म धुरंधर गुणनिधि ज्ञानी, हृदय भगत मति सारंग पानी। भगवान के परम भक्त हैं, कौशल्या, कैकेयी, सुमित्रा, इनकी नानियाँ हैं, सब पति के अनुकूल हैं, किंतु नारायण कोई संतान नहीं हुई। याज्ञवल्क्य जी महाराज कहते हैं, एक बार भूपति मन माही, भय गलानी, मोरे सुत नाई। जब इनको ग्लानी हुई कि मेरे संतान नहीं है तो तुरंत गुरु गृह गए, तुरंत मही पाला। देखो भाई, संतान का दुख हो तो डॉक्टर के पास मत दौड़ो, अपने आचार्य गुरु के पास जाओ। और गुरुजनों को बुलाओ नहीं, उनके पास जाओ। आचार्य चरण के चरणों में गए और उनको प्रणाम करके अपना सारा दुख सुना दिया। निज दुख सुख सब गुरु ही सुनाए। वशिष्ठ जी महाराज ने उनको समझाया और कहा, धैर्य धारण करो, एक नहीं चार चार बेटे होंगे। धरो धीर हुई हैं सुतचारी। और उन्होंने स्वयं यज्ञ नहीं किया। इसके बहुत बड़े आचार्य होने के बाद भी इसकी चर्चा मैं कल सुनाऊँगा कि क्यों उन्होंने यज्ञ नहीं किया। श्रृंगी ऋषि को बुलाया। वैसे तो महाभारत के आधार पर दशरथ जी महाराज की एक बेटी थी जिसका नाम था शांता, और वह बेटी इनके मित्र रोमपाद को गोद गई थी।
और रोमपाद के यहाँ ये बेटी बनकर के शांता रही। शांता का ही ब्याह श्रृंगी ऋषि से हुआ था। महाभारत में बड़ा विस्तार से चरित्र है। तो श्रृंगी ऋषि को बुलाया गया और बुला करके यज्ञ करवाया गया। ये ऐसे ऋषि थे महाराज की अग्नि देवता स्वयं प्रकट हो गए और प्रकट होकर के अग्नि देवता ने इनको चरु दिया है। और जब इनको महाराज चरु मिला राजा धीराज श्री दशरथ जी महाराज को, तो अर्ध भाग कौशल्य ही दीना। खीर समझ लीजिए, एक कटोरे में मानो खीर है तो आधी खीर दे दी गई कौशल्या मैया को, और जो आधी बची, आधी को महाराज आधी करके कैकेयी को दे दिया गया, और जो आधे का आधा बचा हुआ है उसके दो भाग करके कौशल्या और कैकेयी कैकेयी मैया के हाथ में देकर के सुमित्रा को दिलाया गया। इस प्रकार से महाराज चरु का वितरण हुआ। किंतु अन्य रामायणों में, दक्षिण के रामायणों में ये वर्णन है कि चरु के तीन विभाग किए गए, तीनों बराबर बराबर दिए गए। और जब बराबर बराबर भाग लेकर के तीनों मैया जा रही थी भवन में, पहले कौशल्या मैया, कैकेयी मैया और साथ में सुमित्रा मैया, तो सबसे पहले सुमित्रा मां थी। सुमित्रा मां के हाथ में जो खीर थी, महाराज चरु थी, उसको एक चील छीन ले गया। अब वो रोने लगी। तो कौशल्या मैया ने अपने चरु का आधा भाग सुमित्रा को दे दिया और कैकेयी मैया ने भी अपने चरु का आधा भाग सुमित्रा को दे दिया। तो सुमित्रा के कितने बालक हुए? अरे बोल दो, दो। अच्छा, जिसकी चरु से जो हुआ था उसी बालक की सेवा में लग गया। जो कौशल्या मैया ने चरु दिया था उससे लखन लाल हुए, तो राम जी की सेवा पूरक बने ना एक दूसरे के। और कैकेयी मैया ने जो चरूर दिया था उससे हमारे सुमंत लाल जी उत्पन्न हुए, जिससे वो लखनलाल जी की सेवा में लग गए, अरे भरत जी की सेवा में लग गए। किंतु जो चरु चील ले गया था उसका क्या हुआ? महाराज कई चील उस पर झपट पड़े, और जब कई चील झपटे तो अपने प्राणों को बचाने के लिए उसने चरु का त्याग कर दिया, खा नहीं पाया। तो वो चरु नीचे गिरने वाली थी, तो पवन देवता ने देखा कि इतनी कीमती चरु यदि नीचे गिर जाएगी तो नष्ट हो जाएगी। तो पवन देवता ने उसको संभाल कर ले जाकर के केसरी आराधना कर रहे थे हिमालय में, उनकी गोदी में गिराया। तो केसरी बानर को लगा कि ये हमारी आराधना का फल है, पुत्र प्राप्ति के लिए आराधना कर रहा हूं, तो देवता ने हमको ये चरु दी है। और वो चरु जाकर के अंजना मां को दिया, जिससे अंजना मां गर्भवती हुई। और इधर जब महाराज इसलिए समय लग गया चरु में, उसी चरु से श्री हनुमंत लाल जी महाराज का प्राकट्य हुआ है। इधर श्री कौशल्या मैया हमारी सुमित्रा मैया कैकेयी मैया जब चरु को खा लेती है तो बड़ा महाराज आनंद होता है। जादिन ते हरि गर्भई आए, सकल लोक सुख संपत्ति छाए। सब लोगों को आनंद है। मंदिर माँ सब राजई रानी, शोभा शील तेज गुण खानी। रानियों की बड़ी शोभा हो रही है। जोग लगन ग्रह बार तिथि सकल भय अनुकूल। चर अरु अचर हर्ष युत राम जन्म सुखमूल। देखिए, जोग, लगन, ग्रह, बार, तिथि। अब जरा ध्यान दीजिए इस पर। भगवान श्री राघवेंद्र सरकार जिस तिथि पे प्रकट हुए उसका नाम नवमी तिथि है। ये नवमी वैसे तो रिक्ता है, इसमें कोई शुभ काम नहीं किए जाते थे। ये तिथि रोती रोती गई और कहा कि आप हमको क्यों बनाए रिक्ता तिथि? तो भगवान राम ने कहा, चिंता मत करो, हम तुम्हारे में आ जाएँगे तो तुम्हारी महिमा बढ़ जाएगी। और बंधुओं, ध्यान रखना, जो रिक्त होता है उसी में परमात्मा आते हैं। आपके अंतःकरण में काम, क्रोध, लोभ, मोह भरे हुए हैं तो कहाँ से परमात्मा आएगा? प्रीतम छवि नयनन बसी, प्रीतम छवि नयनन बसी, पर छवि कहाँ समाए? भरी सराय रहीम लखी आप पथिक फिर जाए। आप अपने को रिक्त करोगे तो परमात्मा आएँगे। और दूसरा भैया ध्यान रखना, ये नौ का अंक पूर्णांक है। नौ का पाड़ा चाहे कितनी बार वकील साहब पढ़ा जाए, नौ ही होगा। नौ नौ दुनी अठारह, आठ एक नौ नौ तिया सत्ताईस, सात और दो नौ, और बड़ा विलक्षण नौ का अंक है। कलयुग की आयु है चार लाख बत्तीस हज़ार वर्ष की। चार लाख बत्तीस हज़ार वर्ष करके जोड़ना तो सबका टोटल नौ ही आएगा। आठ लाख चौसठ हज़ार वर्ष का द्वापर है, आप जोड़ना तो नौ ही आएगा। हमारे यहाँ जो माला जपते हैं ना, उस माला में मनका कितनी होती है? एक सौ आठ। आप एक सौ आठ लिख करके जोड़ो, एक और ज़ीरो को तो गिनती नहीं, एक और आठ कितने हो गए? नौ हो गए। तो नौ का अंक बड़ा अद्भुत है, इसकी बड़ी महिमा है, पूर्णांक है। इसलिए भगवान इसमें नौमी तिथि में आए। मधुमास माने होता है चैत्र का महीना, चैत्र वैशाख को मधुमाधव कहते हैं। तो चैत्र का महीना था, मधुमास था, शुक्ल पक्ष था और अभिजित मुहूर्त, अभिजित माने बारह बजे का लगभग समय, लगभग बारह बजे का समय था। मध्य दिवस अति शीत न धामा, पावन काल लोक विश्रामा। मंद सुगंध नारायण पवन बह रही थी, संतों के मन में बड़ी प्रसन्नता थी। नदियों में जो जल भरा हुआ था वो अमृत के समान हो गया। गगन में महाराज तारागण मानो विकसित हो रहे हैं, गंधर्व किन्नर सब गा रहे हैं, पुष्पों की वर्षा हो रही है। ऐसे वातावरण में सुर समूह विनती करी, पहुँचे निज निज धाम, जग निवास प्रभु प्रगटे, अखिल लोक विश्राम। राजाधिराज श्री दशरथ जी महाराज का दिव्य भवन अवध में। और कौशल्या मैया का दिव्य प्रकोष्ठ, कौशल्या मैया के सामने साक्षात परमात्मा आज चतुर्भुज वाले होकर के खड़े हैं, शंख चक्र गदा पद्म धारण किए हुए। देख करके महाराज दिव्य स्तुति की गई है। आओ हम सब थोड़ी देर के लिए उस दिव्य भवन में चलें और ऐसा लगे कि साक्षात परमात्मा हमारे सामने विराजमान है और हम उन्हें निहार करके स्तुति का आनंद ले रहे हैं। आप सबसे हमारी प्रार्थना है। वैसे तो बाबा की वाणी को बंधन है। भारत का शायद ऐसा गाँव होगा जिस गाँव में जगह जगह पर यह स्तुति लोगों को याद न हो। हमने राजस्थान में दर्शन किए हैं, माताओं को पढ़ना नहीं आता है, किंतु ये स्तुतियाँ याद हैं उनको। तो यहाँ लगभग मुझे विश्वास है कि आप सबको ये भय प्रकट कृपाला याद होगा। और याद ना भी हो तो आप लोग आपस में बात मत कीजिएगा, आप भगवान का दर्शन करते हुए शांत होकर के इसका रस लीजिएगा और जिन्हें याद है वो हमारे साथ मिलकर इस स्तुति का आनंद लें।
भय प्रगट कृपाला, दीन दयाला, कौशल्या हितकारी। भय प्रगट कृपाला, दीन दयाला, कौशल्या हितकारी। हर स्थित महतारी, मुनि मनहारी, अद्भुत रूप विचारी। लोचन अभिरामा, तनु घन श्यामा, निज आयुध भुज चारी। भूषण बनमाला, नयन विशाला, शोभा सिंधु खरारी। दुई कर जोरी, स्तुति तोरी, विधि करो अनंता। माया गुण
शील निधान
पुराण भनंता। ब्रह्मांड निकाया निर्मित माया, रोम रोम प्रतिवेद कहे। ममूर सुवासी यह उपहासी, सुनत धीर मति थिर न रहे। उपजा जब ज्ञाना प्रभु मुस्काना, चरित बहुत विधि कीन चहे। कहीं कथा सुहाई मातु बुझाई, जय प्रकार सुत प्रेम लहे। माता पुनि बोली सोमति डोली, तजहु तात यह रूपा। की जैस सुलीला अत प्रिय सीला, यह सुख परम अनूपा। सुन बचन सुजाना रोदन ठाना, हुई बालक सुर भूपा। यह चरित जे गावई हरिपद पावई, ते न परही भव कूपा। विप्र धेनु सुर संत हित, लीन मनुज अवतार। निज इच्छा निर्मित तनु, माया गुण गोपाल। सियापद रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय। बोलो भाई सब संतन की जय, बोलो भाई सब भगतन की जय।
राजाधिराज श्री दशरथ जी महाराज के यहाँ मध्यान्ह काल में कौशल्या मैया के प्रकोष्ठ में जगन नियंता जगदीश्वर परब्रह्म परमेश्वर प्रकट हुए। उनके रूप को देख करके भगवान ने एक बड़ी मधुर बात कही है भगवान के सन्मुख माने।
माँ ने कहा कि प्रभु, मैंने तो आराधना साधना इसलिए की थी कि आप हमारे पुत्र बनकर के प्रकट हो, आप तो बाप जी बनकर के प्रकट हुए हो। कोई बालक शंख चक्र गदा पद्म लेकर के नहीं प्रकट होता है। और आप तो इस अद्भुत रूप में प्रकट हुए हो। हमने तो प्रार्थना की थी बालक बनने की, आप बाप जी बन करके आए हो। भगवान ने कहा कि माँ, जो आपकी आज्ञा है, इच्छा है, वही करूँगा। सुनि बचन सुजाना रोदन ठाना, हुई बालक सुरभूपा। जो माँ की वाणी को सुना तो भगवान ने तुरंत बालक बन करके रोना प्रारंभ कर दिया है। और जब रोने की ध्वनि दासियों को पता चली तो महाराज वो दौड़ करके गईं। जो देखा कि एक दिव्य प्रकाश पुंज लेटा हुआ बालक है, आनंदित हुई और वहाँ से जब आई तो पता चला कैकेयी मैया के यहाँ भी बालक हुआ है, वहाँ भी गई तो वैसा ही बालक था। फिर कौशल्या मैया के यहाँ जाकर के देखती हैं, कैकेयी मैया के यहाँ जाकर देखती हैं, दोनों की एक आकृति है। तब तक सुमित्रा मैया के यहाँ रुदन की ध्वनि आई तो वहाँ जाकर देखा तो दो दो पुत्र उत्पन्न हुए हैं। और जिस समय नारायण राजाधिराज श्री दशरथ जी महाराज को पता चला, दशरथ पुत्र जन्म सुनिकाना, मानहु ब्रह्मानंद समाना। आज जब उनको पुत्रोत्सव की सूचना मिली तो ऐसा लगा कि ब्रह्मानंद ही प्रकट हो गया है। परम प्रेम मन पुलक पुलक शरीरा, चाहत उठन करत मत धीरा। बड़े प्रसन्न हुए हैं, आचार्य प्रवर को बुलाया है और आकर के हमारे वेदवादी ब्राह्मणों ने साक्षात स्वयं वशिष्ठ जी महाराज ने आकर स्वस्ति वाचन का पाठ किया है।
हरि ओम स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धस्रवाः स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमिः स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु बृहदशवामरुतः पृश्निमातरः शुभञ्जावानो विदधे खुजगमयाः अग्निजिह्वा मनवः सूरचक्षसो विश्वे नो देवा अवसागमन्निह।
वशिष्ठ जी महाराज ने आचार्यों के साथ मिलकर के स्वस्ति वाचन का पाठ करके नामकरण संस्कार किया है। और अब जब अवधवासियों को पता चला कि राजाधिराज श्री दशरथ जी महाराज के यहाँ पुत्र रत्न हुए हैं, तो जैसे थे वैसे उठ करके आकर के राजाधिराज श्री दशरथ जी महाराज को बधाई देते हैं। अवध के नर नारी मिलकर के खूब दिव्य उत्सव मनाते हैं। आओ हम सब मिलकर के अवध के नर नारी ही बन करके राजाधिराज श्री दशरथ जी महाराज के चरणों में चलें और वहां के उत्सव का आनंद लें। आप सबसे हमारी प्रार्थना है, एक तो सावधान हमारी माताएं हो जाएं, क्योंकि उत्सव में ऐसे लोग भी आते हैं जो चैन ले जाकर के बेचैन बना जाते हैं। तो जो असली चैन पहने हो वो थोड़ा सावधान रहें। नकली वालों को कोई दिक्कत नहीं है, असली वालों को दिक्कत है, तो ध्यान रखना। एक तो नृत्य आदि करने में सजग रहो, क्योंकि सब जगह कहीं ना कहीं हो जाता है। वैसे यहां नहीं होगा, क्योंकि तो यहाँ राजाधिराज श्री दशरथ जी महाराज स्वयं मर्यादा पुरुषोत्तम है और मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान यहाँ आए हुए हैं। वो तो हमारे कन्हैया के जन्म में ज्यादा होता है, किंतु तब भी महाराज सावधानी तो चाहिए ही चाहिए। हम सब मिल करके खूब धूम से सुधाम से इस उत्सव का आनंद लेते हैं। बोलो राघवेंद्र सरकार की, श्री भरतलाल जी महाराज की, श्री लखनलाल जी महाराज की, श्री शत्रुघ्न लाल जी महाराज की।